चलिए स्टार्ट करते हैं with the battle of Plassey. ठीक है, तो battle of Plassey was the major battle जहाँ से एक तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर ब्रिटिशर्स का रूल मेनली स्टार्ट होता है। And I said East India Company because East India Company was ये कंपनी थी जो पहले इंडिया में रूल करने आई। ठीक है, ऐसा नहीं कि डायरेक्टली पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट का रूल था। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि कोई इंडियन कंपनी किसी अफ्रीकन कंट्री में ट्रेड करने के लिए जाए, व्यापार करने के लिए जाए और वो धीरे धीरे रूल करने लगे, तो इस तरह से इंडिया में रूल चालू हुआ ब्रिटिशर्स का। बहुत सारी हमारी कंपनीज आई और इससे देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस आते नहीं हैं। अगर मैं बात करूं जैसे पोर्तुगीज़, डच, ये सब काफ़ी कंपनीज इंडिया में आई, लेकिन जो फाइनली एट the end जिसने कि रूल किया इंडिया में that was British East India Company. और उसके पीछे के रीजंस क्या थे वो अब यहाँ पे जानने वाले हैं। तो सबसे पहले जो मेजर बैटल था यहाँ पे जो कि काफ़ी डिसाइसिव प्रूव हुआ, that that was battle of Plassey of 1757, 1757। Prelude to the battle समझते हैं कि बैटल हुआ क्यों, बैटल ऑफ प्लासी जो प्लासी का युद्ध है। जो बंगाल है, ठीक है, बंगाल एक तरह से बोल सकते हैं वाज the nerve centre, और बोल सकते हैं बंगाल एकदम रिच और काफ़ी बड़ा स्टेट हुआ करता था ब्रिटिशर्स के टाइम पे। इस पे कंट्रोल मतलब कि बहुत एक मेजर पूरे इंडिया पे बोल सकते थे कंट्रोल। और उस समय बंगाल का जो सेवनटीन फिफ्टीज़ के टाइम पे नवाब हुआ करता था वो था अली वर्दी खान। ठीक है, अली वर्दी खान के डेथ के बाद इसका जो बोल सकते हैं इसकी लड़की का जो बेटा था, ठीक है, इसके जो लड़की का बेटा था उसका नाम था सिराजुद्दौला। ठीक है, सिराजुद्दौला ये राजगद्दी पे आया। इसकी एज बहुत ज़्यादा नहीं थी। ठीक है, मीर जाफ़र करके कमांडर जनरल था, इसी के सिराजुद्दौला के कोर्ट में बोल सकते हैं। ठीक है, ये मीर जाफ़र चाहता था कि ये बने नवाब of Bengal, first reason. Second reason, ये प्रिल्यूड टू the battle हम लोग समझ रहे हैं। सेकेंड रीज़न because यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स थे या फिर जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उनको कुछ ट्रेड राइट्स मिल मिल रखे थे, उसको वो ब्रीच कर रहे थे, करप्शन कर रहे थे, फोर्टिफिकेशन कर रहे थे, यानी कि दीवार बना रहे थे। ठीक है, तो जो ये सारे कुछ फैक्टर्स थे इसकी वजह से सिराजुद्दौला जो है उसको ये चीज़ काफ़ी सही नहीं लगी। अब सही नहीं लगी तो इसने सोचा कि अब ब्रिटिशर्स के खिलाफ कुछ ना कुछ करने की ज़रूरत है। और एक और इंसिडेंस बोला जाता है that was that is called as black hole tragedy, जिसमें कि ये माना जाता है कि सिराजुद्दौला की माना जाता है इसलिए because ये कंफर्म नहीं है, ठीक है, मतलब पूरी तरह से, क्योंकि ब्लैक होल ट्रेजेडी में काफ़ी सारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस हैं कि ब्रिटिशर्स बोलते हैं कि यहाँ पे काफ़ी सारे ब्रिटिशर्स को बंद कर दिया गया एक काल कोठरी के अंदर, जिसकी वजह से उनको दम घुटने की वजह से उनकी मौत हुई। लेकिन कुछ हिस्टोरियंस बोलते हैं कि इतने लोगों की डेथ नहीं हुई। तो एक तरह की ब्लैक होल ट्रेजेडी हुई थी। ये भी एक प्रिल्यूड टू the battle में आप ऐड कर सकते हैं, जिसकी वजह से ये टेंशन्स और स्ट्राइफ बिटवीन दी ब्रिटिशर्स और जो नवाब उस समय था बंगाल का that was Siraj-ud-Daulah, उनके बीच में स्ट्राइफ इंक्रीज हुआ और इसकी वजह से यहाँ पे बैटल ऑफ प्लासी हुआ और यहाँ पे winner was the British East India Company, वो यहाँ पे जीत जाती है। और मीर जाफ़र ने ट्रेचरी करी होती, धोखा किया क्या होता सिराजुद्दौला के साथ, ब्रिटिशर्स ने इसको ये प्रॉमिस किया कि अगर तुम हमें हेल्प करोगे सिराजुद्दौला को डिफीट करने में तो we will make you the Nawab of Bengal. और जैसा कि ब्रिटिशर्स ने प्रॉमिस किया वैसा ही डिलीवर किया किसको, इस मीर जाफ़र को। मीर जाफ़र को नवाब ऑफ बंगाल बना दिया गया, बट यहाँ पे हुआ क्या, अब मीर जाफ़र को तो बना दिया गया बट उतना ढंग से ये भाई साहब उतना चला नहीं पा रहे थे किसको, बंगाल को, और जैसा चाहते थे ब्रिटिशर्स वैसा नहीं चला पा रहे थे। तो इसी वजह से इन्होंने क्या किया, जो मीर कासिम था, ठीक है, मीर कासिम ये दामाद था किसका, मीर जाफ़र का, इसको राजगद्दी पे बिठा दिया। बट मीर जाफ़र जो मीर कासिम है ये काफ़ी यंग था, ठीक है। अब ये यंग था तो इसने ये सोचा कि क्यों हम एज अ पपेट रूलर बन के रह जाएं ब्रिटिशर्स के। तो इसने क्या किया, एक अलायंस बनाया, एक और इसका हाँ ठीक है, एक अलायंस बनाया किसके साथ, नवाब ऑफ अवध, ठीक है, उस समय जिसका अवध बोलते थे, और जो मुगल एम्परर था शाह आलम सेकंड, ठीक है, मुगल एम्परर शाह आलम सेकंड, इनके साथ इसने अलायंस बनाया और ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक वॉर वेज करी। और एक चीज़ इसमें ध्यान रखिएगा कि इसमें ब्रिटिश ब्रिटिश फोर्सेस को किसने लीड किया, ठीक है, ध्यान रखना कि जो ब्रिटिश फोर्सेस हैं वर लेड बाय रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव ने यहाँ पे ब्रिटिश फोर्सेस को लीड किया बैटल ऑफ प्लासी में, शाह आलम सेकंड। और ये कौन था नवाब ऑफ अवध उस समय, शुजाउद्दौला, ठीक है, उसका नाम था शुजाउद्दौला। इन तीनों ने अलायंस बनाया और ब्रिटिशर्स के खिलाफ वॉर वेज किया। बट यहाँ पे भी डिफीट किसकी होती है, इन तीनों की कलेक्टिवली, और विनर यहाँ पे कौन निकल के आता है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। अब क्योंकि यहाँ पे ये जीत जाते हैं इस पर्टिकुलर वॉर को, बैटल ऑफ बक्सर को, तो अब यहाँ पे ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन होती है। ये साइन करवाने में मेन रोल होता है रॉबर्ट क्लाइव का। अगेन रॉबर्ट क्लाइव पिक्चर में आता है, जो कि पहला गवर्नर ऑफ बंगाल भी था, ठीक है, he was the first governor of Bengal. इसने दो सेपरेट ट्रीटी साइन करी, शुजाउद्दौला कौन, जो नवाब ऑफ अवध है, ठीक है, और शाह आलम सेकंड के साथ, एक शुजाउद्दौला के साथ और एक आ, इसके साथ नवाब ऑफ अवध, ये जो शुजाउद्दौला और शाह आलम सेकंड के साथ। ये चीज़ ध्यान रखना कि जैसे मीर जाफ़र पहले था, ठीक है, उसको हटाया, मीर कासिम आया, मीर कासिम ने क्या किया ब्रिटिशर्स के साथ, वो ब्रिटिशर्स को पता चल गया कि इसको तो हटाना ही पड़ेगा, तो फिर से मीर जाफ़र को फिर से यहाँ पे रिस्टोर कर दिया गया। बाकी यहाँ पे दो अलग अलग ट्रीटीज साइन हुई। ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद एक तरह से यहाँ से डुअल गवर्नमेंट स्टार्ट होता है बंगाल में, डुअल गवर्नमेंट इन बंगाल। मतलब इसका क्या है, मतलब इसका ये है कि इसमें दो तरह के दीवानी जो राइट्स थे या फिर दीवानी फंक्शंस हम बोल सकते हैं, यानी कि दीवानी फंक्शंस का मतलब है, फिर दीवानी राइट्स का मतलब है right to collect the tax, ये ब्रिटिशर्स ने अपने पास रखा, ठीक है, ये ब्रिटिशर्स ने अपने पास रखा। और जो निज़ामत फंक्शंस थे, निज़ामत फंक्शंस का मतलब है जो पुलिस फंक्शंस है, यानी कि जो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन देखना, वो दे दिया जो नवाब था उसके हाथ में। मतलब कि तुम देखो हमारे नाम पे, क्योंकि इनको इससे कुछ लेना देना नहीं था, मेन इनको लेना देना था रेवेन्यू से। ठीक, तो ये ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद कंक्लूजन एक तरह से है किसका, बैटल ऑफ बक्सर का। और क्योंकि यहाँ पे नवा, ये जो मुगल भी हार गए, ठीक है, जो नवाब ऑफ बंगाल था वो भी हार गया, अवध का भी नवाब हार गया, तो यहाँ से माना जाता है कि कहीं ना कहीं जो ब्रिटिशर्स का रूल है वो एक्चुअल में यहीं से स्टार्ट होता है, बैटल ऑफ प्लासी या फिर बैटल ऑफ बक्सर हम बोल सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं कुछ और सीरीज ऑफ वॉर, जैसे कि एंग्लो मैसूर वॉर। तो साउथ इंडिया में अगर हम जाएँ तो आपको पता होगा कि यहाँ पे था, फ्लरिश कर रहा था विजयनगर एम्पायर, जो कि 1336 में स्टैब्लिश हुआ था by Harihar and Bukka. But battle of Talikota जो हुआ 1556 में, उसके थ्रू ये जो विजयनगर एम्पायर है जिसमें कि डेक्कन सुल्तान्स ने अटैक किया और इसको एकदम पूरा बाइफरकेट कर दिया, और ये पूरा यहाँ पे विजयनगर किंगडम को पूरी तरह से ये बोल सकते हैं कि ये पूरा छोटे छोटे पार्ट्स में बट गया था, बहुत छोटे छोटे पार्ट्स में बट गया। तो इसमें से एक छोटा पार्ट निकल के आया ये मैसूर वाले रीजन में, जिसको कि हम बोलते हैं वुडियार। ठीक है, वुडियार डायनेस्टी एक हिंदू डायनेस्टी थी जिसने कि यहाँ पे रूल स्टार्ट किया मैसूर किंगडम में। ये धीरे धीरे फ्लरिश करता रहा उसके डिफरेंट रीजन से, बिकॉज किंग्स भी पावरफुल थे और ये रीज़न भी काफ़ी अच्छा था, मतलब एग्रीकल्चर पर्सपेक्टिव से और लोकेशन स्ट्रैटेजिकल पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट लोकेशन पे था। वुडियार डायनेस्टी यहाँ पे रूल कर रही थी। बट यहाँ पे आ जाता है हैदर अली। हैदर अली एक घुड़सवार के तौर पे ज्वाइन करता है वुडियार डायनेस्टी को फिर मैसूर किंगडम को। उस समय जो रूलर थे वुडियार डायनेस्टी के, वो कुछ खास कर नहीं पा रहे थे, इसी वजह से हैदर अली का जो प्रोमिनेंस है वो बढ़ता गया और उसने जो वुडियार डायनेस्टी थी उसको एक तरह से जो रूलर थे, ठीक है, उनको हटाया राजगद्दी से और खुद वहाँ पे बैठ गया हैदर अली। तो हैदर अली का एक्चुअल में रोल था इस वुडियार डायनेस्टी या फिर इस पूरे मैसूर में। मैसूर की भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था और ये जो हैदर अली था ब्रिटिशर्स के डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में रहता था, ठीक है, ब्रिटिशर्स से इसकी बिल्कुल अच्छी नहीं बनती थी। मराठास थे वो भी यहाँ पे रेड करने आते रहते थे टाइम टाइम पे, और क्योंकि मराठास बहुत पावरफुल थे इस वजह से वो जब भी रेड करने आते थे तो डिफीट हैदर अली की होती थी और वो कुछ certain part of territory acquire करके ले जाते थे। अब ब्रिटिशर्स ने क्या सोचा, ब्रिटिशर्स ने सोचा कि हम भी अकेले तो हरा नहीं पाएंगे हैदर अली को, तो क्यों ना जो मराठा हैं जो इसके दुश्मन हैं उसको साथ में लेते हैं और इसको हराते हैं। बट जब इसके बारे में हैदर अली को चीज़ को पता चला कि इस तरह से ऐसा कुछ अलायंस बन रहा है ब्रिटिशर्स और मराठा के बीच में, तो उसने मराठास को बोला कि ठीक है, आपको हम एक, क्योंकि आप आते हो अटैक करते हो और कुछ सर्टेन पार्ट ऑफ टेरिटरी हमारा ले जाते हो, तो आप क्यों ना हमसे एक फिक्स्ड रेवेन्यू आप हमसे ले लिया करो, सर्टेन पार्ट ऑफ टेरिटरी ले लिया करो, अटैक करने की क्या ही ज़रूरत है। तो इस तरह से जो हैदर अली उसने न्यूट्रलाइज कर दिया किसको, मराठास को।
बट यहाँ पे जब इसी वजह से जब फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर होता है, ठीक है, यहाँ पे आई थिंक लिखा होगा, फर्स्ट जो एंग्लो मैसूर वॉर होता है, एंग्लो का मतलब है जो अंग्रेज और मैसूर मतलब जो मैसूर किंगडम में अंग्रेजों ने अटैक किया, तो यहाँ पे डिफीट होती है अंग्रेजों की, ब्रिटिशर्स की, बहुत भयंकर डिफीट होती है क्योंकि सिर्फ अकेले थे और हैदर अली काफ़ी एक, अ, एबल बोल सकते हैं जनरल था, ठीक है। तो उसने 1766 से लेके 1769 तक के बीच में जो फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर हुआ, इसमें डिफीट दी किसको, ब्रिटिशर्स को। और यहाँ पे साइन हुई ट्रीटी ऑफ मद्रास, यहाँ पे साइन होती है ट्रीटी ऑफ मद्रास। इस ट्रीटी ऑफ मद्रास के तहत ये बोला जाता है कि जो भी हम लोगों ने एक दूसरे की टेरिटरी, यानी अंग्रेजों और हैदर अली ने जो एक दूसरे की टेरिटरीज को अगर कुछ ऑक्यूपाई किया है, वैसे तो मेनली हैदर अली नहीं किया था, लौटा देंगे, और इन फ्यूचर अगर एक दूसरे पे कोई भी अटैक करेगा तो we will protect each other. अगर मान लो फॉर एग्जांपल अटैक किया किसी ने इन पे, हैदर अली पे, तो ब्रिटिशर्स हेल्प के लिए आएंगे, और ब्रिटिशर्स पे किसी पे अटैक, किसी ने अटैक किया तो हैदर अली हेल्प के लिए जाएंगे। बट ऐसा हुआ नहीं। जब मराठाज ने रेड मारी फिर से, किस कहाँ पे, मैसूर में, तो इस बार ब्रिटिशर्स नहीं आए, यानी उन्होंने डायरेक्ट वॉयलेशन किया ट्रीटी ऑफ मद्रास का, और ये चीज़ सही नहीं लगी किसको, हैदर अली को। और धीरे धीरे फिर ब्रिटिशर्स ने सोचा फिर हम मैसूर पे अटैक करते हैं। फिर सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर होता है 1780 से लेके 84 के बीच में। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी ट्रीटी ऑफ मैंगलोर साइन होती है, और यहाँ पे एक्चुअल में बैलेंस यानी मैच ड्रॉ हो जाता है। ड्रॉ इसलिए हो जाता है, रीज़न उसका ये है कि ये हैदर अली की डेथ हो जाती है इसी सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर के टाइम पे। हैदर अली की डेथ हो जाती है ड्यू टू कैंसर, ऐसा नहीं कि वॉर में डेथ हो जाती है, ड्यू टू कैंसर। और इनके जो बेटे थे टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान वो इस वॉर को आगे बढ़ाते हैं, बट कोई फाइनल कंक्लूजन वॉर पे नहीं निकल पा रहा था, तो इसी से दोनों टीम्स ने सोचा कि चलो और मैच ड्रॉ कर लेते हैं अभी, ठीक है। और ख़त्म होता है आपका ट्रीटी ऑफ मैंगलोर से। अगेन होता है अब थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर। अब क्योंकि टीपू सुल्तान थे मेन, और अब थर्ड एंग्लो जब मैसूर वॉर होता है तो यहाँ पे सिर्फ ब्रिटिशर्स डायरेक्टली अटैक नहीं करते हैं, ब्रिटिशर्स के साथ साथ मराठास भी थे। तो यहाँ पे मराठास और जब इनका ब्रिटिशर्स का, और यहाँ पे एक्चुअल में जो निज़ाम ऑफ हैदराबाद था वो भी साथ में था इन लोगों के, ठीक है, इन लोगों के। और इन तीनों ने बोला एक दूसरे से कि हम तीनों इसको डिफीट करते हैं मैसूर किंगडम को, और जितना भी पार्ट हम एक्वायर करेंगे वो आपस में बांट लेंगे। थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर में डिफीट होती है टीपू सुल्तान की, ठीक है, डिफीट होती है किसकी, टीपू सुल्तान की। और ना सिर्फ डिफीट होती है बल्कि जो भी पार्ट्स एक्वायर किए इन सब लोगों ने उठा उठा ले गए, ठीक है, बांट लिया अपना अपना जो भी एक्वायर किया, और साथ ही साथ इस पर 3 करोड़ का पेनल्टी लगाया। भाई साहब के पास थे नहीं, 1.5 करोड़ दे पाए, तो इनके जो दो बेटे थे टीपू सुल्तान के, उनको एज अ कोलेट्रल अंग्रेज ले गए, एक तरह से गिरवी कि जब आप ये लौटाओगे तब हम आपको दोनों बच्चों को लौटा देंगे। टीपू सुल्तान ने सारा काम किया, 1.5 करोड़ लौटाए, और ये जो ये जो थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर है ट्रीटी ऑफ सेरिंगपट्टम से खत्म हुआ, because Seringapatam was the, was the then capital of the Mysore. तो सेरिंगपट्टम की वहाँ पे ट्रीटी हुई, और इस ट्रीटी के तहत क्या हुआ मैंने आपको बताया, ठीक है, यानी कि टीपू सुल्तान की हो चुकी थी डिफीट। अब टीपू सुल्तान को लेना था बदला, ठीक है, जो उनकी बेइज्जती थी, घंघोर बेइज्जती थी थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर में। और टीपू सुल्तान ने इसके लिए क्या किया, फ्रांसीसियों की हेल्प लेना चाहा, जो फ्रेंच थे, फ्रेंच, ये फ्रेंच डायरेक्ट राइवल थे अंग्रेजों के। कारण इसका ये था, कारण इंडिया में नहीं था, कारण इसका छुपा हुआ था यूएसए में। यूएसए भी कॉलोनी थी यूके की, यानी ब्रिटिशर्स की, क्योंकि उनकी भी कॉलोनी थी, और जो फ्रांसीसी थे वो सपोर्ट कर रहे थे यूएसए वालों का, उनके वो उसके लिए जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस वहाँ छेड़ रखे थे ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स के खिलाफ, वहाँ पे सपोर्ट कर रहे थे ये कौन, फ्रांसीसी, किसको, यूएसए वालों को, यानी कि किसके डायरेक्ट में अगेंस्ट में जा रहे थे, यूके वालों के, ब्रिटिशर्स के। इस वजह से यहाँ पे भी दोनों के बीच में राइवलरी चल रही थी, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पे इन दोनों के बीच में वहाँ पे राइवलरी चल रही थी, उसका यहाँ पे डायरेक्टली नतीजा देखने को मिला। और जो टीपू सुल्तान थे वो फ्रांसीसियों के करीब जा रहे थे, करीब इन दी सेंस कि इन्होंने एक वहाँ पे जैकोबिन्स क्लब होता है, फ्रेंच रेवोल्यूशन वहाँ पे चल रहा था, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन, वहाँ पे एक जैकोबिन्स क्लब की स्थापना हुई थी वहाँ पे फ्रांस में, उसी जैकोबिन्स क्लब की स्थापना इन्होंने यहाँ पे करवाई, ठीक है। एक treaty of liberty, sorry tree of liberty यहाँ पे प्लांट करवाया, और नेपोलियन से हेल्प ले रहे थे कौन, टीपू सुल्तान की, यहाँ पे आओ और यहाँ पे इंडिया को इवेट करो, इन, इन, इनको हमें भी हेल्प करो इन ब्रिटिशर्स को यहाँ से हटाने के लिए। और क्योंकि नेपोलियन भी इनके खिलाफ था, ब्रिटिशर्स के खिलाफ, तो ये बात जो है इनको पता चल गई किसको, ब्रिटिशर्स को। और जब ये बात पता चली तो इन्होंने तुरंत एंग्लो अगला अटैक मारा किस पे, मैसूर पे, किसने, अंग्रेजों ने। और यहाँ पे पूरी तरह से डेथ हो जाती है तुरंत ही, ठीक है, within I think seven days ही टीपू सुल्तान, ठीक है, टीपू डाइड, टीपू सुल्तान की हो जाती है यहाँ पे डेथ। और इसके बाद ये होता है टीपू सुल्तान की डेथ के बाद कि एक पपेट रूलर को यहाँ बिठा दिया जाता है मैसूर किंगडम में, और उससे सब्सिडियरी अलायंस साइन करवा लिया जाता है। Now what is this subsidiary alliance, अभी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। आई होप ये एंग्लो मैसूर वॉर्स क्लियर होंगे। Series of Anglo Maratha wars देखते हैं, ठीक है। इसके बाद series of Anglo Maratha wars होते हैं। तो जो मराठा वॉर्स हुए, ठीक है, इसके पीछे की बड़ी लंबी चौड़ी कहानी है, मतलब बड़ी लंबी चौड़ी कहानी है, तो वो उतनी लंबी चौड़ी कहानी आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। बस ये देखिए, आपके एग्जाम में ये पूछेगा कि भाई कब हुए और कौन सी ट्रीटी से एंड हुए, ठीक है। कहानी जान, जानने की यहाँ पे अभी के लिए ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जब मैं आपको Modern History पढ़ाऊँगा तो वहाँ पे सारी चीज़ें कहानी पढ़ लेंगे और सारी चीज़ें, अभी के लिए सिर्फ कब हुआ और कौन सी ट्रीटी से ख़त्म हुआ। तो फर्स्ट एंग्लो जो मराठा वॉर होता है वो 1775 से लेकर 1782 के बीच में होता है, and it ended with the treaty of Salbai. Treaty of Salbai से ख़त्म हुआ कौन, first Anglo Maratha war. But बीच में दो और ट्रीटी भी होती हैं, treaty of Surat and treaty of Purandar. Actually यहाँ पे एक रघुनाथ राव करके होते हैं, थोड़े से बगावती टाइप होते हैं, और वो अलग से सूरत में जाके ट्रीटी साइन कर लेते हैं अंग्रेजों के साथ कि हमें पेशवा बनाने में हेल्प करो, क्योंकि इनको पेशवा बनने में बनाया नहीं जा रहा था, मतलब इन्होंने सारे जतन प्रयास कर लिए थे, अपने भतीजे का मर्डर तक करवा दिया था, बट फिर भी ये नवाब बन नहीं पा रहे थे, ठीक है, नवाब सॉरी पेशवा बन नहीं पा रहे थे। और उसमें मेन रोल कहीं ना कहीं नाना फडणवीस जी का भी था, क्योंकि वो चाहते थे कि ये ना बने, ठीक है, कौन? रघुनाथ राव। तो सूरत में रघुनाथ राव ने, ठीक है, रघुनाथ राव ने ब्रिटिशर्स के साथ ट्रीटी साइन कर ली, ठीक है, एंड ब्रिटिशर्स, ठीक है। ये कब साइन हुई वो इंपॉर्टेंट है, किसके बीच में तो उतना शायद नहीं पूछेगा, आपसे मैचिंग में पूछ सकता है कि कब साइन हुई, तो 1775 में। और जो ट्रीटी ऑफ पुरंदर है ये साइन होती है 1776 में। बट फाइनली जो एंग्लो और मराठा वॉर एंड होता है वो ट्रीटी ऑफ सलबाई से होता है, ठीक है, ट्रीटी ऑफ सालबाई से। सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर की अगर बात करें तो 1803 से लेकर 1805 तक चलता है और ये एंड होता है ट्रीटी ऑफ बसेन से, ठीक है, ट्रीटी ऑफ बसेन से। और जो थर्ड एंग्लो मराठा वॉर होता है वो 1817 से लेकर 1817 से लेकर 1819 तक चलता है। और यहाँ पे तीन ट्रीटी साइन होती हैं, अलग अलग ही साइन करते हैं। ट्रीटी ऑफ पूना साइन करते हैं जो पेशवा थे, ठीक है, पेशवाज के साथ। ट्रीटी ऑफ ग्वालियर साइन किया सिंधिया, ठीक है, सिंधिया। और treaty of Mandsaur, treaty of Mandsaur sign किया होलकर के साथ। एक्चुअल जैसे होलकर थे इंदौर में रूल कर रहे थे, सिंधिया ग्वालियर में रूल कर रहे थे, पेशवा मराठा, ये सब जो पूरा मराठा एम्पायर था उसके डिविजन्स थे ये। ग्वालियर में जो सिंधिया रूल कर रहे थे, होलकर इंदौर में रूल कर रहे थे, भोसले नागपुर में रूल कर रहे थे, ये सब पूरे मराठा पूरे डिवीजन के सब यूनिट्स हम बोल सकते हैं। तो उनके साथ अलग अलग यहाँ पे ट्रीटी साइन करी। तो तीन एंग्लो मराठा वॉर हुए, कब हुए और कौन सी ट्रीटी और कब साइन हुई, ये आपको यहाँ पे बस पता होने की ज़रूरत है। फिर आगे बढ़ते हैं, what is this subsidiary alliance. Subsidy alliance जो है ये एक बोल सकते हैं कॉन्सेप्ट था, फ्रेंच गवर्नर जनरल था एक जिसका नाम था डुप्ले। डुप्ले का ये एक तरह से ब्रेन चाइल्ड था, बट एक्चुअल में इसको जो यूज़ किया इंडिया में दैट वाज लॉर्ड वेलेजली ने। लॉर्ड तो नहीं लगाना चाहिए इन लोगों के नाम के आगे, वेलेजली, वेलेजली ने इसको इंट्रोड्यूस किया इंडिया में। देखिए इंट्रोडक्शन तो हम बोल सकते हैं डुप्ले ने किया, बट मेजरली इसको यूज़ किया वेलेजली ने, जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एक जनरल था, वो था फ्रांस का डुप्ले। 1798 में लेके आया ये सब्सिडियरी अलायंस। अभी सब्सिडियरी अलायंस में था क्या? Any Indian ruler whose security was threatened was encouraged to seek help from and enter into an alliance with Indi- uh, English. The English promised to protect the ruler from external attacks and internal revolts. The conditions were the conditions were British troops were would be permanently placed in the territory of the subsidiary state. The ruler would help would have to pay for the maintenance of the troops. He could not form an alliance with any other power without the permission of the English. यानी इसका मतलब ये है कि कोई भी रूलर अगर सब्सिडरी अलायंस साइन कर लेगा तो वो सब्सिडियरी बन जाएगा ब्रिटिशर का, वो प्रोटेक्ट करेगा, यानी कि अंग्रेज उसको यानी ब्रिटिशर्स उसको प्रोटेक्ट करेंगे अगर उसके खिलाफ कोई भी एक्सटर्नल अटैक होता है, फिर इंटरनल रिवोल्ट होता है तो उसको प्रोटेक्ट करेंगे, लेकिन फ्री में प्रोटेक्ट नहीं करेंगे। कैसे प्रोटेक्ट करेंगे कि एक पूरी आर्मी हम स्टेशन करेंगे आपके उसमें, आपके टेरिटरी में पूरी एक आर्मी स्टेशन करेंगे, उसके लिए उस रूलर को ही पे करना पड़ेगा। एक ब्रिटिश का आदमी परमानेंटली अंदर रहेगा कोर्ट में आपके, ठीक है, उसको भी पे करना पड़ेगा उस रूलर को ही, ठीक है। और ये किस लिए कर रहे थे सब, ये सब, ये सब्सिडरी अलायंस का कॉन्सेप्ट क्यों लेके आया था ये जो वेलेजली है, और क्यों ये साइन करवाई जा रही थी? क्योंकि इनको थ्रेट था फ्रांसीसियों से, थ्रेट था नेपोलियन से, इसी वजह से। और ये यहाँ पे एक प्रोविजन रखा गया था कि ये जो सब्सिडियरी स्टेट है जिसने सब्सिडियरी अलायंस साइन किया, वो कोई भी किसी भी किसी भी रूलर या फिर किसी भी आ, मान लेते हैं किसी दूसरी कंपनी के साथ या फिर किसी दूसरे देश के कंपनी के साथ अलायंस में नहीं जा सकते हैं। और अगर जाना है तो ब्रिटिशर से पहले पूछेंगे, हर चीज़ के लिए ब्रिटिशर से पूछेंगे। किसी भी रूलर के साथ ना, ना तो अलायंस में जा सकते हैं, ना ही किसी अदर कंपनी के साथ, किसी दूसरे कंट्री की कंपनी के साथ। ये इसमें ऐसे प्रोविजंस थे। बस इसमें इन लोगों को मिल क्या रहा था सब्सिडरी स्टेट को कि हम बस प्रोटेक्ट करेंगे तुम्हें एक्सटर्नल या फिर इंटरनल अटैक या फिर रिवोल्ट से। सब्सिडरी अलायंस की अगर बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे साइन होती है, साइन करता है निज़ाम ऑफ हैदराबाद। जो निज़ाम ऑफ हैदराबाद था ये इसको साइन करता है 1798 में। और यही कारण है कि जो निज़ाम ऑफ हैदराबाद है ये सपोर्ट कर रहा, इसने किया फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर में, किसका? ब्रिटिशर्स का। क्यों? क्योंकि ये सब्सिडियरी स्टेट बन चुका था उनका, इसलिए उसने सपोर्ट किया। क्लियर? तो निज़ाम ऑफ हैदराबाद ने एंड then मैसूर, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया जब ये फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर खत्म हो गया 1799 में, तो ज़बरदस्ती जो वहाँ पे एक पपेट रूलर बिठाया और उसे सब्सिडरी अलायंस साइन करवा लिया। ठीक है, तो मैसूर से भी इन लोगों ने उसको साइन करवा लिया यहाँ पे। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक सभी को क्लियर? कोई किसी को कुछ डाउट तो नहीं है? आगे बढ़े, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, एक बार मैं कमेंट्स देख लेता हूँ। ओके, 1798 में, ओके बिल्कुल से ये लिखा नहीं क्या मैंने यहाँ पे, लिख देता हूँ 1798 में, ठीक है, 1798 में। और मैसूर ने कब किया? इसने 1799 में, बिकॉज जब फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर खत्म हो गया उसके बाद। देन आपका तंजौर ने भी 1799 में किया था, ध्यान रखना 1799 में। और अवध ने, यहाँ लिख देता हूँ मैं, ठीक है, अवध ने इसको साइन किया 1801 में। अवध ने साइन किया 1801 में, 1801 में। फिर आती है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जिसको हड़प नीति बोलते हैं। ये लाया था डलहौजी, मतलब इस वही है सेम चीज़ कि कॉन्सेप्ट किसी और का और यूज़ अच्छे से इसको किसने किया, डलहौजी ने। डलहौजी ने इसको इंट्रोड्यूस किया 1848 के टाइम पे। और इसके तहत था क्या कि कोई भी किंगडम जिसका कि एक नेचुरल हायर नहीं है, ठीक है, नेचुरल हायर का मतलब है कि जैसे मान लो रूलर है, इनका खुद का कोई सन नहीं है, यानी उत्तरदायी नहीं है, तो वो जो ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिशर्स हैं वो इसके उत्तरदायी हैं।
समझ रहे हैं? मतलब कि अगर मान लेते हैं अडॉप्टेड सन भी है, ये रूलर है, इसका कोई सन नहीं और अडॉप्टेड सन है, तो ये अडॉप्टेड सन इस पूरे किंगडम का मालिक तभी हो सकता है अगर ब्रिटिशर्स चाहेंगे तो। ऐसा था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में। और अगर नहीं है तो ब्रिटिशर उसके, उस पर उनका मालिकाना हक है उस रूलर के जाने के बाद। ऐसा था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत धीरे धीरे काफ़ी सारी टेरिटरीज अक्वायर करी डलहौजी ने या फिर ब्रिटिशर्स ने। सबसे पहले इसके चंगुल में आया Satara in the year 1848, Satara, then Sambalpur, Jaitpur and then Jhansi. And it was one of the reasons कि क्यों जो हमारी रानी लक्ष्मीबाई जी हैं उन्होंने 1857 के रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया। ठीक है, तो doctrine of lapse I hope समझ गए होंगे। डलहौजी 1848 और सतारा सबसे पहले इसके तहत एक्वायर हुआ था। और डलहौजी के टाइम पे कुछ और भी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, जैसे कि पोस्टल स्टैम्प की सर्विस स्टार्ट हुई थी इसी के टाइम पे ही, ठीक है, पोस्टल स्टैम्प की। और जो पहली ट्रेन सर्विस है, फर्स्ट ट्रेन सर्विस, वो भी स्टार्ट हुई थी डलहौजी के टाइम पे in the year 1853 from Bombay to Thane. ठीक, आगे बढ़ते हैं। 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था उससे पहले कुछ छोटे-छोटे आपके रिवोल्ट हुए थे छोटी-छोटी जगहों में, ठीक है, जैसे कि सन्यासी रिवोल्ट सबसे पहले हुआ था इन द ईयर 1763। ये मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हो सकता है कभी मैचिंग में पूछ ले, इस वजह से इनको यहाँ पे मैंने रखा है, ठीक है। जो पैका रिबेलियन हुआ था 1817 में हुआ था उड़ीसा में, ठीक है, बन-, जगबंधु, ठीक है, जगबंधु विद्याधर ने इसको लीड किया था, ठीक है, विद्याधर ने पैका रिबेलियन को 1878 में, और, अ, ये हुआ था आपका उड़ीसा में। कूका रिवोल्ट की अगर बात करें तो 1840 में हुआ था पंजाब में, बाबा राम सिंह ने इसको लीड किया था, ठीक है, बाबा राम सिंह ने इसको लीड किया था, 1840 में हुआ था पंजाब में, ठीक। इंडिगो रिवोल्ट की अगर बात करें 18, ये तो बाद में हुआ था, 1857 रिवोल्ट के बाद में हुआ था, बट फिर भी इसको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है बिकॉज इंपॉर्टेंट है। 1859 में हुआ था ये, जो नादिया डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल की, वहाँ पे। और इसको दीन बंधु मित्रा, दीन बंधु मित्रा जी ने, ये चीज़ ध्यान रखना कि जो दीन बंधु मित्रा जी थे उन्होंने अपना एक प्ले लिखा था जिसका नाम था नील दर्पण, नील दर्पण, उसमें इस चीज़ को दिखाया था उन्होंने इंडिगो रिवोल्ट को। इसमें था क्या कि जो यूरोपियन प्लांटर्स थे वो जबरन इंडियंस जो फार्मर्स थे उनको जबरन ये बोल रहे थे कि आप इंडिगो यानी नील की खेती करो, बिकॉज उनमें उनको उसमें अच्छा रेवेन्यू मिलता था। बट इसी के खिलाफ ये पूरा रिवोल्ट था 1859 में नादिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ वेस्ट बंगाल में, जिसको कि, अ, नील दर्पण के थ्रू दीन बंधु मित्रा जी ने दिखाया, ठीक है। मुंडा अपराइजिंग की बात करें, हो एंड मुंडा अपराइजिंग, जिसको कि उलगुलान अपराइजिंग के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है।
इसको उलगुलान अपराइजिंग के नाम से जाना जाता है और ये हुई थी आपकी 1899 में। किसके खिलाफ? आउटसाइडर। और आउटसाइडर मेनली थे या तो जो जो ज़मींदार थे बड़े बड़े वो इंडियन भी हो सकते थे, और जो ब्रिटिशर्स थे तो उनको इन, इन, इन लोगों ने बोला दीकूज। दीकूज का मतलब है आउटसाइडर्स, ठीक है। तो इनके दीकूज के खिलाफ था ये मुंडा अपराइजिंग या फिर उलगुलान अपराइजिंग, बिकॉज जो बिरसा मुंडा जी थे उन्होंने इसको लीड किया था, इसलिए उनके नाम पे इस अपराइजिंग का नाम पड़ा, ठीक है। और संथाल रेबिलियन की अगर बात करें तो ये हुआ था 1855 में, ठीक है, जिसको कि लीड किया था सिद्धू एंड कन्हू, जो दो भाई थे सिद्धू एंड कन्हू, उन्होंने इनको लीड किया था 1855 में। बस आपको दो चीज़ें पता होने की ज़रूरत है। अभी आते हैं 1857 रिवोल्ट पे। इस 1857 रिवोल्ट के काफ़ी सारे रीजंस थे, इकोनॉमिक रीजंस थे, पॉलिटिकल रीजंस थे और मिलिट्री रीजंस भी थे, ठीक। अब इन रीजंस के साथ साथ एक इमीडिएट रीज़न भी था या फिर इमीडिएट कॉज भी था। देखिए था क्या कि इनके खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ तो काफ़ी पहले से ही जो anti sentiments, British, anti British sentiments develop हो रहे थे, जैसे कि जो ये कर रहे थे, जैसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो गया, ठीक है, सब्सिडी अलायंस हो गया, और कुछ रिलीजियस कॉजेज़ भी थे, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो मिलिट्री में लोग सर्व कर रहे थे, जो इंडियन सर्व कर रहे थे, तो उनको ये था कि आपको विदेश भी यानी बाहर भी भेजा जा सकता है। और उस समय हिंदू धर्म में ये मान्यता थी कि अगर आपने ओशन क्रॉस कर लिया तो आपकी प्योरिटी ख़त्म हो जाएगी और आप फिर हिंदू नहीं रहेंगे। तो इस तरह की चीज़ें थी, ठीक है। और उसमें फिर ये सारे जो कॉजेज़ हैं ये डेवलप होते गए और फिर आया आपका इमीडिएट कॉज जो कि था चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग, यानी कि used of use of greased cartridges, greased cartridges. ये वहाँ पे बात फैल गई कि जो कार्ट्रिज है उसमें पॉर्क, पॉर्क आप समझते होंगे जो पिग होता है उसके मीट को पॉर्क बोलते हैं, जो कि मुस्लिम या फिर इस्लाम धर्म में बिल्कुल ही मतलब बहुत ही प्रोहिबिटेड है। और ये भी मतलब बात है कि उसमें बीफ यानी कि जो गाय का मांस है वो ऐड किया जा रहा है, और ये हिंदू धर्म में बिल्कुल वो नहीं है। इसलिए ये एक मतलब इमीडिएट कॉज था। ये सारे ही कॉजेज़ थे जो धीरे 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 डेवलप हो रहे थे, और काफ़ी जैसे कि जो मिलिट्री में जो इंडियन पर्सनल सर्व कर रहे थे उनके खिलाफ एक बोल सकते हैं दोहरा व्यवहार किया जा रहा था। जो अंग्रेज यानी कि जो ब्रिटिशर्स ब्रिटिश सोल्जर्स थे उनको एक अलग तरह का ट्रीटमेंट मिल रहा था, और जो इंग्लिश सोल्जर्स थे उनको अलग तरह से, जो इंडियन सोल्जर्स थे उनको अलग तरह का ट्रीटमेंट मिल रहा था, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें डेवलप हो रही थी, बट ये जो था आपका इमीडिएट कॉज था, इमीडिएट रीज़न था यूज़ ऑफ ग्रीज्ड कार्ट्रिजेस, जिसकी वजह से 1857 का रिवोल्ट होता है। और इस 1857 रिवोल्ट को डिफरेंट जगहों से डिफरेंट लोगों ने लीड किया। जैसे दिल्ली से अगर बात करें तो जनरल भक्त खान ने लीड किया, ठीक है, जनरल भक्त खान ने इसको लीड किया।
दिल्ली से। और अगर ये नहीं होगा तो फिर ऑप्शन में आपको बहादुर शाह जफ़र, ठीक है, बहादुर शाह जफ़र सेकंड ऑप्शन मिलेगा, बिकॉज ये इस समय उस समय मुगल शासक था, बहादुर शाह जफ़र सेकंड, ठीक है, बिकॉज ये उतना एबल रूलर था नहीं, तो उसके बिहाफ में जनरल भक्त खां लीड कर रहे थे, तो इस वजह से दोनों ऑप्शन में हो सकते हैं। और अगर आपसे पूछ ले उस समय मुगल शासक कौन था 1857 रिवोल्ट के टाइम पे, तो ये वॉज बहादुर शाह जफ़र सेकंड। कानपुर से लीड किया नाना साहेब ने, ठीक है, नाना साहेब। इनकी डेथ के बाद तांतिया टोपे ने लीड किया, तांतिया टोपे ने। लखनऊ से बेगम हजरत महल, ठीक है, लखनऊ से लीड किया बेगम हजरत महल ने। और फैज़ाबाद से मौलवी अहमदुल्ला, ठीक है, फैज़ाबाद से मौलवी अहमदुल्ला ने लीड किया इसको। एंड झांसी से तो आप जानते हैं रानी लक्ष्मीबाई। रानी लक्ष्मीबाई जी के बचपन का नाम बताइए क्या था? लक्ष्मीबाई, ठीक है, लक्ष्मीबाई। और बिहार से लीड किया किसने? कुंवर सिंह ने, कुंवर सिंह ने लीड किया। और बाकी उनके बचपन का नाम था मणिकर्णिका, शॉर्ट में मनु, ठीक है। अच्छा, बरेली से किसने लीड किया जल्दी से बताइए? बरेली से, तो बरेली से खान बहादुर ने लीड किया, ठीक है, खान बहादुर ने। अब बिकॉज ये जो मूवमेंट था 1857 रिवोल्ट, ये ऑर्गेनाइज नहीं था, ऑर्गेनाइज नहीं था, लीडरलेस बोल सकते हैं, कोई एक कॉमन लीडर नहीं था, ठीक है ना, तो ऑर्गेनाइज था ना तो लीडरलेस था, मतलब लीडर लीडरलेस था, और ये एक ऑल इंडिया मूवमेंट नहीं हुआ, ठीक है, it was not an all India movement, ये आपका एक ऑल इंडिया मूवमेंट भी नहीं था, इस वजह से ये फेल कर गया और बहुत दिनों तक टिक नहीं पाया, और जो ब्रिटिशर्स ने इसको बहुत आसानी से सप्रेस कर दिया। ब्रिटिशर्स ने सप्रेस तो कर दिया, बट इसका आफ्टर मैथ भी हमें देखने को मिलता है, एंड वो आफ्टर मैथ ये था कि 1857 रिवोल्ट के बाद 1858 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पारित किया जाता है, जिसके तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल को कम्प्लीटली या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी को ही अबॉलिश कर दिया जाता है और इसको वापस ब्रिटेन बुलाया बुला लिया जाता है, और यहाँ पे डायरेक्ट अब क्राउन का रूल स्टैब्लिश कर दिया जाता है, ठीक है, डायरेक्ट क्राउन रूल को स्टैब्लिश कर दिया जाता है इंडिया में, यानी कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल नहीं होगा, डायरेक्टली जो ब्रिटिश क्राउन है वो लीड करेगा, उसके नाम पे यहाँ पे शासन होगा। ये यहाँ पे हो गया, तो ईस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरह से ख़त्म। और एक हम लोगों ने देखा था कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोजीशन क्रिएट कर दी गई, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, जो कि ब्रिटिश में ही बैठ के इंडियन अफेयर्स के लिए मैनेज या इंडियन अफेयर्स को मैनेज करेगा। ये ब्रिटिश कैबिनेट का कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होगा जो पूरा इंडिया का देखेगा कैसा क्या है और वहाँ पे ब्रिटिश पार्लियामेंट में रिपोर्ट करेगा, ठीक, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। और इसको असिस्ट करने के लिए एक 15 मेंबर की काउंसिल भी दी गई, ठीक है, 15 मेंबर्ड काउंसिल भी इसको दी गई, ठीक है। और वॉइस रॉय जो गवर्नर जनरल था उसको वॉइस रॉय बना दिया गया, और पहला वॉइस रॉय कौन था? कैनिंग। बिकॉज ये जो 1857 का जो रिवोल्ट हुआ वो कैनिंग के टाइम पे हुआ था, ठीक है। कैनिंग उस समय गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था, और हमें पता है कि फिर वो चीज़ आपका वॉइस रॉय में कन्वर्ट हो गया, तो पहला वॉइस रॉय कैनिंग बना, ठीक। अब आते हैं कमेंट्री ऑन द रिवोल्ट। तो वी डी सावरकर ने 1857 रिवोल्ट को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला, ठीक है, first war of independence. RC Majumdar ने बोला neither it was first nor war of independence, मतलब इसको पूरी तरह से जो वी डी सावरकर जी ने बोला उसको पूरी तरह से नेगेट किया, neither it was first, neither it was the first nor the war of independence, ऐसा आरसी मजूमदार का कहना था। और जो एस एन सेन थे उन्होंने बोला it was a completely leaderless and not an all India movement, leaderless या फिर not an all India movement, ये एस एन सेन जी ने बोला था, ठीक है। इनका थोड़ा सा ज़्यादा पूछता है सावरकर जी का, जो इन्होंने बोला था कि it, it was the first war of independence, ठीक है, यानी आज़ादी का पहला युद्ध है। डिफरेंट लैंड रेवेन्यू सिस्टम समझ लेते हैं और उसके बाद स्टार्ट करते हैं जो मेन हमारी हिस्ट्री इसके बाद जो स्टार्ट होगी फ्रॉम दी कांग्रेस ऑनवर्ड्स और जो गांधीयन एरा है। मेन जो क्वेश्चन है वो वहाँ से आपके बनते हैं, जो गांधीयन एरा है और जो कांग्रेस है वहाँ से, ठीक है। तो डिफरेंट लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स पढ़ लेते हैं कि तीन मेन लैंड रेवेन्यू सिस्टम आए। 1793 में सबसे पहले आया आपका परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है, परमानेंट सेटलमेंट जिसको कि हम ज़मींदारी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। फिर आया आपका इट, और ये कौन लाया? ये कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया, ठीक है, कॉर्नवालिस ने इसको इंट्रोड्यूस किया। कहाँ पे इंट्रोड्यूस किया? ये आपका जो बंगाल वाला प्रोविंस था, ठीक है, बंगाल एंड एक सेकेंड, तो बंगाल जो प्रोविंस था और बंगाल एंड बिहार। सेकंड फिर 1820, और यहाँ पे था क्या? परमानेंट सेटलमेंट में ये था कि रेवेन्यू को फिक्स कर दिया गया था, रेवेन्यू वॉज फिक्स्ड, तभी इसको बोलते हैं स्थायी बंदोबस्त। यहाँ पे लाया गया था इस वाले पर्टिकुलर रीजन में, बंगाल एंड बिहार वाले रीजन में कॉर्नवालिस ले गया था 1793 में, और यहाँ पे उसको फिक्स कर दिया गया था रेवेन्यू को, और वो रेवेन्यू देना था किसको? उस पर्टिकुलर ज़मींदार को, जो भी उस पर्टिकुलर लैंड के लिए हेरिडेटरी राइट्स दे दिए गए थे, जहाँ से उस ज़मींदार को टैक्स या फिर रेवेन्यू कलेक्ट करना था और ब्रिटिशर्स को देना था। और अगर नहीं दिया, सनसेट होते हुआ, उसमें एक सनसेट क्लॉज था कि अगर सनसेट होते होते तक नहीं दिया तो आपके जो हेरिडेटरी राइट्स हैं उनको छीन लेंगे और वो किसी और को दे देंगे, और अगर आप देते रहे तो ये जो आपके हेरिडेटरी राइट्स हैं वो बने रहेंगे, बरकरार रहेंगे, यानी आपके बेटे के पास वो सीधे राइट चले जाएंगे। इस तरह से सारी चीज़ें चलेंगी, ठीक। इसके बाद यानी डायरेक्टली यहाँ पे ज़मींदार से डील किया जा रहा था। देन 1820 में यहाँ पे यानी कि जो मद्रास वाला मद्रास वाला रीजन है, मद्रास एंड बॉम्बे, यहाँ पे रैयतवाड़ी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया।
रैयतवाड़ी सिस्टम क्या बोलता था? रैयतवाड़ी सिस्टम बोलता था कि हम डायरेक्टली रैयत से, यानी कि जो पेजेंट से, जो डायरेक्टली फार्मर से, उनसे डील करेंगे 1820 में। इसको कौन लाया? इसको अलेक्जेंडर रीड और मुनरो लेके आया, ठीक है। अलेक्जेंडर रीड एंड मुनरो मुनरो ने इसको इंट्रोड्यूस किया। फिर आते हैं सबसे आखिर में, that was in 1822 Mahalwari system, ठीक है। महालवाड़ी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया जाता है इन 1822, जहां पे होल्ट मैकेंजी, इसको होल्ट मैकेंजी इंट्रोड्यूस करते हैं। कहाँ पे? ये आपका यहाँ पे लिख देता हूँ, ये वाला ये जो एरिया है यहाँ पे, that is Madras और बॉम्बे वाले एरिया में इसको लाया जा लाया गया, ठीक है। और ये ध्यान रखना कि it was based on the Ricardian theory of rent, ठीक है। ये जो है आपका रिकार्डियन थ्योरी ऑफ रेंट पे बेस्ड था, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, Ricardian theory of rent. Mahalwari system की एक बात करें, दो साल बाद 1822 में होल्ट मैकेंजी लेके आए, कहाँ पे? ये जो आपका पंजाब वाला और जो एन डब्ल्यू एफ पी वाला रीजन है वहाँ पे, ठीक है, पंजाब एंड एन डब्ल्यू एफ पी वाला जो रीजन है, that is North West Front Province. अभी आते हैं associations formed before the Congress. तो कांग्रेस जिस तरह से अभी हमने देखा कि जब 1857 का रिवोल्ट हुआ, उससे पहले कुछ छोटे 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 रिवोल्ट्स हुए, उसी तरह से जब कांग्रेस बनी कुछ छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशंस बने जो कि हमें पता होने चाहिए कब बने और किसने बनाए। तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की अगर बात करें तो 1866 में बनता है। 1866 में कौन बनाता है? दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ये इसको बनाते हैं, ठीक है। Then Poona Sarvajanik Sabha in the year 1867, कहीं कहीं 1867 आपको देखने को मिल सकता है और कहीं कहीं पे 1870, ठीक है। तो दोनों मैंने आपको डेट बता बता दी है। और इसको कौन फॉर्म करते हैं? एम जी रानाडे जी, ठीक है, M G Ranade. Indian League in the year 1875 by the Sisir Kumar Ghosh, Sisir Kumar Ghosh. और Indian National Association in the year 1876 by Anand Mohan Bose and Surendranath Banerjee. Anand Mohan Bose और सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ये इसके मेन इंडियन नेशनल एसोसिएशन के फाउंडर्स थे। देन ईस्ट इंडिया वही वही सेम चीज़ रिपीट है आई थिंक, हाँ ठीक है। देन आपका आता है Bombay Presidency Association in the year 1885 में इस्टेब्लिश होता है, और ये मद्रास महाजन सभा भी 1884 में, ठीक है, यानी कि 1885 वही ईयर है जब आपकी कांग्रेस भी बनी, ठीक। इसमें आपको बस इतना याद रखना है कि बदरुद्दीन तैयब जी मेन इसके फाउंडर थे, ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी।
और इसमें याद करने की ज़रूरत नहीं है, कारण इसका ये कि तीन चार इसके फाउंडर थे, ठीक है। एम विराग चैयार करके एक थे, ठीक है, पी त्यागराज थे, वो सबको याद करने की ज़रूरत नहीं है because वो पूछेगा ही नहीं, जहाँ पे मल्टीपल होते हैं वहाँ पे नहीं पूछता है, ठीक है। तो 1884 ये ध्यान रखना, ईयर इसमें ध्यान रखना, और बाकी इनमें जो मैंने आपको बताया ईयर और जो फाउंडर्स थे वो आपको याद करने की ज़रूरत है, ठीक है। फिर अभी आते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस पे। इंडियन नेशनल कांग्रेस कब बनी, कौन फाउंडर्स थे और इसका पहला सेशन कब हुआ, कहाँ पे हुआ और इसको किसने प्रिसाइड किया। तो founded in the year 1885, 1885 में बनती इंडियन नेशनल कांग्रेस। फाउंडर्स थे इसके मेन फाउंडर्स थे, फाउंडर थे एलन ऑक्टोवियन ह्यूम, जो कि एक ऑर्निथोलॉजिस्ट थे। इसके साथ साथ इसके फाउंडिंग टीम में जो इन्वॉल्व थे वो हमारे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे, दादा भाई नौरोजी थे, आनंद मोहन बोस थे। ये लोग इनकी फाउंडिंग टीम में इन्वॉल्व थे जो कांग्रेस बनी थी उसकी, ठीक है। फर्स्ट सेशन जो इसका हुआ था 1885 में हुआ था, कहाँ पे ये और किसने प्रिसाइड किया था, where and who presided it, presided by, तो इस, ये हुआ था आपका कहाँ पे, ये हुआ था आपका गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज, ठीक है, Gokul Das Tejpal Sanskrit college, and it was presided by Womesh Chandra Banerjee. इसको प्रिसाइड किसने किया था, वोमेश चंद्र बनर्जी जी ने प्रिसाइड किया था इसको, ठीक है। बाकी कुछ और इंपॉर्टेंट सेशंस हम देख लेते हैं कांग्रेस को, बट बिफोर that चलो कांग्रेस के इंपॉर्टेंट जो सेशंस है वो बाद में देख लेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ थ्योरी दी गई थी regarding the formation of Congress. जो कांग्रेस बनी थी इसको लेके सभी लोग खुश नहीं थे, मतलब कि जैसे कि लाला लाजपत राय हो गए तो वो अपोजिशन में थे इसके, वो उनका ये बोलना था कि ये जो कांग्रेस है ना, ये जो प्रेशर बन रहा है धीरे धीरे इंडिया में ब्रिटिश ब्रिटिशर्स के खिलाफ, उसको रिलीज़ करने का एक माध्यम बना दिया है अंग्रेजों ने। ऐसा बोला था किसने, लाला लाजपत राय ने अपनी सेफ्टी वॉल्व थ्योरी, इसको बोलते हैं सेफ्टी वॉल्व थ्योरी, है ना। जिस तरह से जैसे प्रेशर कुकर में नहीं होता एक्सेस जो प्रेशर होता है उसको रिलीज़ करने के लिए वो होता है आपका, ठीक है। उसी तरह से ही लाला लाजपत राय जी ने ये बोला कि जो excess pressure against Britishers develop हो रहा है उसको रिलीज़ करने के लिए इस कांग्रेस का गठन किया गया है। कॉन्स्पिरेसी थ्योरी आरपी दत्त जी ने दी, किसने, आरपी दत्त। एंड जो लाइटिंग कंडक्टर थ्योरी है ये गोपाल कृष्ण गोखले जी ने दी, लाइटिंग कंडक्टर थ्योरी। कांग्रेस के कुछ इंपॉर्टेंट सेशंस देख लेते हैं और उसके बाद आते हैं जो बंगाल का पार्टीशन हुआ, क्योंकि कांग्रेस के कुछ इंपॉर्टेंट सेशंस हैं जहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए, तो इंपॉर्टेंट सेशंस ऑफ कांग्रेस, सबसे पहले तो जो पहला सेशन हुआ हमने देख लिया, ठीक है, कहाँ पे हुआ। और सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछता है कि सबसे पहला वो कौन सा सेशन था कांग्रेस का जहाँ पे नेशनल सॉन्ग जो है हमारा उसको गाया गया। कौन सा सेशन था जहाँ पे नेशनल एंथम सबसे पहले गाया गया? कौन सा कांग्रेस का सेशन था जिसको कि गांधी जी ने, एकमात्र कांग्रेस का सेशन था जिसको गांधी जी ने प्रेसाइड किया, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछता है। और जो एनी बेसेंट है, she is, she was the first women to preside the Congress, the any session of Congress, या फिर first women president of Congress थी Annie Besant ji. First Indian women president थी सरोजिनी नायडू, ठीक है, सरोजिनी नायडू जी थी first Indian women president of the Congress. तो इन्होंने कब, कौन से सेशन में इनको प्रेसाइड किया? तो अगर नेशनल सॉन्ग की अगर बात करें तो 1896 कैलकाटा सेशन। नेशनल एंथम जो गाया गया सबसे पहले वो भी 1911 में कैलकाटा सेशन ऑफ कांग्रेस में गाया गया। एनी बेसेंट जी ने जो इन्होंने प्रेसाइड किया वो 1917 का सेशन था, वो भी कैलकाटा में था। गांधी जी ने जो प्रेसाइड किया वो 1924 में था, बेलगांव कर्नाटका में जो सेशन हुआ था उसको प्रेसाइड किया था। और सरोजिनी नायडू जी ने 1925 का जो सेशन हुआ था कानपुर में, उसको प्रेसाइड किया था। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट सेशंस आपको ये पता होने चाहिए। और बाकी पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट कांग्रेस के कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे। और जॉर्ज यूल, ठीक है, जॉर्ज यूल पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के। जब कांग्रेस बनी थी तो उस समय वॉइसरॉय कौन था? उस समय वॉइसरॉय था डफरिन। और डफरिन ने कांग्रेस को बोला था क्या? डफरिन ने कांग्रेस को बोला था a factory of sedition, a factory of sedition बोला था इसको, कांग्रेस को। किसने? डफरिन ने। और डफरिन के टाइम पे ही कांग्रेस बनी थी। ठीक है, और रुक्मणी देवी अरुंडले, ध्यान रखना, इन्होंने पहली बार संबोधन किया था, पहली विमेन थे जिन्होंने संबोधन किया था कांग्रेस में। पहली विमेन प्रेसिडेंट तो एनी बेसेंट थी, पहली इंडियन विमेन प्रेसिडेंट भी सरोजिनी नायडू थी, लेकिन संबोधन करने वाली थी हमारी रुक्मणी देवी अरुंडले। अभी आते हैं बंगाल पार्टीशन में, और यह ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, Bengal partition is very important. तो बात करते हैं बंगाल पार्टीशन हुआ क्यों, बंगाल का विभाजन हुआ क्यों। तो बंगाल एक बहुत बड़ा प्रोविंस था, ठीक है, बड़ा तो था, काफ़ी बड़ा था, और नर्व सेंटर भी था, जो भी एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट डेवलप हो रहे थे उसका नर्व सेंटर था। तो अंग्रेजों ने ये सोचा इस नर्व सेंटर को अगर हम वीक कर देंगे तो हमारे खिलाफ जो सेंटिमेंट, जो हमें दिक्कतें आ रही हैं वो दिक्कतें और कम हो जाएंगी। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना इसको पार्टीशन कर दिया जाए। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि हम डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी खेल पाएंगे, मुस्लिम्स को हिंदू से अलग कर देंगे। तो बात ये आती ये कैसे अलग कर देंगे हिंदूज को मुस्लिम्स को? बिकॉज ये जो ईस्ट वाला part, eastern part of Bengal था, ये मुस्लिम बहुल इलाका था। जो प्रेजेंट डे में जो आप बांग्लादेश देखते हो ना, उसकी बात मैं कर रहा हूँ, तो वो पहले बंगाल ही हुआ करता था, ठीक है। तो वहाँ पे मुस्लिम्स रहते थे और यहाँ पे हिंदू मेजोरिटी थी।
और डिफरेंट लैंग्वेज बोली जाती थी, हिंदी, बंगाली, ये सब। तो उस लाइंस में यहाँ पे डिवीजन करने का इन लोगों ने सोचा। बट रीज़न क्या दिया इन्होंने? रीज़न दिया एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न, कि हम प्रशासनिक कारणों की वजह से, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस की वजह से ये जो बंगाल है उसका विभाजन कर रहे हैं, डिवीजन कर रहे हैं। बट एक्चुअल में रीज़न क्या था? ये तो एक थोड़ा छोटा मोटा रीज़न था, क्योंकि बड़ा था काफ़ी, पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा थी। लेकिन जो मेन जो कारण था वो था कि हिंदू मुस्लिम्स को डिवाइड किया कर, किया जाए आपस में, ये मेन था। तो इन्होंने बंगाल को ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल में बांट दिया। इसका जो अनाउंसमेंट है, इसका जो अनाउंसमेंट है कि हम बंगाल को बांटेंगे, ये किया गया जुलाई 1905 में। किसके द्वारा किया गया? कर्जन के द्वारा, बिकॉज उस समय जो वॉइस राय था वो कर्जन था। और इसको एक्चुअल में जो एनफोर्स किया गया इस पार्टीशन को, that was in the year October 1905। कब हुआ और कब एनफोर्स किया गया ये आपको पता होना चाहिए, और क्यों किया गया वो आपको पता होना चाहिए। तो आप समझ गए कि भाषा के आधार पे और और धर्म के आधार पे इसको बांट दिया गया। अब ये जब इसका पहले अनाउंसमेंट हुआ, वैसे ही आप बोल सकते हैं कि मूवमेंट्स चालू हो गए, प्रोटेस्ट चालू हो गए और लोग विरोध करने लगे इस इस बंगाल पार्टीशन का, और बड़े-बड़े जो लीडर्स थे वो भी इसका प्रोटेस्ट करने लगे। अब इसका प्रोटेस्ट किस तरह से हुआ, अगर हम बात करें स्प्रेड कैसे हुआ ये मूवमेंट, तो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे सॉन्ग, थीम सॉन्ग बन के उभरा बंदे मातरम। जो बंदे मातरम ये थीम सॉन्ग बन के उभरा, और ये इतना सॉन्ग इसको गाया गया एंटी जो प्रोटेस्ट, ये जो प्रोटेस्ट किया गया उसमें कि इसको ब्रिटिशर्स ने बैन कर दिया, इसकी पब्लिक सिंगिंग पे ही बैन, बैन लगा दिया, ठीक है। और यहीं पे आपका इसी के ही मूवमेंट के टाइम पे अमार सोनार बांग्ला लिखा था किसने, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, जो कि बाद में बना प्रेजेंट डे बांग्लादेश का नेशनल एंथम। लोगों ने एक दूसरे के हाथ में राखी बांधी टू शो द यूनिटी, ठीक। अब इसका जो स्प्रेड है वो डिफरेंट रीजन से डिफरेंट लोगों ने इसको लीड किया, एक तरह से हम बोल सकते हैं। जैसे कि बॉम्बे और पूना से, ठीक है, पूना और बॉम्बे से इसको लीड किया बाल गंगाधर तिलक ने। दिल्ली से अगर हम बात करें तो दिल्ली से लीड किया इसको सैयद हैदर रज़ा ने, ठीक है, सैयद हैदर रज़ा ने इसको लीड किया। वहीं अगर हम बात करें पंजाब से इसको लीड किया लाला लाजपत राय और अजीत सिंह। अजीत सिंह जो भगत सिंह जी थे उनके ही अंकल थे ये, ठीक है, और ये हो गए। और हाँ, मद्रास से, मद्रास से लीड किया वी ओ चिदम्बरम पिल्लई ने, ठीक है, चिदम्बरम पिल्लई जी ने इसको लीड किया मद्रास से।
अब आगे जब हम बढ़ते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि कांग्रेस के दो इंपॉर्टेंट सेशंस हुए बंगाल पार्टीशन को लेकर। एक तो बनारस सेशन हुआ 1905 में, जिसको कि प्रिसाइड किया गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि हमारे गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु भी कहे जाते हैं उन्होंने। और जो कैलकाटा सेशन है ये 1906 में हुआ, इसको प्रिसाइड किया दादा भाई नौरोजी जी ने। और ये जो कैलकाटा का सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट था। क्यों इंपॉर्टेंट था? बिकॉज यहाँ पे गोल जो है कांग्रेस का डिक्लेयर किया जाता है स्वराज, पूर्ण स्वराज नहीं, सिर्फ स्वराज की बात हो रही है यहाँ पे। नाइनटी पूर्ण स्वराज हम देखेंगे 1929 में जो लाहौर का सेशन हुआ था कांग्रेस का, उसमें लाहौर अधिवेशन में। यहाँ पे 1906 में जिसको नौरोजी जी ने प्रिसाइड किया, यहाँ पे एक तरह से चार रेजोल्यूशंस आते हैं। वो चार रेजोल्यूशन में से एक था कि जो हमारा गोल है, यानी कांग्रेस का गोल है, वो अब स्वराज है। दूसरा रेजोल्यूशन फॉर स्वदेशी पास हुआ। तीसरा रेजोल्यूशन फॉर बॉयकॉट पास हुआ कि चीज़ों का जो ब्रिटिश जो विदेशी चीज़ें उनको बॉयकॉट करना है। और one resolution was passed regarding the national education. ये चार रेजोल्यूशन पास होते हैं, ठीक। साथ ही साथ यहाँ पे ध्यान रखना, स्प्रेड ऑफ मूवमेंट में आपको एक चीज़ बता देता हूँ यहाँ पे मैं कि यहाँ पे कुछ इंडिजिनस स्टीम नेविगेशन, इंडी मतलब इंडिजिनस एंटरप्रेन्योरशिप हो रही थी, क्योंकि यहाँ पे बात ये आई थी कि ठीक है हम स्वदेशी चीज़ें डेवलप करेंगे, मतलब विदेशी चीज़ों पे डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। उसी को लेके स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी, ठीक है, स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी डेवलप करी किसने? वी ओ चिदम्बरम पिल्लई ने तमिलनाडु में, ठीक है, वी ओ चिदम्बरम पिल्लई जी ने स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी डेवलप करी। भारत माता का पोर्ट्रे बनाया किसने? भारत माता का पोर्ट्रे बनाया अवनींद्र नाथ टैगोर ने, ठीक है, अवनींद्र नाथ टैगोर ने। और उसमें उन्होंने दिखाया भारत माता को, ठीक है, यानी लोगों के दिलों में एक तरह से सेंटिमेंट अराउज करने के लिए टूवर्ड्स दी एंटी पार्टीशन जो मूवमेंट चल रहा था उसके। और यहाँ पे एक सुब्रमण्य भारती करके थे, उन्होंने एक गीत भी लिखा सुदेश गीतम, ठीक है, सुब्रमण्य से फिर सुब्रमण्यम भारती जी ने लिखा सुदेश गीतम, ठीक है, सुदेश गीतम। अब जब ये यहाँ पे कैलकाटा सेशन ऑफ कांग्रेस में कांग्रेस का गोल डिक्लेयर किया गया स्वराज, कि हमारा गोल स्वराज है, कांग्रेस में डिवीजन चालू होने लगा। कैसा डिवीजन? कांग्रेस में दो हिस्से बंटने लगे, एक मॉडरेट्स का नरम दल और दूसरा एक्सट्रीमिस्ट गरम दल। अभी 1885 से लेकर 1905 तक क्या था कि मेन डोमिनेंट पोजीशन थी विद इन दी कांग्रेस मॉडरेट की नरम दल की। ये नरम दल और गरम दल हैं क्या और क्या अंतर इन दोनों में है, क्या अंतर क्या है इनमें? तो जो मॉडरेट थे वो का उनका बिलीव था कि हम सारी चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशनली करेंगे, यानी कि संवैधानिक तौर से करेंगे। इनका ये मानना था, जो मॉडरेट था, कि ब्रिटिशर्स जो है हमारे साथ अच्छा करना चाहते हैं, उनको पता नहीं है तो हमारे कि हमारी डिमांड क्या है, तो हमें उनके अपनी डिमांड उनके सामने रखनी है, कॉन्स्टिट्यूशनली रखनी है, लॉ को फॉलो करना है, जो बोलें उस हिसाब से चलना है, उस हिसाब से अपनी बात को रखनी है। इसी वजह से बहुत ज़्यादा लोग इनसे मतलब कनेक्टेड नहीं थे। जो अपर मिडिल क्लास हम बोल सकते हैं वो कनेक्टेड था, जो ज़मींदार थे वो कनेक्टेड थे, अपर मिडिल क्लास, ज़मींदार, ये इनका सोशल बेस था। बट इनका मानना था जो एक्सट्रीमिस्ट थे, जो हम बोल सकते हैं जो यंगर सेक्शन था विद इन दी कांग्रेस, जो थोड़े से उग्र टाइप थे, उनका मानना था कॉन्स्टिट्यूशनली कुछ नहीं, सीधे ठीक है आर या पार वाला मामला होगा। और इसीलिए क्योंकि आप खुद ही सोचो कि किस किसको ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा मासेस की तरफ से, एक्सट्रीमिस्ट को मिलेगा, ठीक है। इसी वजह से जो लोअर मिडिल क्लास था, ठीक है, वो इनके पूरे सपोर्ट में था और इनका वाइड सोशल बेस था हम बोल सकते हैं, ठीक है, लोअर मिडिल क्लास और वाइड सोशल बेस था, इनका नैरो सोशल बेस था मॉडरेट का। ये अपने सारी चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशनली डिमांड कर रहे थे, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स चाहते थे, लेकिन इनका जो डिमांड था वो स्वराज डिमांड था, ठीक है, स्वराज इनके लोगों का डिमांड था कि हमें स्वराज चाहिए। अब दोनों के बीच में सारी चीज़ें ठीक नहीं थी, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में इनकी कुछ अलग तरह से डिमांड थी, इनकी कुछ अलग तरह से डिमांड थी। अगर हम बात करें ये जो अभी एंटी ये बंगाल पार्टीशन मूवमेंट चल रहा था, एंटी पार्टीशन मूवमेंट, इसको लेके भी दोनों में स्ट्राइफ आया। मॉडरेट ने बोला कि इसको लिमिटेड रखो बंगाल तक, इसको एक्सट्रीमिस्ट ने बोला कि इसको ऑल इंडिया मूवमेंट बनाओ, ये बोला एक्सट्रीमिस्ट ने। मॉडरेट्स ने ये बोला कि इसमें सभी का, यानी कि सभी को पार्टिसिपेट करवाने की इसमें ज़रूरत नहीं है, बट एक्सट्रीमिस्ट ने बोला कि इसमें सभी के पार्टिसिपेशन की ज़रूरत है। यहाँ पे इन लोगों का जो मॉडरेट का था कि बस हमें कॉन्स्टिट्यूशनली अपनी बात रखनी है, बट इनका यह था कि अब हमें स्वराज लेना है, ठीक है, यानी एक तरह से इंडिपेंडेंस लेनी है और मूवमेंट को हर जगह स्प्रेड करना है, बट मॉडरेट जो है वो हर जगह मूवमेंट को स्प्रेड नहीं करना चाह रहे थे। यही कारण था कि आगे चल के इन दोनों के बीच में हो जाता है स्प्लिट, मतलब अगले ही साल स्प्लिट हो जाता है सूरत सेशन, सूरत अधिवेशन कांग्रेस में 1907 में। एक्सट्रीमिस्ट ये डिमांड कर रहे थे, जो गरम दल वाले थे, कि कांग्रेस के जो अगले प्रेसिडेंट होंगे सूरत में जो सेशन होगा उसमें प्रेसाइड या तो लाला लाजपत राय करेंगे फिर बाल गंगाधर तिलक करेंगे, ऐसा बोल रहे थे। मॉडरेट्स बोल रहे थे कि नहीं, मॉडरेट्स बोल रहे थे रास बिहारी घोष जी प्रेसाइड करेंगे। तो इसको लेके काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइफ हुआ और फाइनली रा, रास बिहारी घोष ने प्रेसाइड किया सेशन को, और रास बिहारी घोष ने प्रेसाइड किया और जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनको कांग्रेस से बाहर निकाल दिया बोल सकते हैं, या फिर जो एक्सट्रीमिस्ट है वो कांग्रेस से बाहर निकल गए। तो यहाँ पे होता है Surat split, Surat session of Congress में दोनों के बीच में हो जाता है स्प्लिट। अब ये जो पार्टीशन है ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाता है, ये एनुअल हो जाता है। और साथ ही साथ एक चीज़ ध्यान रखना, अगर इसमें पूछ ले कि मुस्लिम्स का क्या रोल रहा, तो मुस्लिम्स का बहुत ही लिमिटेड पार्टीशन रहा, जो थोड़ा से हायर मुस्लिम थे, हायर इन दी सेंस कि एजुकेटेड मुस्लिम थे और अपर क्लास मुस्लिम थे, उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया जो पार्टीशन, एंटी पार्टीशन मूवमेंट है उसमें। उसका रीज़न ये है कि इनको ये बोल दिया अंग्रेज़ों ने कि आप जो है हमारा सपोर्ट करो और आप हमारा सपोर्ट करोगे तो हम जो ढाका है, जो मुस्लिम मुस्लिम बहुल इलाका है, उसको ढाका को जो है वहाँ का कैपिटल हम बना देंगे, कैपिटल घोषित कर देंगे। तो इस वजह से उन लोगों ने सपोर्ट नहीं किया और यहाँ तक कि यहीं पे जन्म हो जाता है मुस्लिम लीग का, ठीक है। मुस्लिम लीग का जन्म अब यहीं पे हो जाता है 1906 में, 1906 में। कहाँ पे? ढाका, बांग्लादेश में। इसको किसने बनाया? नवाब सलीमुल्लाह, ठीक है, नवाब सलीम उल्लाह ने इसको बनाया, ठीक है, और आगा खान ने भी इसका इसमें इन्वॉल्व थे। तो मुस्लिम लीग ने मुस्लिम्स को मना किया कि आप ये जो पार्टीशन मूवमेंट चल रहे हैं इसमें आप पार्टिसिपेट ना करो, ठीक है, बिकॉज जो अंग्रेज हैं वो हमें कुछ ना कुछ देंगे, और ये एक तरह से वो जो सफल हो गया। लेकिन फाइनली 1911 आते आते तक ये पार्टीशन चल नहीं पाया। 1911 में थर्ड दिल्ली दरबार ऑर्गेनाइज करवाया गया, तीसरा दिल्ली दरबार ऑर्गेनाइज करवाया गया किसके द्वारा? हार्डिंगे सेकंड के द्वारा, ठीक है। थर्ड दिल्ली दरबार किसने ऑर्गेनाइज करवाया? जो उस समय वॉइसरॉय था हार्डिंगे सेकंड। किसके लिए ऑर्गेनाइज करवाया? ये ऑर्गेनाइज करवाया किंग जॉर्ज फाइव के कोरोनेशन के लिए, बिकॉज नए नए राजा वहाँ पे बने थे तो इनको यहाँ पे भी इनवाइट किया गया और कि आप अब यहाँ से मतलब एक तरह से वहाँ के राजा हैं तो इंडिया में ब्रिटिशर्स का रूल था कि आपका ब्रिटिश में भी कोरोनेशन किया जाएगा, मतलब इंडिया में भी कोरोनेशन किया जाएगा और आप इंडिया को भी एक तरह से इंडिया के भी रूलर आप ही हैं, ठीक है। तो किंग जॉर्ज फाइव के कोरोनेशन के लिए दिल्ली दरबार ऑर्गेनाइज करवाया गया हार्डिंगे सेकंड के द्वारा, और यहीं पे अनाउंस किया गया कि जो नई कैपिटल होगी इंडिया की, ठीक है, इंडिया की जो नई कैपिटल होगी वो होगी अब दिल्ली, कलकत्ता नहीं दिल्ली होगी। और इसको अनाउंस किया गया 1911 में, बट एनफोर्स किया गया 1912 में। और ये किया क्यों गया दिल्ली को क्यों? बिकॉज मुस्लिम्स नाराज़ थे ब्रिटिशर्स से। कारण इसका ये है कि जो सोच के इन्होंने पार्टीशन मूवमेंट में भाग नहीं लिया था कि ये हमें काफ़ी कुछ देंगे, वो उतना कुछ इन्होंने दिया नहीं ब्रिटिशर्स ने। इसीलिए जो दिल्ली था वो मुस्लिम ग्लोरी से बोल सकते हैं कि वो एक तरह से अटैच था मुस्लिम ग्लोरिफिकेशन से, बिकॉज जो मुगल बादशाह बैठता था वो दिल्ली में ही बैठता था, तो इसीलिए दिल्ली को कैपिटल बना दिया गया 1912 में। अनाउंस 1911 में किया गया, बट इसको जो एनफोर्स किया गया वो 1912 में किया गया। क्लियर है यहाँ तक? और एन्यूलमेंट हो गया, एन्यूलमेंट का मतलब पार्टीशन यहाँ पे कैंसिल हो जाता है। और मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी आते हैं आपके इन द ईयर 1909 में। पहले ये बताइए यहाँ तक किसी कोई डाउट तो नहीं है, फिर आगे बढ़ते हैं। किसी का यहाँ तक कोई डाउट? मोजिला प्लीज़ इस तरह कमेंट ना करें, है ना।
ये मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स हैं क्या? तो भारत सरकार अधिनियम आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 में, इसमें कुछ प्रोविजंस थे। इसको मॉर्ले मिंटो इसलिए बोलते हैं बिकॉज मॉर्ले उस समय सेक्रेटरी था और मिंटो वॉइस रॉय था, तो दोनों ने मिलकर सेक्रेटरी अभी मैंने बताया 1858 के जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया था उसके थ्रू क्रिएट किया गया, वो कोई और नहीं बल्कि एक ब्रिटिश एमपी था। और अच्छा ये बताइए कि हमारे पहले इंडियन ब्रिटिश एमपी कौन थे, जिनके बारे में भी हम लोगों ने चर्चा करी भी थी पीछे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो था 1909 का, 1909 का, उसमें ये प्रोविजन थे। सबसे पहला जो और सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन था वो ये था कि सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया मुस्लिम्स को, सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स, यानी पृथक निर्वाचन दिया गया मुस्लिम्स को। इसका मतलब ये होता है कि मुस्लिम्स के लिए, मुस्लिम कैंडिडेट के लिए सिर्फ मुस्लिम ही वोट कर सकता है, हिंदू वोट नहीं कर सकते हैं। ये होता है सेपरेट इलेक्टोरेट, पृथक निर्वाचन। यहाँ पे ये बोला गया कि जो वॉइस रॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसमें एक इंडियन मेंबर हो सकता है, और पहले इंडियन यहाँ पे बने सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा उर्फ सत्तू जी, <laughs> ठीक है, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। और यहाँ पे जो आपकी इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल थी और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, उसमें नंबर ऑफ इलेक्टेड मेंबर्स को इंक्रीज किया गया, नंबर ऑफ इलेक्टेड मेंबर्स को इंक्रीज किया गया। यहाँ तक कि इससे जो पहला एक्ट आया था अठारह सौ बानवे का आया था, 1892 का आया था, उसमें भी आईएलसी और पीएलसी के नंबर ऑफ इलेक्टेड मेंबर को इंक्रीज किया गया था। और वहाँ पे ध्यान रखना 1892 का अगर आप एक्ट का कभी पूछ ले, इसमें बजट का डिस्कशन का पावर दिया गया था कि आप बजट को डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है, बजट में डिस्कशन अलाउड है, सप्लीमेंट्री नहीं पूछ सकते हैं, क्रॉस क्वेश्चनिंग नहीं कर सकते हैं, बट डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म में सेपरेट, और इसी वजह से मिंटो को फादर ऑफ इंडियन कम्युनलिज्म के नाम से भी जाना जाता है, फादर ऑफ इंडियन कम्युनलिज्म के नाम से भी जाना जाता है। वॉइस रॉय, एक वॉइस रॉय की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसमें एक इंडियन हो सकता है, तो पहले इंडियन बने सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, और आईएलसी और पीएलसी के नंबर ऑफ इलेक्टेड मेंबर को इंक्रीज किया गया। और जो दादा भाई नौरोजी जी थे वो हमारे पहले ब्रिटिश एमपी थे, फर्स्ट मतलब इंडियन ब्रिटिश एमपी थे। वैसे इनकी रिगार्डिंग हम लोग चीज़ें पहले भी देख चुके हैं कि इन्होंने poverty and un British rule in India नामक बुक लिखी थी, ठीक है, poverty and un British rule in India, जिसमें कि इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी दी थी। ड्रेन ऑफ वेल्थ की बात कही थी, किस तरह से जो अंग्रेज हैं वो ड्रेन कर रहे हैं वेल्थ का, यानी लूट रहे हैं इंडिया को, इसकी इन्होंने बात कही थी। और इन्होंने पहली अनऑफिशियल पॉवर्टी लाइन भी दी थी इस poverty and un British rule in India book के थ्रू। इन्होंने कांग्रेस के 3 सेशंस को प्रिसाइड किया था दादा भाई नौरोजी जी ने। आगे बढ़ते हैं और अब आते हैं कुछ रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ पे। ये रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ चालू होती हैं, हम बोल सकते हैं गांधी जी के आने के पहले। अनुशीलन समिति बनती है, अनुशीलन समिति को बनाते हैं कई लोग और कई जगहों में अनुशीलन समिति बनती है, लेकिन जो सबसे पहले बनती प्रमोद मिट्टर, जतीन्द्र नाथ बनर्जी, ठीक है, जतीन्द्र नाथ बनर्जी और बरिंद्र कुमार घोष, ठीक है, बरिंद्र कुमार घोष, ये इसको बनाते हैं अनुशीलन समिति को। Then in the year 1908, 1908 में एक अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी केस होती है। इसके तहत कुछ लोग ये प्लान करते हैं हमारे, जैसे कि प्रफुल्ल चाकी, खुर्दीराम बोस, ये लोग प्लान करते हैं कि हम जो किंग्सफोर्ड है, जो मुजफ्फरपुर का मजिस्ट्रेट है, उसको बॉम्ब से उड़ा देंगे। राजपाल यादव की तरह एक बार मिल जाए और आगे आप जानते हैं, है ना, तो किंग्सफोर्ड को उड़ा देंगे। लेकिन था क्या, जो कैरियर जा रहा था हाथी में बैठ के, तो उसमें किंग्सफोर्ड नहीं थे, दो लेडीज़ अनफॉर्चुनेटली वो मर गई, किंग्सफोर्ड तो नहीं मरे, किंग्स किंग्सफोर्ड बच गए, ठीक है। और इसमें हुआ ये कि प्रफुल्ल चाकी जी, इन्होंने खुद को सुसाइड कर लिया, ठीक है, खुद को ही गोली मार ली इन्होंने। और जो खुर्दीराम बोस जी थे हमारे, ये प्रफुल्ल चाकी और ये दूसरे थे खुर्दीराम बोस, खुर्दीराम बोस, इनको फांसी में लटका दिया गया। और अरबिंदो घोष के खिलाफ भी चार्जेस इसमें साबित हुए कि अरबिंदो घोष भी इन्वॉल्व हैं, लेकिन बाद में उनके चार्जेस प्रूव नहीं हुए और उनको बरी कर दिया गया। और उसके बाद उन्होंने एक्टिव पॉलिटिक्स से रिटायरमेंट ले लिया और वो एकदम स्पिरिचुअलिटी की तरफ चले गए और उन्होंने ऑरविल्ले करके फिर सेटअप किया। अगर आप इसको सर्च करिएगा, ठीक है, गूगल में बढ़िया, काफ़ी बढ़िया वहाँ पे बना हुआ है ऑरविल, तो अरबिंदो घोष जी का है, वो पूरी स्पिरिचुअलिटी की तरफ पूरे उसके बाद चले गए अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी के बाद, ठीक है। तो 1908 में हुआ था, ये चीज़ ध्यान रखना। रामोसी पेजेंट फोर्स को डेवलप किया गया था वासुदेव बलवंत फड़के जी के द्वारा 1879 में, ध्यान रखना 1879 1879 में वासुदेव वासुदेव बलवंत फड़के और चापेकर नहीं, ठीक है, चापेकर से मुझे याद आया कि तो आप लोगों की कुछ लैंग्वेज चलती है ना, वो कौन सी लैंग्वेज होती है, विमधायक जी, विमधायक जी करके पता नहीं कुछ स्टूडेंट करते रहते हैं सीडीएस बैच में, विमधायक जी ऐसा कर, ठीक है। तो चापेकर ब्रदर्स किलिंग रैंड, तो ये प्लेग कमिश्नर था रैंड, और इसको चापेकर ब्रदर्स ने इसको मौत के घाट उतारा, ठीक है, चापेकर ब्रदर्स ने। और कब मारा इसको मौत के घाट उतारा, एटीन एटीन सेवेंटी नाइन में ये किया, एटीन यहाँ पर मैंने लिख दिया था ना, नाइनटीन ज़ीरो एट में हुआ, ठीक है। और ये हुआ आपका एटीन नाइन्टी नाइन के टाइम पे ये हुआ, ठीक है। चापेकर ब्रदर्स ने मारा इसको रैंड को, ठीक है। मित्र मेला, एक सीक्रेट सोसाइटी का गठन किया गया मित्र मेला का। यहाँ पे एक सेकंड, इसको 99 नहीं 97 करिएगा इसको, ठीक है। चापेकर ब्रदर्स ने जो रैंड को मारा था वो 1897 में मारा था, 1899 में मित्र मेला का गठन हुआ था 1899 में। किसने किया था? सावरकर ब्रदर्स ने, वी डी सावरकर, ठीक है, वी डी सावरकर और मतलब और जो इनके भाई थे, ठीक है, सावरकर ब्रदर्स, बस आप याद रखिएगा।
इन्होंने इसको गठन किया। बाद में इसको इन्होंने चेंज कर दिया या फिर मर्ज कर दिया अभिनव भारत सोसाइटी के साथ 1904 में, 1904 में। ध्यान रखना, या तो आपसे इस तरह से पूछ सकता है कि मित्र मेला को मर्ज कर दिया या फिर मित्र मेला किस रूप में बन गई। जैसे अभी सीजीएल, अभी जो भी आई थिंक आपको पता नहीं सीपीओ में एमटीएस में इस तरह से पूछा था उसने कि मित्र मेला अभिनव, इस तरह से पूछा था कि अभिनव भारत सोसाइटी किस संगठन का एक तरह से एक्सटेंडेड एक्सटेंडेड वर्जन था, ठीक है। तो 1904 में इसका गठन होता है अभिनव भारत का, और सेम वही आपके फाउंडर्स होंगे, ठीक है। अब आते हैं revolutionary activities abroad, very important. अभी हम रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ इन इंडिया पढ़ रहे थे, अब अब्रॉड पढ़ेंगे। तो अब्रॉड यानी कि विदेश में इंडिया होम रूल लीग सोसाइटी और इंडिया हाउस का गठन किया लंदन में किसने? श्याम जी कृष्ण वर्मा ने, ठीक है, श्याम जी कृष्ण वर्मा ने इसका गठन किया लंदन में। और कब किया? ये इन्होंने गठन किया 1905 में, 1905 में। और इन्होंने एक जर्नल भी निकाला, उस जर्नल का कोई नाम बता सकता है उस पत्रिका का? बर्लिन कमेटी की अगर बात करें 1915 में, आ, ये क्या नाम था इनका, बर्लिन कमेटी वाले क्या कौन थे? वीरेंद्रनाथ, हाँ वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, ठीक है, वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, इसका गठन किया बर्लिन जर्मनी में। और जर्नल इन्होंने जो निकाला श्यामजी कृष्ण वर्मा ने, उसका नाम था द इंडियन सोशलॉजिस्ट, ठीक है, the Indian sociologist. Ghadar programme इसी हेडिंग के तहत revolutionary activities abroad 1905 Indian home rule league society और इंडिया हाउस को डेवलप किया लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। 1915 में बर्लिन कमेटी वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने, और गदर प्रोग्राम स्टार्ट हुआ इन द ईयर 1913 में। कैसे? 1913 में गठन होता है गदर पार्टी का 19 ईयर 1913 में। इसके फाउंडर थे, ठीक है, यहाँ पे तो मैं इस तरह से लिखता हूँ, रुको, 1913 में गदर पार्टी बनती है, ठीक है, गदर पार्टी। कौन इसके फाउंडर थे? लाला हरदयाल, लाला हरदयाल, सोहन सिंह भाखना, सोहन सिंह भाखना, बरकतुल्ला, ठीक है, बरकतुल्ला एंड भाई परमानंद, भाई परमानंद, ये इसके फाउंडर थे गदर पार्टी के, जो 1913 1913 में बनती है। इसी पार्टी के साथ एक, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे था? इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखना, इसका हेडक्वार्टर था सैन फ्रांसिस्को, नॉर्थ अमेरिका में पार्टी बनती है, हेडक्वार्टर सैन फ्रांसिस्को में था।
इसी पार्टी के साथ एक इंसिडेंट इन्वॉल्व है, उस इंसिडेंट का नाम है कोमगाटा मारू इंसिडेंट, ठीक है, कोमगाटा मारू इंसिडेंट। कोमगाटा मारू एक शिप, जापानीज शिप का नाम था जो कि सेल करती है from Hong Kong to Canada, Vancouver Canada, ठीक है। कहीं कहीं पे हांगकांग की जगह आपको हो सकता है सिंगापुर भी लिखा मिल जाए, ठीक है, लेकिन दोनों नहीं होगा ऑप्शन में, तो चिंता ना करिएगा, ठीक है। Hong Kong to Vancouver Canada, Canada में ये सेल किया, जहाँ पे इन लोगों को डिपोर्ट करने से मना कर दिया और वहाँ पे गोलियाँ वगैरह चल गई और वो इंसिडेंट हमारी एक इंडियन हिस्ट्री बुक्स में नोट हो गया, ठीक है। तो कोमागाटा मारू इंसिडेंट कब हुआ? 1914 में, और 1914 में, और ये गदर पार्टी 1913 में बनती है। इस पार्टी को, दैट इज़ गदर पार्टी के जो एक तरह से हम बोल सकते हैं रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ हो रही थी, इसको सप्रेस करने के लिए एक एक्ट पास किया गया to suppress these Ghadarites, defence of India act 1915। Defence of India act 1915 ये एक तरह का टेम्प्रेरी लॉ था, क्योंकि उस समय second world sorry first world war भी चालू हो गया था 1914 में, तो इसलिए डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट को पास किया गया था 1915 में, ये गदराइट्स को सेपरेट सप्रेस करने के लिए। और साथ ही साथ कोई भी जो इस तरह की एक्टिविटी हो रही है, जो एंटी ब्रिटिश एक्टिविटी है, उसमें यह था कि आपने रॉलेट एक्ट के बारे में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, बस वही है ये, ये टेम्प्रेरी रॉलेट एक्ट था कि मतलब बिना कुछ भी अगर कोई एंटी ब्रिटिश सेंटीमेंट फैलाता हुआ भी पाया गया ना, और उसको सीधे जेल में डाल देंगे बिना किसी ट्रायल के। ये था डिफेंस ऑफ इंडिया 1915 का। अब ये हम अभी हमने मतलब ऑर्डर वाइज चल रहे हैं, हम लोग पूरी टाइमलाइन के साथ चल रहे हैं, तो हमने अभी पढ़ा 1915, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे होम रूल लीग। गांधी जी भी 1915 में आए, लेकिन उस, अभी उसके बारे में बाद में पढ़ेंगे, गांधी जी के बारे में। होम रूल लीग पहले पढ़ेंगे। होम रूल लीग बनती है 1916 में, 1916 में, ठीक है, बिकॉज गांधी जी अभी वापस तो आ गए भारत में, लेकिन पॉलिटिक्स में भी एक्टिव नहीं हुए वो, ठीक है। तो 1916 में होम रूल लीग का गठन होता है बाई दी बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट जी के द्वारा, ठीक है, एनी बेसेंट 1916 में। दोनों लोगों की अलग अलग होम रूल लीग थी। इनकी वाली का हेडक्वार्टर था पूना में और इनकी वाली का हेडक्वार्टर था मद्रास में। दोनों लोगों की 1916 में बनी थी, लेकिन इनकी पहले बनी थी और कम ब्रांचेस थी, इनकी में ज़्यादा ब्रांचेस थी एनी बेसेंट की जो होम रूल लीग थी, ठीक है, ध्यान रखना, ज़्यादा ब्रांचेस थी, लेकिन थोड़ा बाद में बनी थी बाल गंगाधर तिलक वाली से, ठीक है, और ईयर सेम ही है। लखनऊ सेशन ऑफ कांग्रेस 1916 में बनती होम रूल लीग, और लखनऊ का एक अधिवेशन होता है कांग्रेस का, आ, मतलब कांग्रेस का एक अधिवेशन होता है लखनऊ में 1916 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दो मायनों में। पहला मायना तो ये है कि इन दोनों लोगों के एफर्ट की वजह से, इन दोनों लोगों के एफर्ट की वजह से एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट में रीयूनियन होता है, या फिर एक्सट्रीमिस्ट को विद इन दी कांग्रेस लिया जाता है। तो इतना मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कि मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट्स रीयूनियन, रीयूनियन यानी कि दोबारा फिर से दोनों एक दूसरे से यूनाइट हो गए। एक्चुअल में देखा जाए तो एक्सट्रीमिस्ट को निकाला गया था और एक्सट्रीमिस्ट को फिर से अंदर ले लिया गया। इस सेशन को प्रिसाइड कौन कर रहा था? जैसे कि जो सूरत का सेशन था, मैंने वहाँ पे आपको क्या बताया था, यहाँ पे कौन प्रिसाइड किया था? रास बिहारी घोष जी। बोस नहीं है, ध्यान रखना, रास बिहारी घोष हैं। जो बोस हैं वो इंडियन नेशनल आर्मी 1942 में उसके फाउंडर थे। वैसे तो फाउंडर मोहन सिंह थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने रास बिहारी बोस जी ने उसको लीड किया था बाद में, उनके बाद वो हम पढ़ेंगे आगे अभी, ठीक है। ये जो सेशन था लखनऊ सेशन ऑफ कांग्रेस, इसको प्रिसाइड किया था अंबिका चरण मजूमदार ने, ठीक है। दूसरा जो सेशन, मतलब दूसरा जो क्या इंपॉर्टेंट इसमें हुआ था वो ये था कि जॉइंट पैक्ट या फिर एक पैक्ट साइन किया गया था जिसमें जॉइंट डिमांड रखी गई थी। किसके द्वारा? एक पैक्ट साइन हुआ था जिसमें कि between the Congress, Indian National Congress and Muslim League, Muslim League के बीच में एक पैक्ट साइन हुआ था जहां पे दोनों ने ब्रिटिशर्स से जॉइंट डिमांड रखी। जॉइंट डिमांड कैसे रखी? जैसे कि फॉर एग्जांपल कि जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है जो ब्रिटेन में बैठा हुआ है उसको इंडिया से क्यों पे कर रहे हो, वहीं से पे करो, ठीक है, और हमें स्वराज चाहिए हमें, इस तरह की इसमें डिमांड रखी गई जॉइंट डिमांड में। अब ये बात ये आती कि मुस्लिम लीग क्यों इतना, ठीक है, कांग्रेस के नज़दीकियाँ, कांग्रेस के नज़दीकियाँ बढ़ा रहा था। कारण ये था कि अब गुस्सा हो चुका था। गुस्सा क्यों था? अभी हम लोगों ने देखा कि इसकी कुछ और ही उम्मीदें थीं। मुस्लिम लीग पार्टी गठन हुआ था बंगाल पार्टीशन के बाद, लेकिन उस उम्मीदों पे ब्रिटिशर्स खरा नहीं उतरे। इस वजह से मुस्लिम लीग ने फिर कांग्रेस के साथ हाथ मिलाया और अपनी ज्वाइंट डिमांड रखी लखनऊ सेशन के द्वारा। अल हिलाली थोड़ा याद रखना, ठीक है। अल हिलाल और कॉमरेड दो पत्रिकाएं थीं, अगर आप बताना चाहें तो बताइए जल्दी से, ठीक है। मौलाना आज़ाद ने इसको लिखा था, ठीक है, और मोहम्मद अली ने इसको लिखा था। किसको? कॉमरेड को। मौलाना आज़ाद अल हिलाल और मोहम्मद अली कॉमरेड, ये ध्यान रखना अगर कभी पूछ ले ये किसने लिखा तो ये चीज़ आपको बताना चाहिए, ठीक है। अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म्स और उसके बाद आते हैं इमरजेंस ऑफ गांधी पे। अब ये जो जॉइंट डिमांड रखी 1916 में, उन डिमांड को अब ब्रिटिशर्स ने उन डिमांड को, उनमें से कुछ डिमांड को माना और हमें पता कैसे चला, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया 1919 का। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया 1919, 1919 में, जिसको कि मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है। कारण क्या है? कारण ये है कि मॉन्टेग्यू उस समय सेक्रेटरी था और चेल्म्सफोर्ड जो है वो वॉइसरॉय था, तो इसको हम इस नाम से जानते हैं। इसमें क्या क्या प्रोविजंस थे? इसमें ये प्रोविजन था, सबसे पहले तो जो सेपरेट इलेक्टोरेट थे, सेपरेट इलेक्टोरेट जिसकी अभी मैं चर्चा कर रहा था, 1909 का जो एक्ट आया था मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, उसमें सबसे पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट पृथक निर्वाचन को इंट्रोड्यूस किया गया। किसको दिया गया? मुस्लिम्स को। उन सेपरेट इलेक्टोरेट को अब और एक्सटेंड किया गया और विस्तार विस्तारित किया गया। किसको किसको दिया गया? एंग्लो इंडियंस को दिया गया, क्रिश्चियंस को दिया गया, विमेन को दिया गया, इन सबको भी अब दे दिया गया सेपरेट इलेक्टोरेट। ठीक है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना कि ये इंपॉर्टेंट है जो अब यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ, ये आप मत भूलिएगा। ये आपको जो नहीं भूलना वो ये है कि it introduced it introduced dyarchy in provinces. Dyarchy क्या होती है? डायरकी का मतलब होता है द्वैध शासन, ठीक है, द्वैध द्वैध शासन इसको हिंदी में बोलते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जैसे हम लोगों ने पॉलिटी में सेवेंथ शेड्यूल पढ़ा था, उसमें सेवेंथ शेड्यूल में क्या था? यूनियन लिस्ट थी, स्टेट लिस्ट थी और कॉन्करेंट लिस्ट थी। तो इसने क्या किया कि इसने सेंट, सेंट्रल सब्जेक्ट और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को अलग अलग कर दिया, सेंट्रल सब्जेक्ट और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को। और जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट थे, जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट थे उनको भी फर्दर दो कैटेगरी में बांट दिया, रिजर्व्ड और ट्रांसफर्ड में। रिजर्व्ड में इंपॉर्टेंट मैटर्स रखे और ट्रांसफर्ड में कम इंपॉर्टेंट मैटर्स रखे। तो एक तरह से हम देखें तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को जो दो भागों में फिर से जो बांटा है, this is called as dyarchy, जिसको कि प्रोविंसेस में लाया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। अभी इसको बहुत इंपॉर्टेंट से ध्यान से सुनिएगा बिकॉज 1935 में हम देखेंगे ये अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अगर आप ये समझिए तो वो वाला भी समझ जाएंगे, ठीक है। इंट्रोड्यूस डायरकी इन प्रोविंसेस, और इसने इंट्रोड्यूस किया bicameralism in centre, bicameralism in centre. बस तीन चीज़ें आपने याद रखनी है, ठीक है। दो तो ये भूल ही नहीं सकते, dyarchy in provinces, bicameralism at centre और सेपरेट इलेक्टोरेट को एक्सटेंड किया, जो पहले मुस्लिम्स के लिए तो उसको एंग्लो इंडियन क्रिश्चियंस, इन लोगों को भी दिया इसने। क्लियर है यहाँ तक सभी को? फिर हम इमरजेंस ऑफ गांधी चालू करें, बताइए जल्दी से, किसी को कोई डाउट है यहाँ तक? वो डायरकी, वो एक तरह से हम डुअल गवर्नमेंट बोल सकते हैं, जो मैंने आपको बताया था कि जो इलाहाबाद में डुअल गवर्नमेंट स्टार्ट हुआ था ना, जो क्लाइव लेके आया था और उसको हटाया था वॉरेन हेस्टिंग ने, क्लाइव लेके आया था और उसको वॉरेन हेस्टिंग ने हटाया था। हम्म ठीक है, रुकिएगा जरा पाँच सेकेंड, पाँच से दस सेकेंड बस रुकिएगा, ठीक है।
उम्मीद करता हूँ अभी वॉइस आ रही होगी। हम्म। पाँच सेकंड मतलब पाँच मिनट, अच्छा चले, तो अभी वॉइस आ रही है ना। एमरजेंस ऑफ गांधी स्टार्ट करते हैं। गांधी जी ने क्या साउथ अफ्रीका में जो एक्टिविटीज़ करी पहले उनको देखते हैं, ठीक है। तो गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में ये एक्टिविटी करी, तो इसकी सबसे पहले उन्होंने नेटल इंडिया कांग्रेस की स्थापना करी, ठीक है। नेटल इंडियन कांग्रेस को उन्होंने सेटअप किया गांधी जी ने साउथ अफ्रीका को इन द ईयर 1894। इन्होंने एक फीनिक्स फार्म स्टैब्लिश किया, फीनिक्स फार्म, और इन्होंने एक टॉल्स्टॉय फार्म भी स्थापित किया। कहाँ पे? ये सारी चीज़ें उन्होंने इन्होंने साउथ अफ्रीका में करी। This in the year 1904, this in the year 1910। और इन्होंने एक पत्रिका भी स्टार्ट करी इन साउथ अफ्रीका जिसका नाम था इंडियन ओपिनियन। क्लियर? बस इतनी चीज़ हमें याद रखनी है इनके रिगार्डिंग साउथ अफ्रीका में। और भी इन्होंने काम किया था, जैसे मैरिज सर्टिफिकेट के खिलाफ कुछ काम किया था, लेकिन वो सारी चीज़ें हमें पढ़ने की जरूरत नहीं, उससे क्वेश्चन पूछता नहीं है, ठीक है। अब आते हैं गांधी इन इंडिया। तो गांधी जी नाइन्थ जनवरी 1915 को वापस आते हैं भारत में, वापस आते हैं इंडिया में, जिसको कि हम प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। जब ये इंडिया आते हैं तो ये डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होना चाहते हैं किसमें, जो इंडिया में पॉलिटिकल सिनेरियो चल रहा है उसमें, क्योंकि पहले उसका वो जायजा लेना चाहते हैं। यही इनके गोपाल कृष्ण गोखले जो इनके पॉलिटिकल गुरु थे, उन्होंने इनको रिकमेंड किया, जिसके तहत इन्होंने पहले तो इंडिया को समझा पहले, उसके बाद इन्होंने बैक टू बैक तीन मूवमेंट किए। चंपारण में चंपारण सत्याग्रह किया 1917 में, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक करी 1918 में, और खेड़ा सत्याग्रह किया 1918 में। ये चीज़ थी क्या, मतलब किसके रिगार्डिंग थे चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद और खेड़ा?
तो सबसे पहले जो चंपारण जगह है वो बिहार में पड़ती है और यहाँ पे राजकुमार शुक्ला जी जो हैं उन्होंने इनको इनवाइट किया। Rajkumar Shukla ji invited Gandhi ji in the Champaran Bihar. क्यों इनवाइट किया? कि आइए और हमारी प्रॉब्लम्स के लिए लड़िए। प्रॉब्लम था क्या? प्रॉब्लम था तिनकठिया सिस्टम। तिनकठिया सिस्टम क्या था? तिनकठिया सिस्टम वॉज कि पेशेंट्स को फोर्स किया जा रहा था कि तीन कठिया यानी three by twenty part of land में आपको इंडिगो का कल्टीवेशन करना है, यानी जबरन खेती करवाई जा रही थी indigo cultivation three by twenty part of land में। रीज़न इसका ये था बिकॉज उस समय तक जर्मन सिंथेटिक डाई मार्केट में आ चुकी थी जिसका प्राइस काफ़ी कम था, इस वजह से इन लोगों को मार्केट में कम्पीट करने के लिए ये सारा कुछ काम कर रहे थे। ठीक, तो ये आपको पता होना चाहिए किसके विरोध में था, को किसने इन्वाइट किया गांधी जी को, कब हुआ। और ये गांधी जी का पहला सीडीएम बोल सकते हैं हम लोग, पहला civil disobedience movement. Civil disobedience movement सविनय अवज्ञा आंदोलन हम 1930 में पढ़ेंगे, लेकिन उसका एक तरह से हम बोल सकते हैं जो झलक है वो इसमें हमें देखने को मिलती है गांधी जी की। अहमदाबाद में स्ट्राइक 1918 में होता है, ये किसके विरुद्ध होता है? ये था आपका प्लेग बोनस। जो प्लेग बोनस था वो मिलना था, ठीक है, इन लोगों को प्लेग बोनस वो नहीं दिया गया। साथ ही साथ वेज हाइक की डिमांड कर रहे थे, वो भी ये लोग डिमांड कर रहे थे, जो मिल में वर्कर्स काम कर रहे थे वो बोल रहे थे फिफ्टी परसेंट वेज में हाइक्स करो बिकॉज हमारी हालत काफ़ी ख़राब हो गई इस प्लेग की वजह से, ठीक है। और वो सारा कुछ कर नहीं रहे थे, प्लेग बोनस तक नहीं दे रहे थे कौन, ब्रिटिशर्स, ठीक है, इसके विरुद्ध में था। और यहाँ पे अगर पूछ ले किसने इन्वाइट किया तो अनुसुईया साराभाई, जो कि एक अनुसुईया साराभाई जो कि एक मिल ओनर की ही सिस्टर थी, उन्होंने यहाँ पे गांधी जी को इनवाइट किया। खेड़ा सत्याग्रह, और ये ये जो है आपका, इसमें गांधी जी के पहले हम बोल सकते हैं हंगर स्ट्राइक देखने को मिलती, फर्स्ट हंगर स्ट्राइक। खेड़ा सत्याग्रह की बात करें, it was regarding the payment of taxes, payment of taxes, क्योंकि फसल बिल्कुल बर्बाद हो चुकी थी उस पर्टिकुलर साल में उन्नीस सौ अठारह में, क्योंकि काफ़ी ड्रॉट पड़ा था, सूखा पड़ा था, ठीक है। तो गवर्नमेंट को कायदे से टैक्स वैक्स नहीं लेना चाहिए था, लेकिन गवर्नमेंट ने टैक्स में कोई छूट नहीं दी और उसी के विरुद्ध में ये था सारी चीज़ें। तो Kheda Satyagraha was regarding the payment of taxes, ये पता होना चाहिए इन द ईयर 1918। और इसमें किसी ने गांधी जी को इन्वाइट नहीं किया, गांधी जी खुद अपने अपने तरफ से गए थे, ठीक है। और ये आपका इसमें गांधी जी के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट यानी असहयोग कि भाई ब्रिटिशर्स के साथ आपको कॉपरेट नहीं करना है, उसकी झलक यहाँ पे देखने को मिलती है खेड़ा सत्याग्रह में। Now coming on to the non cooperation movement and Khilafat. अब इसके बारे में पढ़ेंगे, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और खिलाफत के बारे में, ठीक। स्टार्ट करते हैं रॉलेट एक्ट से। ये सब की हर चीज़ की मेन जड़ था रॉलेट एक्ट। ये एक्ट था क्या? तो ये एक्ट था anarchical and revolutionaries crimes act. Anarchical and रेवोल्यूशनरीज क्राइम्स एक्ट। ये एक्ट आया था 1919 में, क्योंकि इस एक्ट में सिडनी रॉलेट नाम के एक बंदे ने सारी अपनी एडवाइसेस दी थी जिनको इसमें एक्वायर किया गया, इस-, इसलिए इस एक्ट को रॉलेट एक्ट के नाम से जाना जाता है। इट वॉज दी, हम बोल सकते हैं, permanent replacement of defence of India act of 1915, जो अभी मैंने आपको बताया था कि गदराइट्स को सेपरेट करने, अ, उनको सप्रेस करने के लिए जो ये पास किया गया था एक्ट, वो टेम्प्रेरी एक्ट था। इसको परमानेंट एक्ट से इन्होंने रिप्लेस करने का सोचा और इस एक्ट का नाम ये था। रॉ-, रॉलेट एक्ट क्यों बोलते हैं आप समझ गए। इसमें था ये कि सीधे 2 साल के लिए जेल में डाला जाएगा बिना आपकी अपील, बिना वकील, बिना दलील के, अगर कोई भी एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट फैलाता हुआ मिल गया या फिर कुछ भी एंटी ब्रिटिश एक्टिविटी करता हुआ पाया गया। सिर्फ अगर मेयर सस्पेशन भी हुआ तो भी 2 साल के लिए जेल, बिना किसी अपील, वकील, दलील के। ठीक है, ये था रॉलेट एक्ट। सबने इसका विरोध किया। गांधी जी ने इसको काला कानून, ब्लैक एक्ट बोला। जितने हमारे सब थे, जैसे कि मोहम्मद अली जिन्ना हो गए, मदन मोहन मालवीय हो गए, मजहरुल हक हो गए, इन सब लोगों ने रिज़ाइन कर दिया। लेकिन क्योंकि माइनॉरिटी में थे वो लोग काउंसिल्स में, इस वजह से उनका रेजिग्नेशन उतना कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं हुआ। ठीक है, इस रॉलेट एक्ट के खिलाफ रॉलेट सत्याग्रह गांधी जी ने स्टार्ट किया, रॉलेट सत्याग्रह। अब जो मैंने आपको इंडियन होम रूल लीग बताई थी, अ, ये 1916 में जो फॉर्म हुई थी, उसी को गांधी जी ने इस पर्टिकुलर उसके जो उसमें एक तरह से उसका नाम चेंज करके सत्याग्रह सभा रखा और उसको यूज़ किया यहाँ पे रॉलेट सत्याग्रह में उन्होंने। ठीक है, जलियांवाला बाग मैसेकर, ये एक्चुअल में रॉलेट एक्ट की वजह से ही हुआ। कैसे? रॉलेट सत्याग्रह, रॉलेट एंटी, ये इसके रिगार्डिंग प्रोटेस्ट हो रहे थे रॉलेट एक्ट के खिलाफ। उसी प्रोटेस्ट में दो लोगों की अरेस्ट हुई, सैफुद्दीन किचलू, ठीक है, सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, इन दोनों लोगों की होती है अरेस्ट। ये अरेस्ट के प्रोटेस्ट में प्लस कुछ लीडर्स ने और प्रोटेस्ट बुलाया कि भाई हमें प्रोटेस्ट करना है, और प्लस क्योंकि थर्टीन्थ अप्रैल को बैसाखी का दिन था, ठीक है, थर्टीन्थ अप्रैल 1919 को it was the day of Baisakhi कि लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए। मेन कारण था बैसाखी का दिन था इसलिए इकट्ठा हुए, लेकिन कुछ लोग उसके लिए भी क्योंकि लीडर्स ने बुलाया था कि आपको यहाँ पे इकट्ठा होना है रिगार्डिंग दी रॉलेट एक्ट, तो इसलिए भी इकट्ठा थे। और उन लोगों को ये नहीं पता था कि इस तरह की जो गैदरिंग है वो प्रोहिबिटेड है अकॉर्डिंग टू जो करंट लॉ ब्रिटिशर्स ने बना रखा है। माइकल डायर, ठीक है, ध्यान रखना यहाँ पे माइकल डायर नहीं, sorry, general R E M Dyer, इसका नाम था जनरल आर ई एम डायर। इसने जो ओनली एग्जिट पॉइंट था उसको बंद करके लोगों पे गोलियों के आदेश दे दिए कि इन पे पूरी मतलब ओपन फायरिंग कर दो, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ हुई। एग्जैक्ट नंबर किसी के पास नहीं है, ठीक है। कांग्रेस ने बोला कि अराउंड 1000 लोगों की डेथ हुई, इसने बोला ब्रिटिशर्स ने कि नहीं सिर्फ तीन सौ उन्यासी लोगों की डेथ हुई, 379, ठीक है। फिर भी 379 भी लीजिए तो कितना बड़ा नंबर, आप खुद ही सोचिए, उनकी डेथ ऑन द स्पॉट तुरंत हो जाना।
ठीक है। तो इसने ये निर्देश दिए थे जनरल आर ई एम डायर ने लोगों निहत्थे लोगों पे गोली चलाने के, जिसकी वजह से इतने लोगों की डेथ हुई। उस समय भगत सिंह जी की एज मात्र ग्यारह साल की थी और ये वो इस इवेंट ने उन पर काफ़ी बड़ा एक इम्पैक्ट डाला। इसके आफ्टर मैथ देखते हैं क्या आफ्टर मैथ थे, इसके बाद क्या हुआ। इसके बाद ये हुआ कि जो हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी थे उन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि दे दी, ठीक है, जो नाइटहुड है उन्होंने रिनाउंस कर दिया, त्याग दिया टैगोर जी ने। और जो हमारे महात्मा गांधी जी थे, ठीक है, महात्मा गांधी थे, उन्होंने जो कैसरे हिंद की उपाधि थी, ठीक है, कैसरे हिंद की उपाधि उनको मिली थी साउथ अफ्रीका में बोर वॉर्स के टाइम पे। बोर वॉर्स में उन्होंने सपोर्ट किया होगा ब्रिटिशर्स का, उस टाइम पे इनको मिली थी, ये उन्होंने वापस कर दिया टाइटल, ठीक है। और ये काफ़ी बड़ा आप एक तरह से बोल सकते हैं कि एक इंपॉर्टेंट रीज़न था कि क्यों अभी जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट होगा वो स्टार्ट होता है, ठीक है, जलियांवाला बाग मैसेकर। इस आर ई एम डायर को तो नहीं, लेकिन माइकल डायर को मारते हैं, माइकल ओ डायर को मारते हैं कौन? उधम सिंह जी हमारे, ठीक है, उधम सिंह इसकी हत्या करके आते हैं। और किस नाम से? राम मोहम्मद सिंह आज़ाद, ठीक है, राम मोहम्मद सिंह आज़ाद नाम रख के जाते हैं। ये बात यह आती है कि आर ई एम डायर ने मारा था, आर ई एम डायर ने गोलियां वहाँ पे चलवाई थी, तो माइकल डायर को क्यों मारा? कंफ्यूजन हो गया क्या डायर डायर में? नहीं, कंफ्यूजन नहीं हुआ। इस डायर के जो हरकतें थी उसको इस डायर ने बहुत ही सराहना की, प्रेज किया उनको, इस वजह से इसको मार किया है। इसके आफ्टरमैथ में यह भी ध्यान रखना कि एक हंटर कमेटी बनी थी। ये जो हंटर कमेटी है इसका गठन होता है किस लिए? ताकि इस जलियांवाला बाग मैसेकर पे देखा जा सके कि इसमें क्या, कौन गिल्टी है। तो इसमें गिल्टी पाया तो, और इसमें सिर्फ इसमें तीन इंडियंस भी थे, ध्यान रखना इसमें तीन इंडियंस थे। तो इसने जो डायर के जो एक्शंस थे उनको कंडोन किया, कंडेम किया, बट उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, क्योंकि उससे पहले ही ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इंडेमनिटी एक्ट करके एक एक्ट पास करवा लिया अपने सोल्जर्स को बचाने के लिए, इंडेमनिटी एक्ट, ठीक है। तो इसको कोई सजा वजा कुछ नहीं हुई, बस एक्शंस कंडोन हो गए थे कि हाँ ठीक है, इसने जो किया वो गलत किया। ये चीज़ आपको बतानी चाहिए हंटर कमेटी। बाकी इंडिया ने या फिर कांग्रेस ने अपनी खुद की एक कमेटी बिठाई थी, लेकिन उसके कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट है नहीं आपके लिए याद करने के लिए, ठीक है। अब आते हैं गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट क्या है। हुआ क्या कि <laughs> अरूर सिंह, ठीक है, अरूर सिंह उस समय महंत थे। अरूर सिंह कहाँ पे? गुरुद्वारा में, जो गोल्डन टेम्पल था। इन्होंने डायर को संत की उपाधि दे दी, समझ रहे हैं आप? इन्होंने संत की उपाधि दे दी किसको? ये जो डायर था उसको। और ये चीज़ जो है लोगों को बहुत ख़राब लगी, ठीक है। तो वो समझ गए कि जो गुरुद्वारा है वहाँ पे करप्शन बढ़ रहा है, ठीक है, और इसीलिए गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्ट होता है। जो महंत्स हैं, जो करप्ट महंत्स हैं, उनके खिलाफ कि इन महंत्स को हटाना है यहाँ से और गुरुद्वारा में रिफॉर्म लेके आना है, ठीक है। अब आते हैं द खिलाफत इशू क्या है। 1919 में 1919 आते आते तक आपको पता है कि second, sorry first world war खत्म हो चुका था। 1914 में स्टार्ट होता है, 1918 में ख़त्म होता है। जो टर्की था वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ था। टर्की ये जर्मनी और ऑस्ट्रिया के साथ मिला हुआ था, जो कि ब्रिटेन के विरोध थे, विरोध में थे। तो जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जीत गया ब्रिटेन, तो उसके बाद क्या किया ब्रिटेन ने, टर्की में जो खलीफा होता था, जो इस्लाम धर्म का जो सुल्तान होता था खलीफा, उसको इन्होंने रिप्लेस कर दिया, इसको गद्दी से हटा दिया, टर्की को डिसमेंबर कर दिया। और इस बात को लेकर हर जगह ऑल ओवर द वर्ल्ड के जो मुस्लिम्स थे वो खफा थे, इंक्लूडिंग इंडियन इंडिया ऑल्सो। इसलिए इन्होंने खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया जो इंडिया में मुस्लिम्स थे। मेन इसमें लीडर्स थे अली ब्रदर्स, अली ब्रदर्स, मौलाना अली और शौकत अली, ठीक है, मौलाना अली और शौकत अली, ये लीडर्स थे इस पर्टिकुलर खिलाफत मूवमेंट के, अली ब्रदर्स। उन्होंने लीड किया। उसमें और भी थे जैसे हसरत मोहानी, अजमल खान, ये लोग भी थे, ठीक है। तो ये इन्होंने लीड किया और बाकी इनको ही पता था कि हम इतने जोर या फिर इतने मास मूवमेंट इसको नहीं बना पाएंगे जब हमें तक हमें कांग्रेस का सपोर्ट नहीं मिलेगा। गांधी जी ने इन खिलाफत की जो मुस्लिम्स की मीटिंग्स थी इसको एड्रेस किया। वो चाहते थे कि कांग्रेस सपोर्ट करे खिलाफत इशू को, लेकिन कांग्रेस अभी नहीं चाहती थी कि सपोर्ट करो। बट धीरे धीरे गांधी जी ने मना लिया कि खिलाफत, क्योंकि कांग्रेस का ये मानना था जैसे मदन मोहन मालवीय जी लोगों का कि या फिर बाल गंगाधर तिलक है कि हमें इस पर इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। जो खिलाफत इशू है ये एक थोड़ा सा सेकुलर या फिर पर्टिकुलर एक रिलीजन से रिलेटेड इशू है, तो उसमें हमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। बट गांधी जी ने फाइनली मना लिया और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट फिर लॉन्च होता है 1920 में, असहयोग आंदोलन 1920 में ये लॉन्च होता है। सबसे पहले तो कैलकाटा जो सेशन हुआ था कांग्रेस का, और उसको एंडोर्स किया जाता है जो नागपुर का सेशन होता है कांग्रेस का, वहाँ पे इस जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है, असहयोग आंदोलन, इसको एंडोर्स किया जाता है, इसको फाइनली लॉन्च किया जाता है। और यहाँ पे एक कांग्रेस वर्किंग कमेटी का भी गठन होता है, 15 मेंबर की जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी है उसका गठन किया जाता है कि अब से जो भी कांग्रेस के जो मेजर डिसीजंस है वो इस ये कांग्रेस वर्किंग कमेटी लेगी। नागपुर सेशन में कांग्रेस ने बोला कि अब हम एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रगल करेंगे। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रगल का मतलब होता है कि हम थोड़ा सा, ऐसा नहीं कि सब प्यार प्यार से ऐसे बस बोलते रहेंगे, थोड़ा सा उसके बियॉन्ड भी जाएंगे। लेकिन इस ये बात कुछ लोगों को सही नहीं लगी, जैसे मोहम्मद अली जिन्ना हो गए, आपके सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो गए, तो इन लोगों ने कांग्रेस से इस टाइम पे नागपुर सेशन के बाद रिज़ाइन कर दिया और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने अपनी अलग से पार्टी बना ली, इंडियन नेशनल लिबरेशन फेडरेशन, ठीक है। नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट, अगर आ जाता है इसलिए मैंने आपको बताया कि Indian National Liberation Federation party किसने बनाई, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने।
तो अब यहाँ पे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च होता है। अब इसमें होता क्या है कि इसमें बॉयकॉट करना है हर चीज़ का, बॉयकॉट करना है काउंसिल्स का, फॉरेन प्रोडक्ट्स का, नेशनल स्कूल्स का, सॉरी जो बाकी जो ब्रिटिशर्स ने जो स्कूल कॉलेज सेटअप कर रखे हैं उनका, सारी चीज़ें बॉयकॉट करनी है। ये यहाँ पे मेन था, यानी और गवर्नमेंट से कॉपरेट नहीं करना है। ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है कई जगहों में स्प्रेड हुआ, जैसे कि छोटे छोटे जगहों में, जैसे अवध में अवध किसान सभा के रूप, अवध किसान मूवमेंट के रूप में स्प्रेड हुआ ये, ठीक। एका मूवमेंट यूपी में चालू हुआ 1921 में, एका मूवमेंट 1921 के टाइम पे ही, ठीक है, कहाँ पे, यूपी में। मोपिला रिवोल्ट, ठीक है, मपीला या फिर मोपिला रिवोल्ट इसको बोलते हैं, या फिर मालाबार रिवोल्ट के नाम से भी जानते हैं, या फिर इसको मालाबार अपराइजिंग के नाम से भी जानते हैं। ये भी आपकी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के टाइम पे हुई। कहाँ पे? ये जो आप मालाबार रीजन देखते हो ना केरल में, ये यहाँ पे हुआ। ये ये धीरे धीरे हिंदू वर्सेस मुस्लिम बनता गया, जबकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का थीम यही था हिंदू और मुस्लिम में यूनिटी। और ये हिंदू मुस्लिम में यूनिटी क्यों थी? क्योंकि जो मुस्लिम्स ने सपोर्ट नहीं किया था पार्टीशन कैंपेन, वो अभी सपोर्ट इसलिए कर रहे थे बिकॉज वो खिलाफत इशू को सही करना चाहते थे, तो इस वजह से वो सपोर्ट में थे। और यहाँ पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है इस पर्टिकुलर मूवमेंट में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में। ये यूनिटी मालाबार जो रिवोल्ट हो रहा था यहाँ पे, यहाँ पे उतनी ज़्यादा धीरे धीरे वो एंटी मतलब हिंदू वर्सेस मुस्लिम होता गया। रीज़न इसका ये है कि बिकॉज यहाँ पे जो ज़मींदार थे वो थे हिंदूस और जो पेशेंट्स थे वो थे मुस्लिम। तो ज़मीं मुस्लिम्स का ये बोलना था कि जो हमारे ज़मींदार हैं वो ऑपरेसिव हो रहे हैं हम पे, तो उनके खिलाफ हम ये एक मूवमेंट कर रहे हैं। इसी वजह से पहले तो कांग्रेस का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिला, लेकिन उसके बाद कांग्रेस ने यहाँ से सपोर्ट विथड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो स्प्रेड कैसे कैसे हुआ मूवमेंट को ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कहाँ कहाँ पे हुआ, ठीक है। अब इसके बाद आता है एक इंसिडेंट, और हाँ यहाँ पे रिमूवल ऑफ महंस भी ऐड कर लीजिएगा, जो रिमूवल ऑफ महंस, जो करप्ट महंस है जिसको हम गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट के नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे जो करप्ट महंस थे उनको भी रिमूव यहाँ से किया गया। अब आते हैं चौरी चौरा इंसिडेंट्स पे। चौरी चौरा हत्याकांड ये क्या था? तो चौरी चौरा इंसिडेंट जो है ये 1922 में हुआ। चौरी चौरा जो गांव है गोरखपुर में एक पड़ता है, गोरखपुर यूपी में, गोरखपुर उत्तर प्रदेश में चौरी चौरा एक विलेज है जहाँ पे पुलिस थाने में जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, जब ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट असहयोग आंदोलन चल रहा था आपका, ठीक है, तब लोग काफ़ी लोग इसमें प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है। प्रोटेस्ट के टाइम पे ही एक पुलिस थाने में, पुलिस स्टेशन में आग लगा दी गई और उस पुलिस स्टेशन में जितने भी थे पुलिस वाले, जो वो बाहर जैसे निकले तो उनको फिर से वहीं पे अंदर आग में झोंक दिया गया और उन सभी की तकरीबन बोला जाता है कि 22 पुलिसमैन की वहाँ पे इंस्टेंट डेथ हो गई। इसकी वजह से गांधी जी ने इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को विथड्रॉ कर लिया। Gandhi ji withdrew non cooperation movement NCM।
कारण क्या था कि गांधी जी पूरी तरह से इसको नॉन वायलेंस नॉन वायलेंट रखना चाहते थे। उनका मेन ये कहना था कि अभी भी लोग नॉन वायलेंस, अहिंसा का सही मतलब नहीं समझे हैं। इस वजह से गांधी जी ने बोला कि खुद को मतलब इन्होंने ब्रिटिशर्स के हलावे हवाले कर दिया और इनको हो गई जेल, ठीक है, इनको यहाँ पे हो जाती है जेल कर दिया जाता है और गांधी जी इस मूवमेंट को वापस ले लेते हैं चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद। और इसके बाद अब चीज़ें कुछ चेंज होती हैं। जेल चले गांधी जी, अब होगा क्या? अब होगा ये कि एमरजेंस ऑफ स्वराजिस्ट होगा, एक पॉलिटिकल वैक्यूम क्रिएट हो गया गांधी जी के जाने से कि अब करें तो करें क्या, बिकॉज यहाँ पे जैसे मोतीलाल नेहरू हो गया, जवाहरलाल नेहरू हो गया, बोस जी हो गए, वो खिलाफ थे किसके, ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट विथड्रॉ किया गया था उसके खिलाफ थे। वो चाहते थे कि ये कंटिन्यू रहे, बिकॉज उनका ये मानना था कि ये कंटिन्यू रहेगा तो हमें इंडिपेंडेंस मिल जाती है। और काफ़ी लोगों को ये मानना है कि अगर गांधी जी उस समय इसको विथड्रॉ ना करते नॉन नॉन वायलेंस का हवाला देते हुए तो शायद हमें पहले ही मिल जाती। बट गांधी जी का ये मानना था कि फिर हम जो एक्चुअल मतलब है वो ना समझ पाते नॉन वायलेंस का, ठीक है। तो हुआ ये कि पॉलिटिकल वैक्यूम क्रिएट हो गया। कुछ लोगों ने बोला, एक पर्टिकुलर सेक्शन ने बोला कि हम जो बॉयकॉट है उसको कंटिन्यू करते हैं। उन्होंने बोला कि बॉयकॉट को हम कंटिन्यू करते हैं और जो हम कंस्ट्रक्टिव वर्क है उसको कंटिन्यू रखते हैं। जो कंस्ट्रक्टिव वर्क हम कर रहे थे, what is this constructive work, कि मतलब national schools and colleges setup करना, बॉयकॉट को कंटिन्यू रखना, ठीक है, इंडियन चीज़ों को ही प्रेफर करना, वो कंटिन्यू रखते हैं जो गांधी जी हमें कह के गए थे। इनको बोला गया नो चेंजर्स, कि ये कोई चेंज नहीं करना चाहते हैं अभी, जैसा चल रहा था वैसे चलने देते हैं। बाकी जो लोग बॉयकॉट को एंड करना चाहते थे और काउंसिल्स में जाके काउंसिल्स एंड और मेंड, एंड और मेंड दी काउंसिल्स का सपना संजोए बैठे थे कि या तो हम काउंसिल्स का बॉयकॉट ख़त्म करते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, काउंसिल के अंदर जाते हैं, अपनी आवाज़ रखते हैं, नहीं आवाज़ वो उठाएंगे तो एंड मतलब काउंसिल्स को ख़त्म करेंगे या फिर उनको चेंज करेंगे, मेंड करेंगे। ऐसों को बोला गया प्रो चेंजर्स। इन प्रो चेंजर्स ने अपनी एक पार्टी बना ली जिसको बोलते हैं स्वराज पार्टी या फिर Khilafat Swaraj party. Khilafat Swaraj party in the year 1923, 1923 में किसने बनाई है? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, ठीक है, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, और इसमें अज, अजमल खान भी इन्वॉल्व थे, ठीक है, अजमल खान भी थे इसमें। यहाँ तक आपको क्लियर हुआ कि क्यों स्वराज पार्टी बनी, कैसे बनी, ठीक है। तो प्रो चेंजर्स क्या कर रहे थे? काउंसिल्स में जाके अपनी आवाज़ रख रहे थे, ठीक है, और जो नो चेंजर्स थे वो सिर्फ कंस्ट्रक्टिव वर्क पे पूरी तरह से फोकस कर रहे थे। ये था स्वराजिस्ट्स। अभी आते हैं डिवीजन अमंग स्वराजिस्ट। स्वराजिस्ट भी दो लाइंस में डिवाइड हो गए, एक रेस्पॉन्सिविस्ट्स और दूसरे नॉन रेस्पॉन्सिविस्ट्स।
यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे वो इसमें भी स्वराजिस्ट को भी डिवाइड करने में, ठीक है, रिस्पॉन्सिविस्ट सफल रहे। ये रिस्पॉन्सिविस्ट वो थे कि इनका ये मानना था जो ब्रिटिशर हमें बोल रहे हैं उसके साथ हमें कोऑपरेट करना चाहिए। नॉन रिस्पॉन्सिविस्ट थे वो ये बोल रहे थे हमें कोऑपरेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस स्वराजिस्ट में भी डिवीजन हो गया। कंस्ट्रक्टिव वर्क कर ही रहे थे, no changers. Gandhi ji initially opposed थे स्वराजिस्ट के। अब गांधी जी को तो पता ही चल रहा होगा ना जेल में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो Gandhi ji was initially opposed to Swarajist, but हुआ क्या 1924 आते आते तक, ठीक है, in the Belgaum session of Congress, आपको पता है 1924 का जो बेलगाम सेशन हुआ था कांग्रेस का, it was the only session presided by the Gandhi ji. तो गांधी जी को हेल्थ रीजन से जेल से छोड़ दिया था हेल्थ रीजन की वजह से, और गांधी जी फिर उसको लीड करते हैं कांग्रेस का जो सेशन होता है बेलगांव में उसको, और वहाँ पे वो स्वराजिस्ट को के लिए पूरा सपोर्ट भी दिखाते हैं। बट धीरे धीरे होता क्या है कि 1929 में भी हम देखेंगे लाहौर का सेशन होगा, पूर्ण स्वराज गोल डिक्लेयर कर दिया जाएगा, उसके बाद स्वराजिस्ट पार्टी एक तरह से खत्म हो जाती है। और ये ध्यान रखना जो स्वराजिस्ट पार्टी है ये विद इन दी कांग्रेस काम कर रही थी, आउटसाइड दी कांग्रेस नहीं थी, ठीक है। It worked within the Congress, within the Congress इसने काम किया। और इसका जो गठन है वो कब हुआ, कौन से सेशन हुआ, गया सेशन ऑफ कांग्रेस, ठीक है। जो गया सेशन था कांग्रेस का वहाँ पे ये ये खिलाफत स्वराज पार्टी बनी। अब आते हैं फॉर्मेशन ऑफ सीपीआई देख लेते हैं, मतलब पूरा सारी चीज़ें हमारी क्रोनोलॉजिकली चल रही हैं। तो 1900, जैसे हमने देखा 19 में क्या हुआ, खिलाफत, मतलब सबसे पहले तो रॉलेट आया, उसके बाद 1919 में आपका जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ, फिर 1919 में खिलाफत, 1920 में नॉन कॉपरेशन, 1922 में चौरी चौरा, 1923 में स्वराज पार्टी, 1924 में अभी हम देखेंगे आगे होगा आई थिंक, हम्म, आगे होगा, लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं कि कुछ जो पार्टीज़ बनी। सीपीआई 1920 में बनी ताशकंद उज़्बेकिस्तान में, ठीक है, ताशकंद उज़्बेकिस्तान में पार्टी बनती है, और फाइनली फॉर्मलाइज होती है 1925 में, कहाँ पे, कानपुर में ये फॉर्मलाइज होती है, ध्यान रखना। Formation of AITUC that is All India Trade Union Congress इसका नाम है, और ये बनती है 1920 में। लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय, दीवान चमन लाल, दीवान चमन लाल, नारायण मल्हर जोशी, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, नारायण मल्हर जोशी, ठीक है। लाला लाजपत राय इस ए I T U C के पहले प्रेसिडेंट थे। जिस तरह जो स्वराज पार्टी बनी थी उसमें सी आर दास पहले प्रेसिडेंट थे और मोतीलाल नेहरू सेक्रेटरी थे पहले, ठीक है, और जोसेफ बाप्तिस्ता भी थे इसमें, ठीक है, बट उतना इंपॉर्टेंट नाम नहीं, बस देख लीजिए कि वो भी थे, ठीक है। फिर कानपुर बॉल्शेविक कॉन्स्पिरेसी केस होता है 1924 में, not that much important. इसमें आपके जैसे कौन थे, शौकत उस्मानी, शौकत उस्मानी, नलिनी गुप्ता, ये लोग इसमें इन्वॉल्व थे। Not that much important, बस पता होना चाहिए कब हुआ, 1924 में। फिर 1928 में एक मेरठ में भी कॉन्स्पिरेसी होती है, ठीक है। अब आते हैं कुछ कास्ट मूवमेंट जो इस समय चल रहे थे। Self respect movement in the year 1924 by E V Ramaswamy Naicker, ठीक है, ई वी रामा स्वामी, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ पे हम्म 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 एक सेकेंड, ठीक है, ई वी रामास्वामी नायकर 1924 में सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट चलाया। ई वी केरल वाले जो रीजन है वहाँ पे रामास्वामी नायकर, जिनको कि हम लोग पेरियार के नाम से जानते हैं। जस्टिस पार्टी बनती है 1925 में और महद सत्याग्रह होता है 1927 में, 1927 में। कौन लीड करता है इसको? हमारे बाबा साहब अंबेडकर जी, यानी कि भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है। महाद सत्याग्रह 1927, ये सारे कास्ट मूवमेंट थे। ये दोनों साउथ इंडिया में थे, मेनली जस्टिस पार्टी तो साउथ इंडिया में था और महासत्याग्रह ये आपका अंबेडकर जी ने 1927 में इसको लीड किया था, ठीक है। अभी आते हैं कुछ नॉवेल्स जो लिखी गई थी इस टाइम पे। बंदी जीवन लिखी थी किसने? सचिन सान्याल ने, ठीक है, सचिन सान्याल। और पाथर डाबी लिखी थी शरद चंद्र चैटर्जी, ठीक है, शरद चंद्र चैटर्जी, ठीक। 1924 में एक पार्टी का गठन होता है जिसका नाम है home rule league association, home rule league बोल रहा हूँ, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, ठीक है, Hindustan Republican association, Republican association. और ये पार्टी बनती है इन द ईयर 1924, 1924 में। और इसके फाउंडर कौन कौन थे? राम प्रसाद बिस्मिल, ठीक है, राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद्र चैटर्जी एंड सचिन सान्याल, ठीक है, सचिन सान्याल, ये इसके main H R A that is आपका हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन था, उसके फाउंडर्स थे ये, ठीक है। ये जो 1924 में पार्टी बनती है एच आर ए, ये लीड करती है काकोरी इंसिडेंट को, जो कि एक तरह की ट्रेन रॉबरी थी, बट हमारी जो गवर्नमेंट उसको ट्रेन रॉबरी टर्म को यूज़ नहीं करती है, ठीक है। इंसिडेंट हम लोग बोलते हैं काकोरी इंसिडेंट 1925 में होता है, जहाँ पे एक ट्रेन जो आर्म्स एंड एम्यूनिशंस कैरी करके जा रही थी ब्रिटिशर्स के, उनको यहाँ पे प्लंडर किया गया था, एक तरह से हम बोल, बोल सकते हैं। फिर उसको हमने रोक के वो सारे आर्म्स एंड एम्यूनिशन को वो लिया था। एंड अगेन रिपीट, हमारी गवर्नमेंट ये सारे वर्ड यूज़ नहीं करती है रॉबरी जैसे, ठीक है, पहले यूज़ होते थे बट अभी यूपी गवर्नमेंट ने मना कर दिया, ठीक है। तो 1925 में काकोरी इंसिडेंट होता है और इसके बाद होता यह है कि काकोरी इंसिडेंट के बाद काफ़ी लोग इसमें से कुछ लोग को पकड़ लिया जाता है, फांसी में लटका दिया जाता है, कुछ लोग भाग जाते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल रोशन सिंह हो गए, ठीक है, रोशन सिंह हो गए, आपके राम प्रसाद बिस्मिल हो गए, ये सब इसमें लोग इन्वॉल्व थे। कुछ लोग इसमें से भाग निकले, कुछ लोगों को फांसी हो गई, और इसलिए ये पार्टी फाइनली बाद में 1928 में जाके इसका एक बोल सकते हैं मॉडिफाइड वर्जन बनता है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। वो था हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन 1924 से बनता है, 25 में काकोरी इंसिडेंट होता है, 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट और रिपब्लिकन एसोसिएशन बनती है ये पार्टी कानपुर में। कौन बनाता है? चंद्रशेखर आज़ाद जी, भगत सिंह, राजगुरु मेन थे चंद्रशेखर आज़ाद इसमें, ठीक है, भगत सिंह, राजगुरु ये भी इन्वॉल्व थे, ठीक है। और कहाँ बनती है? सॉरी कानपुर बोल रहा हूँ, कानपुर में तो वो आचार्य बनी थी, ये फिरोज शाह कोटला में, ठीक है। It was formed in the Firoz Shah Kotla Delhi में, फिरोज शाह कोटला दिल्ली में। जो आचार्य है वो बनती है आपकी कानपुर में। H R A was formed in the Kanpur. इस एच एस आर ए के जो लीडर्स थे या फिर जो इसमें मेंबर्स थे, उन्होंने सॉन्डर्स की हत्या करी, मतलब दो तीन इंपॉर्टेंट काम किए। एक तो सॉन्डर्स की हत्या करी 1928 में, क्यों करी अभी हम देखेंगे कि साइमन कमीशन एक कमीशन तो जो भारत में आया, ठीक है, उस एंटी साइमन कमीशन प्रोटेस्ट के दौरान पे लाला लाजपत राय जी की डेथ हो गई लाठी चार्ज की वजह से। और इस डेथ का बदला लेने के लिए भगत सिंह ने सोचा, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव थापर जी ने, कि हमें इस सॉन्डर्स इसकी हत्या करनी है, और उसका नाम था जेम्स स्कॉट, लेकिन गलती से मर गया सॉन्डर्स और एक इंडियन पुलिस कांस्टेबल भी। मारना चाहते थे जेम्स स्कॉट को, लेकिन गलती से डेथ हो गई जेम्स सॉन्डर्स की, ठीक। फिर बॉम्ब फेंकते हैं और इसी की वजह से, इसी घटना की वजह से आपको पता है कि 1931, 23 मार्च 1931, 1931 को इन तीनों लोगों को, यानी कि भगत सिंह, सुखदेव जी और सुखदेव थापर जी और राजगुरु जी को फांसी की सज़ा होती है, और इसीलिए हम थर्टी, ट्वेंटी थर्ड मार्च को मार्टायर्स डे यानी शहीद दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब फेंका गया था 1929 के टाइम पे। किसने फेंका था? भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने किस लिए फेंका था? किस लिए फेंका था? It wasn't to kill anyone, it was to just to make the deaf hear. बहरे हो गए इन अंग्रेजों को ताकि सुनाई पड़े। वो किसी को मारने के लिए वो बम उन्होंने नहीं फेंका था भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त जी ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं चिटगोंग आर्मरी रेड के बारे में। चिटगोंग एक जगह पड़ती है प्रेजेंट डे बांग्लादेश में। वहाँ पे सूर्य सेन जो कि एक स्कूल टीचर थे, हेड मास्टर थे, जिनको मास्टर दा के नाम से भी जा, जाना जाता था, उन्होंने एक आर्मरी, मतलब जहाँ पे असलाहा वगैरह रखा रहता था, वहाँ पे रेड करी विद, विद हिज स्टूडेंट्स, जिनमें कि मेनली फीमेल इन्वॉल्व थी, जैसे कि प्रीति लता वड्डेदार, ठीक है, प्रीति लता वड्डेदार, सुनीता चंडेरी, बीना घोष, ये सब इसमें इन्वॉल्व थी चिटगोंग आर्मरी रेड में सूर्य सेन के साथ। 1930 में ये हुई थी, 1930 में। बट अगेन सूर्य सेन जी को हत्थे चढ़ गए इन अंग्रेज़ों के हत्थे, और फाइनली इनको भी जो है हैंग कर दिया गया, फांसी की सज़ा सुना दी गई, ठीक है, सूर्य सेन जी को। क्लियर है यहाँ तक सभी को? एक बार बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा ये जल्दी से बताइए फिलोसफी ऑफ बॉम्ब किसने लिखी और पंजाब नौजवान भारत सभा के फाउंडर कौन थे? फिर हम लोग आते हैं साइमन कमीशन पे एंड then आते हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट पे। तो फिलोसफी ऑफ बॉम्ब लिखी भगवती चरण वोहरा जी ने, ठीक है, किसने? भगवती चरण वोहरा। और एक चीज़, जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट है वो हम सबसे लास्ट में करेंगे, जब पूरा सब कर लेंगे 1946 तक, 1947 तक, उसके बाद हम लोग करेंगे जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। पंजाब नौजवान भारत सभा इसको बनाते हैं 1926 में, कौन? अच्छा एक चीज़ मैंने आपको बताई थी पीछे कि नहीं बताई थी, चलो अभी बताता हूँ आपको। 1926 में ये भगत सिंह जी ने बनाई थी, ठीक है, इसके फाउंडर थे भगत सिंह जी, ठीक। और ये मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे एक बार मुझे चेक करना पड़ेगा, एक सेकंड रुको। जहाँ पे मैंने आपको ये बताया था ना इसके बारे में, एंटी पार्टीशन जो हम लोग मूवमेंट देख रहे थे, यहाँ पे, यहाँ पे एक चीज़ नोट करिएगा, अभी पता नहीं मैंने बताया वो चीज़ कि नहीं, अगर नहीं बताया तो इसको नोट करना कि एक मिनट देख लेता हूँ मैं, हम्म, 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 यहाँ पे नोट करना, पंजाब से लाला लाजपत राय और अजीत सिंह जो कि भगत सिंह जी के अंकल थे, उन्होंने लीड किया और इन्होंने एक पार्टी का गठन किया था दैट वाज अंजुमान, ठीक है, अंजुमान ए मोहिसबान वतन, ठीक है, अंजुमान ए मोहिसबान ए वतन, ठीक है, इसका इन्होंने गठन किया था, ठीक है, जो अजीत अजीत सिंह जी थे, ठीक है, भगत सिंह जी के अंकल, और भगत सिंह जी ने फाउंड किया था किसको? फाउंड किया था इन्होंने पंजाब नौजवान भारत सभा को। अभी आते हैं साइमन कमीशन पे। साइमन कमीशन, ये कमीशन क्यों बना, क्यों आया इंडिया, इस पे पहले डिस्कशन करते हैं। हमने अभी पढ़ा था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के बारे में, 1919 में। इसमें एक प्रोविजन था कि 10 साल बाद, 10 इयर्स के बाद एक कमीशन का स्थापना किया जाएगा जो कि ये देखेगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 कितना ग्राउंड लेवल पे उतरा, मतलब क्या क्या जो उसके प्रोविजंस थे एक्चुअल में इंप्लीमेंट किए गए कि नहीं किए गए, ये सारी चीज़ें देखने के लिए कि कितने रिफॉर्म्स हो चुके हैं और कितने रिफॉर्म्स नीडेड हैं। इसको लेके 10 साल बाद कमीशन बनना था, नहीं 1929 में, लेकिन 2 साल पहले ही 1927 में ये कमीशन बन जाता है 1927 में। 7 मेंबर्स थे, 7 सदस्य थे इसमें, ऑल वाइट, मतलब कि सारे अंग्रेज थे, इसलिए इसको वाइट कमीशन बोला गया। सारे इसमें नॉन इंडियंस थे, फिर सारे ब्रिटिशर्स थे।
और इसी बात को लेके विरोध था इंडियंस का कि आप हमारे रिफॉर्म्स के लिए आ रहे हो, मतलब हमारे रिफॉर्म के लिए कमीशन बनाया कि हमें क्या रिफॉर्म चाहिए, और तुम हम ही से नहीं पूछ रहे हो कि क्या रिफॉर्म चाहिए। मतलब वाह क्या बात हुई कि मतलब हमारे रिफॉर्म के लिए आ रहे हो कि इनको ये रिफॉर्म चाहिए और हमारा इंडियन ही कोई इस, इस पर्टिकुलर कमीशन में नहीं है। तो इसको पूरा सभी ने, जितने भी कांग्रेस हैं, सब सभी पार्टीज़ ने इसको विरोध किया। एक एक्सेप्शन तो हमेशा होते हैं, ठीक है, कुछ ने इसको विरोध नहीं किया, लेकिन इसको पूरा एक तरह से विरोध किया गया। और इसी विरोध, इसी एंटी साइमन कमीशन प्रोटेस्ट में ही लाला लाजपत राय जी की डेथ हुई थी। ये 1928 में आता है, 1928 में इंडिया में अराइव करता है, तब इसका ये प्रोटेस्ट होता है। इसको काले झंडे दिखाए गए साइमन गो बैक के, साइमन, ठीक है। मुझे वो याद आते हैं, है ना, हमारे दद्दू जी का एक काफ़ी मीम वायरल नहीं होता था, चला जा, ठीक है। तो 1928 में साइमन कमीशन इंडिया आता है और गो साइमन बैक के नारे लगते हैं। अब ये जो साइमन कमीशन है इसका विरोध होता है, तो फिर बर्किनहेड जो उस समय प्राइम मिनिस्टर था वो चैलेंज करता है इंडियंस को कि अगर इतना ही सक्षम हो तो बना लो फिर अपना एक, हमें बना के दो क्या क्या रिफॉर्म चाहिए। तो फिर इसको इस, इसका चैलेंज एक्सेप्ट करते हुए नेहरू रिपोर्ट, ठीक है, इसके रिस्पॉन्स में नेहरू रिपोर्ट दी गई। नेहरू रिपोर्ट मतलब इसका मतलब ये है कि कांग्रेस ने कमेटी खुद की बनाई, एक कमीशन खुद का बनाया, जिसमें कि मोतीलाल नेहरू, ठीक है, मोतीलाल नेहरू को इन्हों, इन्होंने इसमें मोतीलाल नेहरू को क्या बनाया, मोतीलाल नेहरू को बनाया गया इस कमीशन का चेयरमैन, और इसने एक रिपोर्ट रखी, ठीक। अब इसके रेस्पॉन्स में जिन्ना कैसे पीछे रख रहता, तो जिन्ना ने भी अपने 14 पॉइंट दे दिए, जिनको हम जिन्नास 14 पॉइंट्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। ऐसे नेहरू रिपोर्ट पता होना चाहिए कौन थे मोतीलाल नेहरू के नाम पे नेहरू रिपोर्ट का नाम पड़ा, और साइमन कमीशन के बारे में आपको चीज़ बता दी है, ठीक है। यहाँ तक सभी को क्लियर होगा आई होप सभी को। आगे बढ़ते हैं फिर, चलिए अभी आते हैं CDM and RTC, that is civil disobedience movement and round table conference, सविनय अवज्ञा आंदोलन और गोलमेज सम्मेलन पढ़ते हैं। सबसे पहले इरविन्स डिक्लेरेशन आता है, और दिल्ली पर मैं कमेंट चेक कर लेता हूँ, किसी कोई डाउट तो नहीं है। हम्म ब्लूप्रिंट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, बिल्कुल। चलिए, तो इरविन्स डिक्लेरेशन और दिल्ली मैनिफेस्टो की बात, उसी को हम दिल्ली मैनिफेस्टो अभी जो आ, देखते हैं दिल्ली मैनिफेस्टो क्या था, बट ये ध्यान रखना है इसमें से आपको कि जो इरविन ने एक तरह से डिक्लेरेशन किया था, क्या डिक्लेरेशन किया था इरविन ने, कि ये ये सारी चीज़ें हम लोग आपको करके देंगे और आप राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करो। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्या, गोल मेज सम्मेलन होने वाली थी लंदन में ही, ठीक है। तो ये इरविन ने बोला था ईयर 1929 में, 1929 में। और ये इरविन कौन था, इरविन उस समय वॉइस रॉय था इंडिया में, नेगेट कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। और कांग्रेस ने रखे अपने दिल्ली मैनिफेस्टो कि हमारा जो डिमांड है वो ये ये डिमांड है, ठीक है। किसने रखा? कांग्रेस ने रखा अपना दिल्ली मैनिफेस्टो, और इस मैनिफेस्टो को इरविन ने नेगेट कर दिया कि हम नहीं मानते इसको, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनतीस में इरविन ने रखे, कांग्रेस ने नेगेट कर दिया। फिर उन्नीस सौ उनतीस में ही Gandhi ji on the behalf of Congress उन्होंने रखे अपने मैनिफेस्टो को, उसको रिजेक्ट कर दिया। तो अब इसके बाद होता है लाहौर सेशन ऑफ कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है जिसको कि प्रिसाइड करते हैं जवाहरलाल नेहरू, और जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। एक तो ये कि सीडीएम लॉन्च होगा अभी, ठीक है, लॉन्च होगा सीडीएम का, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का। RTC that is round table conference जो पहले वाली होने वाली उन्नीस सौ तीस मतलब साल के एंड में, उन्नीस सौ तीस के एंड में, उसका बॉयकॉट होगा। फर्स्ट आरटीसी का बॉयकॉट होगा। कांग्रेस का जो गोल है वो पूर्ण स्वराज होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अब गोल जो है अभी तक क्या था, डोमिनियन स्टेटस की मांग चल रही थी कि डोमिनियन स्टेटस दे, डोमिनियन स्टेटस दे दो, ठीक है। और ये लोग भी नेहरू और बोस जी लोग बोल रहे थे कि डोमिनियन स्टेटस नहीं, पूर्ण स्वराज की मांग करो। तो गांधी जी लोग ये, ये फिर या फिर जो बड़े बुजुर्ग लोग थे वो बोल रहे थे नहीं रुक जाओ, पहले डोमिनियन स्टेटस मांग लेते हैं, अगर नहीं देंगे, अगर इस बार इन्होंने नहीं दिया एक दो, दो एक साल के अंदर, तो फिर हम लॉन्च कर, फिर हमारा अपना गोल होगा पूर्ण स्वराज। तो अब गोल होगा पूर्ण स्वराज, ऐसा किस कांग्रेस के सेशन में डिक्लेयर किया गया, और जो लाहौर का सेशन था नाइनटीन ट्वेंटी नाइन, जिसको जवाहरलाल नेहरू ने प्रेसाइड किया। और यहीं पे ट्वेंटी सिक्स जैन नाइनटीन थर्टी को पहला इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करने की बात कही गई। और यही कारण है कि क्यों हमने अपने जो कॉन्स्टिट्यूशन उसको एनफोर्स किया, लागू किया छब्बीस जनवरी को, है ना। तो ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन थर्टी को फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करने की बात कही गई। और जो रावी नदी है उसके तट पे झंडा भी फहराया गया जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, ठीक। अब आते हैं गांधी जी का डांडी मार्च। यहाँ से अब स्टार्ट होता है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट सीडीएम। गांधी जी अपना मार्च स्टार्ट करते हैं साबरमती आश्रम से, साबरमती आश्रम से डांडी तक, अपने अठहत्तर यानी अठहत्तर डेलीगेट्स के साथ। डेलीगेट्स के साथ कब स्टार्ट करते हैं? चौबीस मार्च को, चौबीस मार्च को स्टार्ट करते हैं। और ये जो मार्च है छः अप्रैल तक चलता है आपका, ठीक है, ध्यान रखना। कांग्रेस में बहत्तर डेलीगेट थे, जो पहला सेशन हुआ था कांग्रेस का उसमें जब बनी थी कांग्रेस तो बहत्तर डेलीगेट थे, ये चीज़ ध्यान रखना। और ये जो गांधी जी ने मार्च किया था इसमें ये अठहत्तर लोगों के साथ मार्च किया था। ट्वेंटी फोर्थ मार्च को ये मार्च स्टार्ट हुआ था और छः अप्रैल तक चला था, फ्रॉम साबरमती टू डांडी, जहाँ पे सॉल्ट लॉ को वायलेट किया गया था। और सॉल्ट को ही क्यों चुना गया था यहाँ पे? बिकॉज सॉल्ट एक ऐसी चीज़ थी जो हर किसी, हर कोई उससे कनेक्टेड था, इसलिए इसको यहाँ पे एज अ थीम चुना गया था। एक बार सी डी एस में इसने क्वेश्चन पूछा कि सॉल्ट डांडी मार्च में किस कंपाउंड का यूज़ किया गया, बताइए अच्छा कमेंट में, गांधी जी ने किस कंपाउंड का यूज़ किया था डांडी मार्च में, बताइए। अब यहाँ पे देखते हैं कि डिफरेंट जगहों से किसने लीड किया, ठीक है, डिफरेंट जगहों से किसने लीड किया, ठीक है। और एक यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अगर थोड़ी सी साइमन कमीशन की रिकमेंडेशन पूछेगा नहीं, अगर पूछ ले तो इसने एक रिकमेंडेशन दी थी एबॉलिशन ऑफ डायरकी की भी, ठीक है, अगर पूछ ले तो, ठीक है। सॉरी यहाँ पे नहीं लिखना हम लोगों को, यहाँ पे लिखना है, ठीक है। इसने वो किया था कि जो डायरकी आई थी 1919 के एक्ट से, उसको एबॉलिश कर दो, अबॉलिशन ऑफ डायरकी इसने रिकमेंड किया था। लेकिन इसके कोई जो भी रिकमेंडेशन थे कोई एनफोर्स हो नहीं पाए थे, मतलब कोई लागू ज़्यादा हो नहीं पाए थे। तब तक 1935 का एक्ट आ गया था और ये तो बस ऐसे ही नाम मात्र का हो, हो गया रह गया था, ठीक है। तो सॉल्ट लॉ में एन ए सी एल जो कंपाउंड है उसको यूज़ किया गया था, उसका यूज़ हुआ था, ठीक है। डांडी मार्च के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि जो सॉल्ट लॉ है उसको कहाँ कहाँ पे डिफरेंट जगहों ने लीड किया। जैसे कि तमिलनाडु में अगर बात करें, पहले तो इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि जो रैयतवाड़ी जो एरियाज़ थे, यानी कि जो साउथ इंडिया में, वहाँ पे नॉन पेमेंट ऑफ टैक्सेस, यानी टैक्स को पे नहीं किया गया, ठीक है, वहाँ पे नॉन पेमेंट ऑफ टैक्सेस किया गया। ज़मींदारी एरियाज़ में नो चौकीदार टैक्स कैंपेन चला, ठीक है, कि हम चौकीदार टैक्स कैंपेन नहीं देंगे, मतलब चौकीदार टैक्स नहीं देंगे, नो चौकीदार टैक्स कैंपेन। सेंट्रल प्रोविंस में वॉयलेशन हुआ फॉरेस्ट लॉज का, ठीक है, यानी जो फॉरेस्ट लॉज है उनको वॉयलेट किया गया, वॉयलेशन ऑफ फॉरेस्ट लॉज, ठीक। फिर डिफरेंट प्लेसेस में डिफरेंट लोगों ने इसको लीड किया। जैसे तमिलनाडु में अगर हम बात करें तो सी राजगोपालाचारी ने लीड किया, सी राजगोपालाचारी। मालाबार में के केलप्पन ने लीड किया इसको, के केलप्पन, ये वही थे जिन्होंने वैकॉम सत्याग्रह को भी लीड किया था, ठीक है, वैकॉम सत्याग्रह को भी इन्होंने लीड किया था। उड़ीसा से अगर बात करें तो गोपाल बंधु चौधरी, गोपाल बंधु चौधरी जी ने लीड किया। और बिहार से लीड किया अंबिका कांत सिन्हा ने, ठीक है, अंबिका कांत सिन्हा बिहार से। और बिहार में नाखस पॉन्ड को एक साइट चूज किया गया था सॉल्ट लॉ वॉयलेट करने के लिए, ठीक है, नाखस पॉन्ड। और very important from the Peshawar, Peshawar से लीड किया था किसने, खान अब्दुल गफार खान ने, ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान ने लीड किया था फ्रॉम दी पेशावर। इन्होंने रेड शर्ट मूवमेंट यानी लाल कुर्ती आंदोलन चलाया वहाँ पे, एन डब्ल्यू एफ पी जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंट प्रोविंस था, जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान में आता है, वहाँ पे रेड शर्ट मूवमेंट, लाल कुर्ती आंदोलन। और इन्होंने एक पार्टी भी बनाई या फिर एक तरह से एसोसिएशन बनाया, खुदाई खिदमतगार, ठीक है, खुदाई खिदमतगार। और पख्तून करके एक वीकली भी निकाला, पख्तून। धारसाना से अगर बात करें तो धारसाना से सरोजिनी नायडू ने लीड किया था इसको, सरोजिनी नायडू।
और मणिपुर और नागालैंड से रानी गैदिन लियू, ठीक है, रानी, रानी गैदिन लियू। मात्र 11 साल की उम्र थी इनकी। जेल में डाल दिया गया, आजीवन कारावास। लेकिन 1946 में जब इंडिया आज़ाद हो गया था, उसके बाद नाइनटीन, मतलब 1946 में जब हमारी गवर्नमेंट बनी थी, कांग्रेस की प्रोविजनल गवर्नमेंट, तो उसने इनको रिलीज़ कर दिया था जेल से। फॉर्म ऑफ मोबिलाइजेशन किस तरह का यहाँ पे था, तो mobilisation was carry, carried out through Prabhat Feris, Vanar Sena और मंजरी सेना। मतलब सीडीएम के टाइम पे ये आपकी सेना बनी थी, प्रभात फेरी, वानर सेना और मंजरी सेना, ठीक है। अभी आते हैं गांधी इरविन पैक्ट पे। ये पैक्ट साइन होता है 1931 में, 1931 दैट इज 1931 में, जहाँ पे गांधी जी की कुछ डिमांड इरविन ने मानी और इरविन ने गांधी जी की मानी। गांधी जी ने बोला या फिर इरविन ने बोला कि इस सीडीएम को सस्पेंड कर दो, तो गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को सस्पेंड कर दिया। यहाँ पे गांधी जी ने बोला कि, और ये भी इरविन ने बोला कि जो अगली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो 1931 के लास्ट में होगा, उसमें आप पार्टिसिपेट करो। वो भी गांधी जी ने माना। यहाँ पे गांधी जी के कुछ डिमांड थी, जैसे कि इन्होंने ये डिमांड रखी थी इरविन के सामने कि आप एक तो ये काम करोगे कि जिसकी भी प्रॉपर्टी को छीन लिया गया है, इस तरह से कर लिया गया है, उसको आप, आप उसकी प्रॉपर्टी लौटाओगे, और right to make, right to make salt आप दोगे for personal consumption. Personal consumption के लिए कोई भी सॉल्ट मैन्युफैक्चर कर सकता है। और ये तो कुछ डिमांड मानी इरविन ने, लेकिन काफ़ी कुछ डिमांड नहीं भी मानी। जैसे कि गांधी जी की एक डिमांड थी कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी के जो फांसी है उसको टाला जाए और उसको डेथ सेंटेंस से कम्यूट करके लाइफ इम्प्रिजनमेंट किया जाए। वो इरविन ने गांधी जी की बात नहीं मानी, पहली चीज़। दूसरी चीज़, गांधी जी ने ये बोला कि जहाँ जहाँ पुलिस की एक्सेस एक्सेशन हुई, यानी कि जहाँ जहाँ पुलिस ने फालतू का लॉ को वॉयलेट किया, वहाँ पे इंक्वायरी होनी चाहिए, तो वो भी इरविन ने नहीं मानी। Finally Gandhi Irwin pact sign होता है 1931 में। पैक्ट के तहत गांधी जी अब, अब ये 1931 में ही, 1931 में ये कराची का रेजोल्यूशन होता है, जिसमें कि गांधी इरविन पैक्ट को एंडोर्स किया जाता है कि हाँ ठीक है, हम मानते हैं और इसका सपोर्ट करते हैं गांधी इरविन पैक्ट का, और जो इसमें बातें कही गई हैं उसका हम सपोर्ट करेंगे, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करेंगे, सीडीएम को बंद करेंगे। इस पर्टिकुलर सेशन को लीड किया था सरदार पटेल जी ने। सरदार पटेल जी ने इसको लीड किया था और इसमें गांधी इरविन पैक्ट को एंडोर्स किया गया था। साथ ही साथ पूर्ण स्वराज का गोल को रीइटरेट किया गया था, पूर्ण स्वराज गोल को रीइटरेट किया गया था। दैट मीन कि इसका meaning for the masses, what, what does Purna Swaraj would mean for the masses, ये बताया गया था। अभी तक पूर्ण स्वराज एक वेग टर्म था जिसका मतलब क्या वो नहीं बताया गया था, तो ये मतलब पहले बार बताया गया कराची रेजोल्यूशन 1931 में। और साथ ही साथ यहाँ पे दो रेजोल्यूशंस भी पास हुए, दो रेजोल्यूशन पास हुए, one on fundamental rights and दूसरा second on national economic policy.
कराची रेजोल्यूशन। और कराची रेजोल्यूशन को वही कराची जो सेशन हुआ था कांग्रेस में, यहाँ पे जब कांग्रेस के जब डेलीगेट्स जा रहे थे तो यहाँ पे काले झंडे भी दिखाए गए थे पंजाब नौजवान भारत सभा के द्वारा, जो भगत सिंह ने जी ने बनाई थी। क्यों? क्योंकि वो फांसी टालने में असमर्थ रहे थे, फांसी नहीं टलवा पाए थे, इसलिए। According to the pact second, अब यहाँ पे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, जो पहली वाली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, तीन हुई थी टोटल, तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। ये 1930 में हुआ था। सेकंड वाला हुआ था आपका 1931, सभी लास्ट में होती थी, यानी कि साल के अंत में, दिसंबर नवंबर इस टाइम पे। और जो थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है ये हुई थी 1932 में, 1932 में। Second round table conference was the only round table conference only जिसमें कि गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया था कांग्रेस की तरफ से। तो हम बोल सकते हैं गांधी जी और कांग्रेस ने सिर्फ एक ही राउंड टेबल में पार्टिसिपेट किया, and that was second round table conference, दूसरी गोलमेज सम्मेलन। अंबेडकर जी ने तीनों में पार्टिसिपेट किया, पहली, दूसरी और तीनों में पार्टिसिपेट किया। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से आने के बाद फिर से गांधी जी ने सीडीएम लॉन्च कर दिया, क्योंकि जो उन लोगों की डिमांड थी वो वहाँ पे नहीं मानी गई, इसलिए फिर से जब लॉन्च जैसे इन्होंने किया वैसे ही इनको जेल में डाल दिया गया, जैसे ही लंदन से वापस आए। और कहाँ पे डाला गया? यरवदा जेल पूना में। यरवदा जेल पूना में इनको डाल दिया गया। अब हुआ ये, यहाँ पे मैंने चीज़ आपको बता दी, ठीक है। हुआ ये कि जब एक गांधी जी जेल में थे, क्योंकि अंबेडकर जी ने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था और वहाँ पे इनकी डिमांड थी कि जो दलित हैं, जो डिप्रेस क्लासेस हैं, उनको भी सेपरेट इलेक्टोरेट दो। जैसे तुमने मुस्लिम्स को दिया 1909 में, 99 में उसको और एक्सटेंड किया एंग्लो इंडियन क्रिश्चियंस को, ऐसे ही जो डिप्रेस क्लासेस है उनको भी सेपरेट इलेक्टोरेट दो। तो रैमसे मैकडोनल्ड जो समय ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर था, उसने अनाउंस किया कि ठीक है, हम डिप्रेस्ड क्लासेस को भी सेपरेट इलेक्टोरेट देंगे, और वही कहलाया कम्युनल अवार्ड। क्या है ये? सेपरेट इलेक्टोरेट, यानी पृथक निर्वाचन किसको? Separate electorate to depressed classes, ये बोला। जैसे ये बात गांधी जी को पता चली, वो फास्ट एंड टू डेथ में चले गए यरवदा जेल पूना में, कि जब तक खाना नहीं खाएंगे जब तक इसको वापस नहीं लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि उनका ये मानना था, मतलब दोनों लोग की फिलॉसफी में थोड़ा सा अंतर था, गांधी जी और अंबेडकर जी की बात करें कि गांधी जी का ये मानना था कि इंडिया पहले से यूनाइटेड है और सबको यूनाइटेड है। अंबेडकर जी का ऐसा मानना नहीं था, उनका ये मानना था इंडिया is non united. Gandhi ji का ये मानना है कि अगर हम उनको अलग तरह से ट्रीट करेंगे, डिप्रेस क्लासेस को, दलित्स को अलग तरह से ट्रीट करेंगे तो और अलग होंगे। अंबेडकर जी ने बोला कि वो अलग हैं पहले से, ऐसा मतलब उन्होंने दोनों लोगों की आइडियोलॉजी में डिफरेंस था। और इसी वजह से गांधी जी ने जब हरिजन सेवक संघ की स्थापना करी, हरिजन सेवक संघ की स्थापना करी कब? ईयर 1932 में, 1932 में, और हरिजन वीकली निकाला। इसको लेके काफ़ी गुस्सा हुए अंबेडकर जी। कारण इसका ये था, उनको, उनका ये मानना था हरि के जन मतलब भगवान के लोग, बोलने से वो भगवान के लोग नहीं हो जाएंगे, उनको इज्जत नहीं मिल जाएगी, उनको आपको राइट्स देना पड़ेगा, ऐसा अंबेडकर जी का मानना था। अंबेडकर जी ने भी डिप्रेस क्लासेस के लिए काफ़ी सारे एसोसिएशंस की स्थापना करी, जैसे कि बहिष्कृत, बहिष्कृत हितकर्णी सभा, ठीक है, बहिष्कृत हितकर्णी सभा इन द ईयर, जल्दी से बताइए किस ईयर में इसको बनाया। All India scheduled caste federation, ठीक है, scheduled class, sorry scheduled not class, caste, ठीक है, शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन। तो बहिष्कृत हितकर्णी सभा इन्होंने बनाया 1924, 1924 में। All India scheduled caste federation बनाया 1942 में, 1942 में, ठीक है, यहाँ पे कास्ट कर लीजिएगा। तो आइडियोलॉजिकल कुछ डिफरेंसेस थे, इसी वजह से गांधी जी ने विरोध किया कि भाई अगर हम सेपरेट इलेक्टोरेट देंगे डिप्रेस क्लासेस को तो और अलग हो जाएंगे, किससे? हिंदू कम्युनिटी से। इसलिए उन्होंने बोला कि ये सेपरेट इलेक्टोरेट को वापस लिया जाना चाहिए। अब क्योंकि फास्ट इनटू डेथ में थे तो इसलिए अंबेडकर जी का भी दिल पिघल गया, क्योंकि उनको काफ़ी मतलब नेहरू जी लोगों ने मनाया कि ऐसे तो फिर गांधी जी की काफ़ी हालत ख़राब हो जाएगी। तो फिर यरवदा जेल पूना में ही पूना पैक्ट साइन हुआ, किसके बीच में? बिटवीन गांधी जी एंड अंबेडकर जी, ठीक है, बिटवीन गांधी जी एंड अंबेडकर जी, मतलब गांधी जी के बिहाफ पे मदन मोहन मालवीय ने इसको साइन किया था, बट वो इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर पूछ लेता तो मैं बता रहा हूँ आपको, बाकी तो एग्जाम में ही पूछेगा किसके बीच में, तो गांधी जी और अंबेडकर जी। 1932, ये दोनों आपके जो घटना है वो 1932 में हुई। तो हुआ क्या कि अंबेडकर जी एग्री, एग्री कर गए कि ठीक है हम सेपरेट, सेपरेट इलेक्टोरेट हमें नहीं चाहिए, लेकिन जो भी सीट्स रिजर्व्ड हैं डिप्रेस क्लासेस के लिए उनको और एक्सटेंड किया जाए, उस पर गांधी जी एग्री कर गए। इसके बाद आता है 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। जब हम लोग पॉलिटी पढ़ रहे थे तो सोर्सेज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मैंने बताया था कि इंडिया, जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें काफ़ी चीज़ें हमने काफ़ी कंट्री कॉन्स्टिट्यूशन से लिए, यूएसए से, यूके से, ठीक है, बहुत देशों से। तो उसमें से जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट रोल था या फिर सबसे जो ज़्यादा पार्ट है हमने वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया ही है, ठीक है, या फिर जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो हमारा स्ट्रक्चरल पार्ट है वो हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस थे, जैसे कि इसमें एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने की बात कही गई थी जो कि कभी एक्चुअल में एग्जिस्टेंस में आ नहीं पाया फेडरेशन। क्यों? क्योंकि प्रोविंसेस एग्री नहीं किए। इसमें डायरकी को अबॉलिश किया गया। याद करिए डायरकी को अबॉलिश करने को किसने बोला था? साइमन कमीशन ने। बट डायरकी को अबॉलिश किया गया यहाँ से प्रोविंसेस से।
अब आप याद करिए कि ये डायरकी प्रोविंसेस में आई कहाँ से थी? 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उससे, जिसको कि हमने मॉन्टेग्यू चेल्सफोर्ड रिफॉर्म्स बोला था। तो प्रोविंसेस से अगर डायरकी खत्म हो गई तो प्रोविंसेस को क्या मिल गई? ऑटोनॉमी मिल गई, स्वायत्तता मिल गई। तो यहाँ पे प्रोविंशियल ऑटोनॉमी इस्टेब्लिश हुई और इस डायरकी को इंट्रोड्यूस कर दिया गया अब सेंटर में। डायरकी इंट्रोड्यूस्ड एट सेंटर, यानी अब सेंट्रल सब्जेक्ट को दो भागों में बांटा जाएगा, reserve transfer. Dyarchy introduced at centre. वहां पे क्या हुआ था आपका जो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया था कि बाई कैमरलिज्म इंट्रोड्यूस किया गया था सेंटर में, राइट? बाई कैमरलिज्म इंट्रोड्यूस किया गया था सेंटर में। अब यहाँ पे बाई कैमरलिज्म इंट्रोड्यूस किया गया प्रोविंसेस में, ठीक है। बाई कैमरलिज्म इंट्रोड्यूस्ड एट प्रोविंसेस, यानी जो 1919 वाले ने किया जस्ट उसका उल्टा, बाई कैमरलिज्म एट प्रोविंसेस। कितनी प्रोविंसेस? 6 आउट ऑफ 11 प्रोविंसेस, ठीक है। 6 आउट ऑफ 11 प्रोविंसेस में बाई कैमरलिज्म को लाया गया 1935 के एक्ट के द्वारा। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। बस इसमें हमें इतनी ही चीज़ें याद करने की ज़रूरत है 1935 वाले में। अब आते हैं इलेक्शन एंड कांग्रेस परफॉर्मेंस। तो इलेक्शंस हुए 1935 के एक्ट के अकॉर्डिंग और कांग्रेस ने इलेक्शंस लड़े और कांग्रेस को मेजोरिटी मिली। कांग्रेस काफ़ी मेजोरिटी पार्टी यहाँ पे बन के उभरी जो 1937 में ये इलेक्शंस हुए थे, ठीक है ना। और ये पहले तो बताइए यहाँ तक सभी को चीज़ें क्लियर हैं कि नहीं, बिकॉज हम लोग अपने लास्ट पार्ट में आ चुके हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 इंडियंस ने बनाया, फिर ब्रिटिशर्स ने बनाया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट का मतलब है ये ब्रिटिश पार्लियामेंट से ही पास होते थे एक्ट, ठीक है। बट ये है कि जो रिकमेंडेशंस थी इंडियंस की वो ले ली जाती थी बस। नहीं, इसके बाद ख़त्म नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट भी हम लोग हैं, है ना, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट भी है अभी, ठीक है। इलेक्शंस और कांग्रेस की परफॉर्मेंस, तो कांग्रेस ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया यहाँ पे जो इलेक्शंस हुए। अब कांग्रेस ने अच्छा तो परफॉर्म किया, ठीक है, और हाँ मतलब अच्छा परफॉर्मेंस का मतलब क्या, अच्छा परफॉर्मेंस क्या, अच्छा परफॉर्मेंस, तो इसको हर जगह में मेजोरिटी मिली एक्सेप्ट कुछ, जैसे बंगाल, असम, पंजाब और ये जो एन डब्ल्यू एफ पी रीजन है यहाँ पे इसको, और सिंध वाला जो प्रोविंस है, सिंध प्रांत, तो वहाँ पे इसको मेजोरिटी नहीं मिली और हर जगह इसको मेजोरिटी मिली, ठीक है। बस इतना आपको यहाँ अभी के लिए इतना याद रखना है, ठीक है। और उन उन जगहों में ऑफिस एक्सेप्ट कर लिया कांग्रेस ने, और बाद में भी हम आगे देखेंगे कि ऑफिस से रिज़ाइन भी कर दिया था, क्यों वो अभी आगे देखेंगे। बट हरिपुरा और त्रिपुरी सेशन आपके इंपॉर्टेंट है। हरिपुरा आपका गुजरात में पड़ता ही है, ठीक है, गुजरात में।
कांग्रेस के इसमें प्रेसिडेंट थे 1938 में, ठीक है। कांग्रेस के इसमें प्रेसिडेंट, इसको प्रेसाइड किया था कांग्रेस के हरिपुरा सेशन को सुभाष चंद्र बोस जी ने, ठीक है। और सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी की जो आइडियोलॉजी थी उसमें काफ़ी डिफरेंस था, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे दोनों दोनों लोगों की आइडियोलॉजी में, ठीक है। तो ये जो स्ट्राइफ है, जो टेंशन है, वो बढ़ती जा रही थी कांग्रेस में। त्रिपुरी सेशन आते आते तक और बढ़ गई, because जो त्रिपुरी जो मध्य प्रदेश में पड़ता है वहाँ पे एक सेशन होना था कांग्रेस में, और बोस जी फिर से प्रेसिडेंटशिप के कैंडिडेचर के तौर पे सामने आए, जीत भी गए, काफ़ी बहुमत से जीते, और हराया किसको? हराया पट्टाभी सीतारामैया को, जो गांधी जी की तरफ से लड़ रहे थे, एक तरह से हम बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि गांधी जी ने पट्टाभी सीतारामैया, क्योंकि गांधी जी ने यहाँ पे एक तरह से ये बोला कि ये हमारे एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव, मतलब हमारी तरफ से ये खड़े हुए हैं, ठीक है, इनकी डिफीट होती है, और गांधी जी ने बोला कि इनकी डिफीट मतलब मेरी डिफीट। तो मतलब कांग्रेस में बहुत ज़्यादा स्ट्राइफ बढ़ चुकी थी बोस जी और गांधी जी, बिकॉज गांधी जी का एकदम कॉन्स्टिट्यूशनल मानना था, मतलब आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे। बोस जी का मानना, बोस जी बिल्कुल भी गांधी जी की आइडियोलॉजी से बिलीव नहीं करते थे, उनको ये लगता था कि अगर इस तरह से चलते रहेंगे तो फिर मिल चुकी आज़ादी, और मिलेगी भी तो ना जाने कब मिलेगी, तो वो एक्शन ओरिएंटेड थे थोड़े से बोस जी, ठीक है। तो इस वजह से त्रिपुरी सेशन हो आते आते तक बोस जी ने रिज़ाइन कर दिया, Bose resigned from the Congress, और इन्होंने खुद की पार्टी बना ली All India Forward Bloc within the Congress. ध्यान ये रखना है आपको, it wasn't outside the Congress, it was formed within the Congress, ठीक है, विद इन द कांग्रेस बनी थी 1939, उन्नीस सौ उनतालीस में। इससे पहले बोस जी ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग बनाई, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग, ठीक है, और नेशनल प्लानिंग कमेटी, जिसकी चर्चा हम लोगों ने इकोनॉमिक्स वाले लेक्चर में भी करी थी अगर आपको याद होगा तो, नेशनल प्लानिंग कमेटी का भी गठन किया 1938 में, जिसके कि पहले चेयरमैन किसको बनाया बोस जी ने? नेहरू जी को बनाया, ठीक। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। देन बोस जी हमारे जाते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर, हाँ तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर चालू हो जाता है आपका, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे जब ये चालू होता है तो लिनलिथगो इंडिया में वॉइसरॉय होता है, और लिनलिथगो जो है इंडिया का, या फिर जो ब्रिटिशर्स हैं वो इंडिया ये अनाउंस कर देते हैं कि इंडिया भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हमारे साथ है, मतलब अपने आप ही। कांग्रेस के कांग्रेस से ना पूछा गया, किसी से नहीं पूछा गया, और इंडियन पार्टिसिपेशन को भी बोल दिया कि इंडिया भी पार्टिसिपेट कर रहा है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। इसको लेके इसके विरोध में कांग्रेस ने अपने सभी मिनिस्ट्री से रेजिग्नेशन दे दिया। तो आपसे अगर पूछ ले क्यों रिज़ाइन दिया, तो कारण इसका ये है कि बिना किसी के एक तरह से सहमति के अप्रूवल के इंडिया का जो कॉपरेशन है वो अनाउंस कर दिया गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में कि ब्रिट जो इंडिया है वो ब्रिटिश के साइड में है, ठीक है, जबकि ऐसा कुछ था नहीं। इसी वजह से सारी मिनिस्ट्री से रिज़ाइन कर दिया। और एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है तो नहीं होगा तो चलो आगे हम लोग इसको देख लेंगे, ठीक है।
तो ये ये ऐसा था। और हुआ क्या, अब 1940 में इंडियन का कॉपरेशन लेने के लिए 1940 आते आते तक ब्रिटिश पे दबाव, ब्रिटेन पे दबाव बना कि आप इंडिया का कॉपरेशन लो, क्योंकि कांग्रेस तो आपके खिलाफ है। तो इसलिए उन्होंने अगस्त ऑफर लेके आया। अगस्त ऑफर में उन्होंने बात कही कि ठीक है, जब ये वॉर ख़त्म हो जाएगा तो हम एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएंगे जिसमें मेनली इंडियंस होंगे। मेनली इंडियंस का मतलब है कि हाँ इंडियंस होंगे लेकिन उसमें और भी अंग्रेज भी होंगे। मेनली का मतलब यही हुआ कि सिर्फ इंडियंस नहीं, इंडियंस के अलावा भी हो सकते हैं। इसको पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया, इस it was rejected by the Congress. और इसके रिजेक्शन में लॉन्च किया इंडिविजुअल सत्याग्रह, यानी व्यक्तिगत सत्याग्रह लॉन्च हुआ। इंडिविजुअल सत्याग्रह इसके अपोज में लॉन्च हुआ कब? 1940 में। और गांधी जी ने पहला इंडिविजुअल सत्याग्रही चुना था आचार्य विनोबा भावे जी को, ठीक है, आचार्य विनोबा भावे, जिन्होंने पोस्ट इंडिपेंडेंस, आज़ादी के बाद भूदान मूवमेंट भी चलाया था और ये स्टार्ट किया था उन्होंने पोचमपल्ली गांव जो प्रेजेंट डे तेलंगाना में पड़ता है वहाँ से। खैर, पहले हमारे थे आचार्य विनोबा भावे और दूसरे थे, he was the first individual satyagrahi, और दूसरे हमारे इंडिविजुअल सत्याग्रही थे जवाहरलाल नेहरू। इसमें यह था कि अगर ब्रिटिशर्स ने अरेस्ट नहीं किया तो फिर दिल्ली चलो मूवमेंट हो, मतलब दिल्ली चलो कैंपेन, यानी कि अगर मान लो जैसे आचार्य विनोबा भावे पहले इंडिविजुअल इंडिविजुअल सत्याग्रही हैं और इनको अगर अरेस्ट नहीं किया गया तो फिर ये दिल्ली की तरफ मार्च करेंगे बाकी सभी अपने एसोसिएट्स को लेके, लेकिन इनको अरेस्ट किया गया। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू ये सेकेंड इंडिविजुअल सत्याग्रही थे। इसके बाद आता है क्रिप्स मिशन 1942 में, 1942 में। इसको डिज़ाइन करता है स्टेफर्ड क्रिप्स। ये भी रिजेक्ट हो जाता है बिकॉज यहाँ पे इंडियंस को कहा जाता है कि हम आपको डोमिनियन स्टेटस चलो दे देंगे, लेकिन कांग्रेस के according dominion status was door dead as door nail, यानी कि ये तो हम बहुत पहले मांग रहे थे 1929 में, तो अब हमारा गोल पूर्ण स्वराज हो चुका है, उससे पहले हुआ करता था डोमिनियन स्टेटस, अब नहीं, तो अब तो हमें पूर्ण स्वराज ही चाहिए। तो इस वजह से इसको भी रिजेक्ट कर दिया। और इसके रिजेक्शन में लॉन्च क्या हुआ? इसके रिजेक्शन में लॉन्च हुआ क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। इसको अप्रूव किया गया इस क्विट इंडिया मूवमेंट को by the Congress in its session of Gowalika tank, ठीक है, गोवालिका टैंक बॉम्बे में एक सेशन हुआ था, ठीक है, ये आपका एक बॉम्बे में सेशन हुआ था कांग्रेस का, जहां पे क्विट इंडिया मूवमेंट को एक्सेप्ट या फिर एंडोर्स किया गया था कि हाँ कांग्रेस ये लॉन्च करेगी। जब ये लॉन्च हुआ तो पहले दिन ही मेजर लीडर्स की सबकी अरेस्ट हो गई, इसी वजह से it was a leaderless movement, ध्यान रखना इसको, it was a leaderless movement था ये आपका। डिफरेंट जगह से डिफरेंट लोग लीड कर रहे थे, जैसे यहाँ पे इस पर्टिकुलर मूवमेंट में पैरेलल गवर्नमेंट सेटअप होती है, ठीक है, पैरेलल गवर्नमेंट सेटअप होती है, जैसे कि तामलुक में, तामलुक में आ, से लीड कर रहे थे जातीय सरकार करके एक सेटअप होती है, जातीय सरकार, ठीक है। और प्रति सरकार एक बनती है आपकी, ये सतारा वाला जो रीजन होता है वहाँ पे प्रति सरकार का गठन होता है, ठीक है, जातीय सरकार और प्रति सरकार। बलिया से चिट्टू पांडे लीड कर रहे थे, ठीक है, बलिया से चिट्टू पांडे जी लीड कर रहे थे। उषा मेहता ने अपना एक अंडरग्राउंड रेडियो चला रखा था, ठीक है, उषा मेहता ने, जो उषा मेहता जी थी उन्होंने एक अपनी रेडियो सर्विस अंडरग्राउंड रेडियो चला रखा था, ठीक है, क्योंकि जो मेजर जो लीडर्स थे जैसे गांधी जी हो गए, जवाहरलाल नेहरू, ये सब अरेस्ट हो चुके थे, तो इस वजह से इन्हीं लोगों को ही वो सारा कुछ करना पड़ रहा था। पैरेलल गवर्नमेंट के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अभी आते हैं what is this C R formula. तो सी राजगोपालाचारी जी ने अपना एक फार्मूला दिया 1944 में। इस फार्मूला के अकॉर्डिंग ये फार्मूला ये बोला था कि कैसे कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में एक संगठन हो सकता है। क्यों? क्योंकि दोनों अब और दोनों के बीच में और स्ट्राइफ बढ़ता जा रहा था, क्योंकि जो मुस्लिम लीग थी उसकी सिर्फ एक ही डिमांड थी एंड that was कि हमें एक सेपरेट देश चाहिए, अलग नेशन चाहिए। इसीलिए उसने क्रिप्स मिशन का भी विरोध किया, बिकॉज उसको ये लगा था कि अगर, अगर ऐसा हो गया, क्या हो गया कि अगर ये लोग मान लो कि चले गए एकदम से ब्रिटिशर्स छोड़ के इंडिया को, तो, तो फिर हमें हिंदूज़ के अंडर रहना पड़ेगा। ऐसा जिन्ना लोगों का मतलब ऐसा लोगों को भड़का रखा था, ठीक है, कि हमें अंडर में रहना होगा, इसीलिए हमें विरोध करना होगा, हमें प्रोटेस्ट करना होगा, ऐसी कुछ मांगे लोग कर रहे थे। और कांग्रेस ने क्यों रिजेक्ट किया तो मैंने आपको बता दिया, बिकॉज इसने डोमिनियन स्टेटस दिया था और ये बोला था कि जो प्रोविंसेस मतलब इंडिया में नहीं सम्मिलित होना चाहती हैं तो अपना अलग से भी हमारे साथ उसमें आ सकती हैं, हमारे साथ उसमें टॉक्स में आ सकती हैं और अलग से वो बन सकते हैं। तो ये भी एक था कि हमें एक यूनाइटेड इंडिया चाहिए था, ठीक। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में एक संबंध अच्छे बनाने के लिए सी आर फॉर्मूला आया, जिसको गांधी जी ने सपोर्ट किया बट फेल हो गया। ऐसे देसाई लियाकत पैक्ट भी आया, वो भी फेल हो गया। फिर ठीक है, ये भी आपका 1944 में आया। देसाई जी और लियाकत, लियाकत अली जो ब्रिटेन का, सॉरी प्रधानमंत्री का पहला, सॉरी प्रधानमंत्री बोल रहा हूँ, पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री बनता है लियाक-, लियाकत, और जो हमारे देसाई जी थे उन दोनों लोगों के बीच में पैक्ट साइन होता है, लेकिन ये भी उतना ज़्यादा कोई खास काम आया नहीं। देन वेवेल उस समय वॉइसरॉय था इंडिया का। जब ये अगस्त ऑफर आया, जब ये हमारा क्विट इंडिया मूवमेंट चल रहा था तो लिनलिथगो था, लेकिन जब ये वेवेल उस समय वॉइसरॉय था 1945 के टाइम पे, 1945 में, उसने क्या किया, उसने सभी लीडर्स को जेल से निकलवाया और सभी को शिमला में बुलवाया, शिमला में बुलवाया सभी को जेल से निकलवा के, और इसने कुछ अपने प्रोविजंस दिए कि इस इस तरह से, जैसे कि सारे इंडियंस होंगे, जो भी पूरे मतलब उसमें सारे इंडियंस होंगे एक्सेप्ट दी गवर्नर जनरल और जो आपका कमांडर इन चीफ है उसको छोड़ के सभी लोग अब इंडियंस होंगे। मतलब ऐसी सारी उसने डिमांड रखी ताकि भाई इंडियंस का कॉपरेशन सीख किया जा सके। कारण इसका ये है कि भले सेकेंड वर्ल्ड वॉर एक तरह से एंड में आ चुका था, बट यहाँ जो जापान था वो एक थ्रेट था। Japan was a threat to the Britishers, because Japan, इसको ये लग रहा था कि जापान ने यहाँ से अटैक कर दिया तो फिर हमें दिक्कत हो जाएगी, इसलिए इंडियंस का सपोर्ट लेना ज़रूरी है। तो इसलिए वेवेल ने सभी को जेल से छुड़वाया और शिमला में मिलवाया इन द ईयर 1945। लेकिन ये भी फेल हो गया और ये भी रिजेक्ट कर दिया। और इसके बाद थोड़ा सा इंडियन नेशनल आर्मी के के बारे में पढ़ लेते हैं, then I N A trials and then cabinet mission plan. तो इंडियन नेशनल आर्मी एक आर्मी का गठन हुआ, एक prisoners of wars. Prisoners of wars का मतलब क्या होता है, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो इंडियन सोल्जर्स भी लड़ रहे थे ब्रिटिश की तरफ से, मजबूरन लड़, लड़ना पड़ रहा था। जापान जो है ब्रिटिशर्स के खिलाफ था, ठीक है, तो इस वजह से कुछ सोल्जर्स को यहाँ पे भी भेजा, भेजा जाता था जापान में, और यहाँ पे जब जापान में भेजा जाता था तो जापान वाले बंदी बना लेते थे सोल्जर्स को। उन सोल्जर्स को बोलते हैं prisoners of wars. Captain Mohan Singh ji ने ये आग्रह किया, कैप्टन मोहन सिंह जी ने ये आग्रह किया जापानीज से कि आप हमें ये प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स दो जो हम इंडियंस हैं, क्योंकि हम खुद परेशान हो चुके हैं ब्रिटिशर्स से और हम खुद ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स के खिलाफ ही लड़ रहे हैं, वो तो मजबूरी में हमें लड़ना पड़ रहा है बस, ठीक है। तो आप हमें प्रिजनर्स ऑफ, आप हमें कुछ प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स दो जिससे कि हम पार्टी का गठन करें और उसको हम यूज़ करेंगे अगेंस्ट दी ब्रिटिशर्स। तो ये पार्टी का गठन किया जाता है इन द ईयर 1942, 1942 में by the captain Mohan Singh. But आगे मोहन सिंह और जापानीज़ के बीच में स्ट्राइफ बढ़ जाते हैं। मोहन सिंह बोलते हैं और इसको हमें बड़ा करना है, जापानीज़ बोलते हैं नहीं इतना ही हम देंगे, दे पाएंगे, इतना ही रखना है। तो उसको लेके फिर मोहन सिंह को जेल में डाल दिया जाता है। फिर इसको और आगे लीड करते हैं रास बिहारी बोस। कौन लीड करते हैं? रास बिहारी बोस, जिसको देन लीड करते हैं। एंड देन इसके बाद ये कमान चली जाती है सुभाष चंद्र बोस जी के हाथ में, जिनके पॉलिटिकल गुरु कौन थे जरा बताइए, इनके पॉलिटिकल गुरु कौन थे? तो इन्होंने इसको लीड किया और इसमें एक विमेन विंग भी बनाया जिस, जिसका नाम रानी लक्ष्मीबाई जी पे रखा, ठीक है, नहीं रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट नाम से एक रेजिमेंट बनाई इस आईएनए में, ठीक है। चितरंजन दास, ठीक है, ध्यान रखना, चितरंजन जो दास थे वो इनके गुरु थे। किसके? पॉलिटिकल गुरु थे सुभाष चंद्र बोस जी के। सुभाष चंद्र बोस जी के कुछ टाइटल आपको पता होना चाहिए, जैसे कि नेताजी इनका टाइटल था, किसने दिया था? गांधी जी ने दिया था। और जो गांधी जी का जो टाइटल था father of the nation, father of nation, वो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था इनको। रंगून में एक रेडियो संबोधन कर रहे थे उस समय में। भले दोनों लोगों में डिफरेंसेस थे, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस, बट एक दूसरे के रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट करते थे लोग, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस जी ने नारे दिए जैसे कि जय हिंद, दिल्ली चलो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यानी give me blood I shall give you freedom, ठीक है। और इन्होंने बोला कि freedom shall be taken not given, यानी कि जो आज़ादी वो छीनी जाती है, ठीक है, किसी से मांगी नहीं जाती है, ऐसा सुभाष चंद्र बोस जी का कहना था, ठीक है। इन्होंने हिटलर के साथ भी मुलाकात की, अपना एक नाम ऑरलैंडो मोजाटा रख के, ठीक है, ऑरलैंडो, अगर आपसे पूछ लें इनका नाम क्या था जर्मनी में, तो ऑरलैंडो मोजाटा, ठीक है, मोजाटा ये इनका नाम था जर्म, जर्मनी में। और जब इन्होंने हिटलर से मुलाकात की तो इसी नाम का यूज़ करके इन्होंने मुलाकात की उससे, ठीक है। तो इंडियन नेशनल आर्मी के बारे में ये चीज़ें हैं। Then I N A, पहले ये बताइए यहाँ तक सभी क्लियर, किसी कोई दिक्कत तो नहीं है, किसी कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? चलिए ओके, ठीक है, नहीं ओके, चलिए। तो जो I N A थी इंडियन नेशनल आर्मी, अब क्योंकि आ, जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ रहा था ब्रिटिशर्स की जो पोजीशन है वो थोड़ी सी स्टेबल हो रही थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, और धीरे धीरे जापान जो है हमें पता है कि हिरोशिमा नागासाकी की बॉम्बिंग के बाद ये सब एक तरह से कौन कंट्रोल में आ गया था पूरी तरह से, मतलब जापान को एकदम घुटनों तले ला दिया था। तो अब यहाँ पे हो क्या रहा था, जिन भी जो भी I N A के सब थे इंडियन नेशनल आर्मी के सोल्जर्स, इनके खिलाफ अब कार्रवाई शुरू करी गई। और सबसे पहले जो कार्रवाई करी गई, इसका सिलसिला चालू हुआ, वो सिलसिला चालू किया गया रेड फोर्ट से, लाल किले से, जहाँ पे I N A trials start किए जाए। और सबसे पहले तीन जो जो ट्रायल किए गए वो तीन सैनिक थे हमारे, उनका नाम था शहनवाज खान, ठीक है, शहनवाज खान, प्रेम सहगल और गुरबख्श सिंह, ठीक है, गुरबख्श सिंह ढिल्लन इनका नाम था। इन तीनों लोगों के खिलाफ ट्रायल्स चले रेड फोर्ट में। और क्योंकि आप एक चीज़ यहाँ पे देखेंगे, मुस्लिम, हिंदू और सिख, तो काफ़ी ज़्यादा यूनिटी देखने को मिली। यहाँ तक कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने अपने अपने एक तरह से एडवोकेट हम बोल सकते हैं कि इनकी एडवोकेसी करी और इनको बचाना में, क्योंकि पूरा इंडिया भी यूनाइट कर चुका था, क्योंकि अब पता चल गया था ब्रिटिशर्स को भी कि अब यहाँ से जाने का वक्त आ गया, अब ज़्यादा दिन तक यहाँ पे रूल कर नहीं पाएंगे। इसलिए हुआ ये कि जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग और पूरे देश ने सपोर्ट दिखाया, जिसकी वजह से इनको रिलीज़ कर दिया गया, लिबरेट कर दिया गया, और जो ट्रायल्स होने थे वो देन नहीं हुए। और जो अगर अगर ऐसा ना होता, ठीक है, और अगर ये मान लेते हैं सिचुएशन चल रही होती 1930 के टाइम की, तो आप जानते हैं इनके साथ क्या ही होता है ना, इन तीनों लोगों को फांसी की सज़ा होती। लेकिन ऐसा नहीं हुआ बिकॉज ब्रिटिशर्स को भी पता था कि अब यहाँ से हमारा जाने का वक्त आ चुका है, इसलिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं कैबिनेट मिशन प्लान की तरफ। This cabinet mission plan came in 1946 and 1946 में आया था, जिसके बारे में हम लोग पॉलिटी में पहले ही पढ़ चुके हैं कि इसमें तीन मेंबर्ड कमीशन था। एक तो ए वी अलेक्जेंडर थे, ठीक है, A V Alexander, Stafford Cripps ठीक है, Stafford Cripps and Pethick Lawrence. Pethick Lawrence इसमें चेयरमैन थे और इन्होंने इसको, इसकी चेयरमैनशिप करी थी, ठीक है, इस कैबिनेट मिशन प्लान की की। और इसमें ग्रुपिंग ऑफ प्रोविंसेस का प्रोविज़न था, ठीक है, कि जो प्रोविंसेस हैं उनकी ग्रुपिंग करी जाएगी। और इसीलिए जो मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग है उसने उसका सपोर्ट किया कैबिनेट मिशन प्लान का, बिकॉज उसको लगा कि जब प्रोविंसेस की ग्रुपिंग करी जाएगी तो हम अपना जो पाकिस्तान है, सेपरेट पाकिस्तान, उसको अलग से आराम से निकाल लेंगे। और साथ ही साथ तो इसलिए जो मुस्लिम लीग है उसने इनिशियली तो अपोज किया था, लेकिन बाद में सपोर्ट किया। और कांग्रेस, जो कांग्रेस ने उसने भी इसका सपोर्ट किया बाद में। और बिकॉज पहले क्या था, ग्रुपिंग जो है कंपलसरी नहीं थी, ठीक है, बट बाद में इसको कंपलसरी, जब ये पता चला मुस्लिम लीग को कि कंपलसरी नहीं है, तो उसने फिर डायरेक्ट एक्शन डे ऑब्जर्व करने की बात कही, ठीक है। डायरेक्ट एक्शन डे, ज़रा बताइए डायरेक्ट एक्शन डे कब ऑब्जर्व किया गया? और जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, संविधान सभा है, जिसने कि हमारे कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया था, वो इसी कैबिनेट मिशन प्लान के तहत ही बनी थी, ठीक। और यहाँ पे होती है हमारी चीज़ें ख़त्म। अब हम स्टार्ट करेंगे सोशो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट, जो कि हमारा आखिरी टॉपिक है आज का। और जो इक्का दुक्का चीज़ें जो बची हैं बीच में वो हम लोग लास्ट में देख लेंगे, ठीक है। अगर ब्रेक लेना है तो थोड़ा सा ब्रेक ले सकते हैं, है ना, एक दो मिनट का, देन फिर आते हैं। बाकी इसका आंसर क्या होगा आपका, सिक्सटीन अगस्त 1946, सभी लोगों ने सही आंसर दिया, ठीक है। ब्रेक ले सकते हैं एक से दो मिनट का, ज़्यादा लंबा ब्रेक नहीं होगा बिकॉज अब एक ही टॉपिक बचा है, that is social religious reform movement. तो कोई बहुत अब लंबा सेशन नहीं है, मात्र आधे घंटे से ज़्यादा का तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है, मैक्सिमम आधे घंटे बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तो ब्रेक ले लीजिए एक दो मिनट का, जिसको जो करना है वो कर सकता है।
चलिए, उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही होगी सभी तक। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अभी सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स, और सबसे पहले देखते हैं ब्रह्मो समाज। ठीक है, तो ये है क्या सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट? तो हमारे सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा एक तरह से बोल रहे थे, इल बोल सकते हैं इल इल प्रैक्टिसेस हो रही थी। जैसे फॉर एग्जांपल सती प्रथा हो गई, ठीक है, चाइल्ड मैरिज हो गई, ये सारे इल प्रैक्टिसेस हो रही थी। तो उसको रिफॉर्म लाने के लिए कुछ रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्ट हुए थे। उनमें से एक था हमारा ब्रह्मो समाज। इसको स्टार्ट किया था राजा राम मोहन रॉय ने, ठीक है। Who started it? Raja Ram Mohan Roy. इससे पहले इन्होंने आत्मीय सभा का भी गठन किया था, आत्मीय सभा का भी गठन किया था 1814 में, 1814 में। इसका इन्होंने गठन किया था 1828 में, 1828 में। और एक तरह से इन्हीं को हम father of Indian reform movement या फिर फादर ऑफ इंडियन रेनेसांस के नाम से भी जानते हैं। Father of Indian renaissance Raja Ram Mohan Roy. और ये जो राजा का टाइटल है इनको, ये अकबर सेकंड ने दिया था, अकबर द्वितीय ने इनको ये टाइटल दिया था, ठीक। राजा राम मोहन रॉय ने कुछ इंपॉर्टेंट आपके यहाँ पे जो बुक्स हैं वो लिखी थी, जैसे आपको पता होना चाहिए गिफ्ट टू मोनोथिज्म, ठीक है, gift to monotheism, precepts of Jesus, precepts of Jesus, Sambad Kaumudi और मिरातुल अखबार, ठीक है, मिरात उल अखबार। जो सती प्रथा है हमारे इंडिया से वो जो ख़त्म हुई उसमें इनका मेन रोल था राजा राम मोहन रॉय जी का। ये सती प्रथा जब ख़त्म हुई तो उस समय गवर्नर जनरल कौन था इंडिया का? ये था विलियम बेंटिक, जो इंडिया का पहला गवर्नर जनरल था। Was the first governor general of India. Clear. अभी जो ब्रह्मो समाज है इसमें भी बाद में हम देखते हैं डिवीजन स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि जो देवेंद्र नाथ टैगोर हैं, ठीक है, देवेंद्र नाथ टैगोर, उन्होंने अपनी बनाई होती है तत्वबोधिनी सभा। वो बनाते हैं तत्वबोधिनी सभा इन द ईयर 1839, 1839 में। इसके बाद और तत्वबोधिनी पत्रिका भी निकालते हैं बंगाली लैंग्वेज में, फिर इसको इसके साथ मर्ज कर देते हैं। मर्ज करने के साथ साथ केशव चंद्र सेन की इसमें एंट्री करवाते हैं, यही देवेंद्रनाथ टैगोर जी, और बाद में इन्हीं से झगड़ा हो जाता है केशव चंद्र सेन के साथ ही, ठीक है। फिर बाद में ये देवेंद्रनाथ टैगोर अपना आदि ब्रह्मो समाज लेके निकल जाते हैं, आदि ब्रह्मो समाज, और केशव चंद्र सेन ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया लेके निकल जाते हैं, ठीक। आते हैं आर्य समाज में। आर्य समाज का गठन होता है 1875 में, 1875 में, बाई दी स्वामी दयानंद सरस्वती जी, ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती जी इसका गठन करते हैं।
इसकी जो मेन फिलॉसफी थी वो वेदास पे बेस्ड थी, इसीलिए दयानंद सरस्वती जी ने बोला था गो बैक टू वेदास, यानी वेदों की ओर लौटो। India for Indians, India for Indians यानी कि भारत भारतीयों के लिए। और इसके साथ साथ इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नामक एक पत्रिका भी निकाली, सत्यार्थ प्रकाश। इस आर्य समाज ने शुद्धि मूवमेंट, जिसको कि हम प्योरीफिकेशन मूवमेंट भी बोलते हैं, वो भी स्टार्ट किया। वो हिंदूज जो किसी और धर्म में कन्वर्ट हो गए हैं उनके लिए इसका इन्होंने स्टार्ट किया स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। जो पुराण्स थे उनको इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया और वेदों की ओर लौटने के लिए बोला। और बाद में हम देखते हैं कि आर्य समाज में फिर फर्दर जो है डिवीजन हो जाता है, बट हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में पता होना चाहिए कि इन्होंने 1875 में इसका गठन किया था। Go back to Vedas, India for Indian, Satyarth Prakash इनकी एक राइटिंग हम बोल सकते हैं। और शुद्धि मूवमेंट या फिर प्योरीफिकेशन मूवमेंट चलाया था दयानंद सरस्वती जी ने, फिर आर्य समाज ने। आगे बढ़ते हैं, प्रार्थना समाज। ये प्रार्थना समाज स्टार्ट होता है आपका 1867, 1867 में आत्माराम पंडुरंग जी के द्वारा। किसके द्वारा? आत्माराम पंडुरंग। साथ ही साथ इसमें आपके आत्माराम पंडुरंग के साथ साथ आपके इसमें ये भी थे, क्या कहते हैं, एम जी रानाडे, ठीक है, एम जी रानाडे भी इसमें आपके इन्वॉल्व थे। ये भी आपका एक रिफॉर्म मूवमेंट था। जैसे कि जो ब्रह्मो समाज था उसका जो मेन जो कोर फिलोसफी था वो ये था कि मोनोथीज्म, यानी कि सिर्फ एक गॉड की वर्शिप करनी है, आइडल वर्शिप के खिलाफ थे, यानी कि जो मूर्ति पूजन होता है उसके खिलाफ थे, ठीक है। ये चीज़ों पे प्रार्थना समाज भी बिलीव करता था, जो 1867 में बनता है भाई आत्माराम पंडुरंग। परमहंस मंडली बनती है 1849 में, अठारह सौ उनचास में, बाई दादोबा पंडुरंग, ठीक है। कब बनता है, किसने, कौन बनाता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो दादोबा पंडुरंग ने बनाया किसको? परमहंस मंडली को। फिर आते हैं रामकृष्ण मूवमेंट। ये बनता है 1897 में, अठारह सौ सत्तानवे में। इसके जो फाउंडर्स थे वो हमें वो थे स्वामी विवेकानंद जी, ठीक है। स्वामी विवेकानंद जी जो हैं इसके फाउंडर थे। अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस जी के नाम पे इन्होंने रामकृष्ण परमहंस जी के नाम पे इसकी स्थापना करी। और रामकृष्ण परमहंस जी का बचपन का नाम क्या था जरा बताइए, और स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का नाम क्या था? तो स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्ता, ठीक है, नरेंद्र नाथ दत्ता इनका मूल नाम था, एक ओरिजिनल नेम था। और परमहंस रामकृष्ण परमहंस जी का था गगाधर गंग सॉरी गंगाधर चट्टोपाध्याय, ठीक है, गंगाधर या फिर sorry Gadadhar, not Gangadhar, Gagadhar, Gadadhar, sorry Gadadhar Chattopadhyay, ठीक है, गदाधर चट्टोपाध्याय। इसी तरह जो हमारे आर्य समाज के संस्थापक थे जिनका नाम था दयानंद सरस्वती, इनका जो मूल नाम था, जो ओरिजिनल नेम था वो था मूल शंकर, ठीक है, मूल शंकर इनका मूल नाम था, ध्यान रखिएगा, ठीक। स्वामी विवेकानंद जी रॉक, इनका एक रॉक मेमोरियल है, वो कहाँ पे ये बताइए। इनका जो बर्थ जान, जिसको हम ट्वेल्थ जनवरी को किस रूप में मनाते हैं, और इनकी डेथ कब हुई थी, इनकी डेथ कब हुई थी ये आपको बताना है। और आप ये बताना कि शिकागो, ठीक है, शिकागो में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी वो कब हुई थी, जो शिकागो में कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसको इन्होंने एड्रेस किया था to all the sisters and brothers of America, वो कब हुआ था। तो अगर हम बात करें बारह जनवरी, बारह जनवरी अठारह सौ तिरसठ को इनका जन्म हुआ था, इसको हम नेशनल यूथ डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, राष्ट्रीय युवा दिवस। डेथ इनकी हुई थी चार जुलाई उन्नीस सौ दो को, फोर्थ जुलाई नाइनटीन ज़ीरो टू को। रॉक जो मेमोरियल इनका नाम पे तमिलनाडु, बिकॉज वहाँ पे इन्होंने उस रॉक में बैठ के मेडिटेट किया था। शिकागो में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी वो एटीन नाइन्टी थ्री में हुई थी और इनका थर्टी नाइन की एज में इनका देहांत हुआ था स्वामी विवेकानंद जी का, ठीक है। और इन्होंने इनकी कुछ बुक्स हैं, राजयोग और कर्मयोग, ठीक है, राजयोग कर्मयोग इनके कुछ बुक्स का नाम है। लोकहितवादी, यह कोई संस्था का नाम नहीं है, ये एक पेन नेम है, एक शॉर्ट नेम है। किसका शॉर्ट नेम है? गोपाल गणेश आगरकर, नाम याद रखिए, गोपाल गणेश आगरकर जी का ये पेन नेम है। देव समाज, इसकी स्थापना किसने करी? तो देव समाज की स्थापना करी शिव नारायण अग्निहोत्री जी ने, ठीक है, शिव नारायण अग्निहोत्री जी ने देव समाज की स्थापना करी, अग्निहोत्री। बस आपको इसमें इतना ही याद रखना है, कब करी वो जरूरी नहीं है। वैसे करी तो इन्होंने एटीन एटी सेवन में लाहौर में, ठीक है, लाहौर में, बट ये आपसे पूछेगा नहीं, बहुत कम चांसेस हैं, यही पूछेगा किसने करी, तो शिव नारायण अग्निहोत्री ने। और ये चीज़ ध्यान रखना कि जो हमारा आर्य समाज था ये बना तो इसका जो पहला एक तरह से बना तो बॉम्बे में, बट इसका जो हेडक्वार्टर लेटर शिफ्ट हो गया, headquarter later shifted to Lahore, ठीक है, शिफ्टेड टू लाहौर में इसका हेडक्वार्टर था, ध्यान रखना। और आप में से काफ़ी लोग होंगे जो आर्य समाज से जुड़े भी होंगे, है ना। तो देव समाज हो गया। Seva Sadan, Seva Sadan not that much important, but इसमें यह पता होना चाहिए कि कौन इसके फाउंडर, तो सेवा सदन बी एम मालाबारी, ठीक है, किसने? बी एम मालाबारी इनका नाम था, ठीक है।
B M Malabari, Behram ji Malabari. जो बी एम मालाबारी थे, बहराम जी माला सॉरी बहराम जी एम मालाबारी थे, इन्होंने चाइल्ड मैरिज के लिए काफ़ी काम किया, ध्यान रखना, ठीक है। चाइल्ड मैरिज, जैसे हमारा विडो रीमैरिज के लिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर को जाना जाता है, विडो रीमैरिज के लिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने जो विडो रीमैरिज एक्ट पास हुआ था, एक एक्ट पास हुआ था डलहौजी के टाइम पे 1854 में, तो वो इन्हीं की वजह से ईश्वर चंद्र, जैसे कि सती प्रथा खत्म हुई किसके टाइम पे, बेंटिक के टाइम पे, बट मेन उसमें किसका रोल था, राजा राममोहन रॉय जी का। उसी तरह विडो रीमैरिज एक्ट 1854 में पास हुआ डलहौजी के टाइम पे, बट मेन इसमें किसका रोल था, ईश्वर चंद्र विद्यासागर का, जो कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर आपके ब्लेंड ऑफ मतलब देखो दो तरह के मूवमेंट हुए, रिफॉर्मिस्ट और रिवाइवलिस्ट। रिफॉर्मिस्ट का मतलब है कि जो चीज़ कुरीतियाँ हैं सिस्टम में हमारे सोसाइटी में उनको ख़त्म करना है। रिवाइवलिस्ट का मतलब है जो पहले से चीज़ें हमारी चलती चली आ रही हैं उनको फिर से रिवाइव करना है, जैसे गो बैक टू वेदास। तो ये ईश्वर चंद्र विद्यासागर दोनों बिलीव करते थे, ब्लेंड ऑफ इंडिया मतलब ब्लेंड ब्लेंड ऑफ बोल सकते हैं कि जो हमारी नेटिव चीज़ें थी और वेस्टर्नाइजेशन दोनों के ब्लेंड बिलीव करते थे ये, ठीक है। और चाइल्ड मैरिज जो जो है बी एम मालाबारी जी के जो है कर कमलों से हम बोल सकते हैं ख़त्म हुई। फिर अगर आगे अगर हम बढ़े टेम्पल एंट्री मूवमेंट, तो जैसे अभी हमने पढ़ा था सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट स्टार्ट हुआ था ई वी रामास्वामी नायकर। हमने कब पढ़ा था, जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पढ़ रहे थे, यानी कि नाइनटीन ट्वेंटीज़ के टाइम पे ई वी रामास्वामी नायकर, जिनको कि पेरियार के नाम से जाना जाता है केरल में, उन्होंने वो स्टार्ट किया था। ऐसे ही टेम्पल एंट्री मूवमेंट चला चलाया गया टी के माधवन जी के द्वारा, ठीक है, टी के माधवन। और भी थे जैसे श्री नारायण गुरु, ये नाम भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, श्री नारायण गुरु। और एक और थे एन कुमार आसन, लेकिन वो पता ज़रूरी नहीं, बस आप दो नाम याद रखो, श्री नारायण गुरु, ठीक है, और टी के माधवन। अब टेम्पल एंट्री मूवमेंट का मतलब क्या है कि टेम्पल में एंट्री नहीं दी जाती थी जो दलित वर्ग होता था उसको, तो उसके लिए ये था जो टी के माधवन और श्री नारायण गुरु ने चलाया था। और इसी के टाइम पे 1924 के टाइम पे ही वैकॉम सत्याग्रह भी चलाया था के पी केशव ने, ठीक है, वैकॉम सत्याग्रह चलाया था किसने, के पी केशव ने। क्लियर। आगे बढ़ें और है हमारा अगला Indian social conference. Indian social conference ये बनी थी अट्ठारह सौ सत्तासी में, 1887 में, जिसको कि एम जी रानाडे, ठीक है, एम जी रानाडे और रघुनाथ राव इसके फाउंडर थे, M G Ranade and Raghunath Rao. इन्होंने प्लेज मूवमेंट चलाया था, प्लेज मूवमेंट कि सभी लोग प्लेज लेंगे किसके खिलाफ, against child marriage, pledge movement against child marriage.
ठीक। और आखिरी तो नहीं है, पता नहीं, देखते हैं आगे है कि नहीं। Theosophical movement, H P, madam H P Blavatsky, ठीक है, एच पी ब्लावात्स्की और एम एस ऑलकॉट, ठीक है, एंड एम एस ऑलकॉट ने चलाया था आपका थियोसॉफिकल मूवमेंट। और एक और याद रखना, यंग बंगाल मूवमेंट, ठीक है, यंग बंगाल मूवमेंट, ये जरा बताइए किसने चलाया था यंग बंगाल मूवमेंट। और इसमें याद रखना थियोसॉफिकल मूवमेंट में एच पी ब्लावस्की और एम एस ऑलकॉट जी ने, पहले तो इसका जो हेडक्वार्टर था वो लॉस एंजलिस में था, ठीक है, बट बाद में इसको इंडिया में शिफ्ट किया गया और इसका हेडक्वार्टर बनाया गया मद्रास का जो अड्यार था, ठीक है, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर शिफ्ट किया गया और देन इसको लीड किया था एनी बेसेंट जी ने, ठीक है, मड्यार, अड्यार मद्रास में, ठीक है, अड्यार मद्रास। यानी पहले तो इसको बनाया गया कहाँ पे, विदेश में, जो कि पूरी तरह से हिंदू फिलोसफीज़ पे बेस्ड था ये जो आपका थियोसॉफिकल मूवमेंट था, बट बाद में इसको शिफ्ट किया गया इसके हेडक्वार्टर को कहाँ पे, इसको हेडक्वार्टर को शिफ्ट किया गया आपका मद्रास में। और यहाँ पे हेडक्वार्टर नोट कर लेना जरा कहाँ पे, हम्म, इसमें इस यहाँ पे इसका हेडक्वार्टर क्या था, बेलूर मठ था, ध्यान रखना, ठीक है, बेलूर मठ हेडक्वार्टर था किसका, जो हमारा रामकृष्ण मूवमेंट था उसका, क्लियर। और अगर बात करें यहाँ पे मैंने पूछा था यंग बंगाल मूवमेंट, तो ये हेनरी विवियन डोरोजियो ने चलाया था, बस इतना इसमें पता होना चाहिए लीडर कौन थे, बात खत्म, ठीक। और कुछ, और कुछ, और कुछ नहीं। हम्म, अभी हम कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि कुछ आपके एजुकेशन कमीशन आए थे उनको देख लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पे, वो भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। सबसे पहले तो आया था मैकुलेज मिनट, ठीक है, मैकुलेज, बस ये आपका लास्ट ही है, ठीक है। मैकुलेज मिनट आया था 1813 में, 1813 में। ये जो मैकुलेज मिनट था इसमें ये था कि प्रमोट किया जाएगा, to promote English language, to promote English language, सिर्फ इंग्लिश को प्रेफर किया जाएगा हायर लेवल में पढ़ाने के लिए, ठीक है, और सिर्फ हायर लेवल के जो लोग हैं उन्हीं को पढ़ाया जाएगा जो रिच क्लास है। और इसमें एक डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी थी कि वो जो हम उन लोगों को पढ़ाएंगे वो धीरे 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 परकोलेट कर जाएगा नीचे की तरफ भी, यानी कि जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप ये ऊपर वाला तबका ऑफ सोसाइटी है, नीचे वाला ये और नीचे वाला, तो आप इसको पढ़ा दो, धीरे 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 ये लोग बाकी लोगों को भी एजुकेट कर देंगे, ट्यूशन पढ़ा पढ़ा, है ना। तो डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी का यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिया गया था किसके द्वारा, मैकुलेज मिनट। और ये एक तरह से पूरी तरह से इंग्लिश लैंग्वेज को प्रमोट करने की बात कह रहा था कौन, मैकुलेज मिनट। बट इसके अपोजिशन में आया Wood's dispatch, Wood's dispatch in the year 1854।
वुड्स डिस्पैच आता है अठारह सौ चौवन में और ये इसने नेगेट किया डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी को, नेगेट्स डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी। इसने ये बोला कि वर्नाकुलर्स को प्रमोट करो लोअर लेवल में, ठीक है, आप अपर लेवल में कर लो इंग्लिश को, लेकिन वर्नाकुलर्स यानी कि, यानी कि जो लोकल लैंग्वेज है उसको प्रमोट करो। और इसी वजह से वुड्स डिस्पैच को Magna Carta of Indian education system कहा जाता है, ठीक है, Magna Carta of Indian education system कहा जाता है। यहाँ पे मैं एक दो और स्लाइड क्रिएट करना चाहूँगा, ठीक है, कुछ और चीज़ें आपको बतानी है। हम्म, हम्म, मैग्ना कार्टा हो गया, वर्नाकुलर्स हो गया, वुड्स डिस्पैच हो गया। और हाँ, एक ध्यान रखना, जैसे अभी हम लोगों ने एक पढ़ा था कि जब खिलाफत मूवमेंट हुआ था, मतलब ये एक सेकेंड, जब का जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, उसके बाद एक कमेटी का गठन हुआ था। वो कमेटी का नाम था हंटर कमेटी, है ना, जो जलियांवाला बाग रॉन्ग, जलियांवाला बाग रॉन्ग्स को देखने के लिए बनी थी। एक ऐसे हंटर कमीशन आया था लॉर्ड रिपन के टाइम पे, ठीक है, एक सेकेंड, रिपन के टाइम पे ही एक हंटर कमीशन आया था, ध्यान रखना, रिपन जी के टाइम पे ही एक आपका हंटर का हंटर कमीशन आया था, वो भी एजुकेशन से संबंधित था। और इसने वुड्स डिस्पैच में जो चीज़ें कही गई थी उसको पूरी तरह से सहमति उसमें दर्ज कराई थी अपनी। और एक सैडलर्स कमीशन भी था जो यूनिवर्सिटी कमीशन जिसको बोलते हैं, यूनिवर्सिटी एजुकेशन को लेके बना था। रिपन को हम father of local self government के नाम से जानते हैं, father of local self government. Ripon ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील किया था 1882 में, जिसको कि लेके कौन आया था? वर्नाकुलर जो प्रेस एक्ट अधिनियम था इसको लेके आया था 1798 में, सॉरी 1798 बोल रहा हूँ, 1878 में, ठीक है, 1878 में लेके आया था लिटन। लिटन इसको लेके आया था और इसको रिपील करने का काम किया था रिपन ने। रिपन के टाइम पे हंटर एजुकेशन भी आता और father of local self government बोलते हैं, बिकॉज 1881 में जो पहला कंप्लीट सेंसस हुआ था वो रिपन जी के टाइम पे ही हुआ था, ठीक। अच्छा ये बताइए कि जो हिंदू कॉलेज है, Hindu college, hmm, Hindu college in Banaras कब सेटअप हुआ था? हिंदू कॉलेज एट बनारस आपको बताना है कब सेटअप हुआ था। हम्म, तो ये सेटअप हुआ था 1791 में, 1791 में बनारस में। और किसने सेटअप किया था इसको, मेन फाउंडर कौन था बनारस की अगर हम बात करें तो जोनाथन डंकन, ठीक है, इसने इसको स्टैब्लिश किया था संस्कृत कॉलेज के साथ साथ। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता, रुको जरा, हम्म, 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 हिंदू कॉलेज एट बनारस हो गया। हम्म, ये बताओ कि हाँ वही मैं सोच रहा था, हिंदू कॉलेज एट कैलकाटा किसने सेटअप किया था? Who established Hindu college at Calcutta? Hindu college at, और इसमें ध्यान रखना बनारस वाले में आपकी एनी बेसेंट जी भी थी इन्वॉल्व, ठीक है, एनी बेसेंट, ठीक है, मदन मोहन मालवीय, ये लोग भी इसमें इन्वॉल्व थे, ठीक है। जोनाथन डंकन इसमें प्लस जो आपका संस्कृत कॉलेज जो स्टैब्लिश हुआ था उसमें भी इन्वॉल्व था, ठीक है, संस्कृत कॉलेज में। हिंदू कॉलेज एट अगर कैलकाटा बात करें तो इसमें राजा राम मोहन रॉय जी मेन फाउंडर थे, ठीक है, राजा राम मोहन रॉय, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये कब बना था? ये 1817 में, 1817 में ये बना था जो हिंदू कॉलेज है एट कैलकाटा, ठीक। राजा राम मोहन रॉय इसके मेन फाउंडर थे, जिस, जिनको कि हम फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया या फिर फादर ऑफ इंडियन रेनेसांस के नाम से भी जानते हैं, ठीक। और कुछ क्वेश्चन और कुछ तो नहीं छूट रहा है, हम्म, सारी चीज़ें हो गई। चलिए भाई, अब किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकता है। यहाँ पे हम लोग का सेशन होता है ख़त्म। पोर्टफोलियो 1861 ये हम लोग पॉलिटी में देख चुके हैं ना, इसी वजह से यहाँ पे मैंने एक्ट नहीं करवाया। जैसे 1861 का जो पोर्ट, हम बिल्कुल पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ था, ऑर्डिनेंस जो मेकिंग पावर है गवर्नर जनरल को दिया गया था, ठीक है। और यहाँ पे जो डिसेंट्रलाइजेशन है वो स्टार्ट हुआ था। क्या चीज़? अच्छा यहाँ पे मैंने वो 1791 लिख दिया क्या? एक सेकेंड, एक सेकेंड, इस 1791 उसका है जोनाथन डंकन का संस्कृत कॉलेज का, यहाँ पे इस चीज़ को करेक्ट कर लो, ठीक है। हिंदू कॉलेज एट बनारस, इसको यहाँ पे कर लो, ठीक। यहाँ पे इसको अलग से यहाँ पे आप नोट कर लो, ये तकरीबन 1898 के टाइम पे इन्होंने इसकी स्थापना करी थी हिंदू कॉलेज एट बनारस की, ठीक है, विद अलॉन्ग विद पंडित मदन मोहन मालवीय, 1898 के टाइम पे। और एक्चुअल में अगर कहीं पे भी आप इसको लिखा देख लें, सेंट्रल हिंदू कॉलेज का नाम से पूछा सकता है, काफ़ी कन्फ्यूज़न होता है इसमें। तो सेंट्रल हिंदू कॉलेज यही है जो बाद में हिंदू कॉलेज बनता है, ठीक है, सेंट्रल हिंदू कॉलेज।
ठीक, और किसी कोई डाउट? इल्बर्ट बिल, बिल्कुल इल्बर्ट बिल ये रिपन के टाइम पे हुई थी, इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी। और इल्बर्ट बिल जो कंट्रोवर्सी थी वो एक्चुअल में अगर हम देखें तो इमीडिएट रीज़न था ये फॉर्मेशन ऑफ कांग्रेस का, ठीक है। अच्छा हाँ, ज्योतिबा फूले, वही मैं सोच रहा हूँ उतनी देर से कि कुछ एक तो छूट रहा है, ठीक है, इसको यहाँ से मैं हटा देता हूँ, ठीक है। और ज्योतिबा फूले का एक सेकेंड, सत्य शोधक समाज की हम लोगों ने चर्चा नहीं करी, ठीक है। सत्य शोधक समाज, इसके फाउंडर थे ज्योतिबा फूले। कौन थे? ज्योतिबा फूले इसके फाउंडर थे। इनकी वाइफ थी सावित्रीबाई फूले, जिनको, और ये गार्डनर कम्युनिटी या फिर माली कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, पूछा जा सकता है, एक बार पूछा गया था आपसे एसएससी में। और इनकी सावित्रीबाई फूले जो इनकी वाइफ थी वो पहली, इनको पहली विमेन टीचर के नाम से जानी जाती हैं। इन्होंने गुलामगिरी और गुलामगिरी और सार्वजनिक सत्य धर्म नामक दो पुस्तकें लिखी, सार्वजनिक सत्य धर्म। और इससे मुझे एक चीज़ और याद आई, एंड that is कि एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था कि आ, वही एटीन एटीन नाइन्टीज़ के टाइम पे ही, एटीन नाइन्टीज़ के टाइम पे ही बाल गंगाधर तिलक जी ने दो न्यूज़पेपर्स निकाले थे आपके। एक था आपका मराठा, ठीक है, मराठा, और दूसरा था केसरी, मराठा एंड केसरी। जो मराठा था वो आपका इंग्लिश लैंग्वेज में था और जो केसरी था वो आपका मराठी लैंग्वेज में था, ठीक है। हम्म। और किसी का कुछ डाउट एक देख लेते हैं। Carnatic wars, Carnatic wars important है नहीं उतना, इसलिए मैंने पढ़ाया नहीं उसको, ठीक है। पढ़ाने के तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन जिससे जो क्वेश्चंस आते हैं वही मैंने सिर्फ लास्ट के टाइम में बताई हैं, लेकिन क्योंकि एंशिएंट भी है, मिडिवल भी है, सारी चीज़ें हैं आपके लिए, ठीक है। तो चलो मैं बता देता हूँ अगर आपको जानना है कार्नेटिक वॉर्स के बारे में। तो जो कार्नेटिक वॉर्स है ना, एंग्लो कार्नेटिक वॉर्स, जो कार्नेटिक रीजन है वहाँ पे हुआ था। जो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर है, ठीक है, फर्स्ट जो कार्नेटिक वॉर है दैट वो सात सत्रह सौ चालीस से लेके अड़तालीस के बीच में हुआ, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और ये नवाब ऑफ जो कार्नेटिक उस समय थे उनके स-, और यहाँ पे पता है था क्या कि फ्रेंच का थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट था। और ये जो ऑस्ट्रिया में जो वॉर ऑफ सेक्शन सक्सेशन चल रहा था, सेवन ईयर्स वॉर, उसके वो भी एक हम बोल सकते हैं प्रिल्यूड था इन बैटल्स के लिए, ठीक है। वो भी जो बैटल यहाँ पे हो रहे थे वो एंग्लो फ्रेंच राइवलरी उसका मेन रीज़न था। जो सेकेंड वाला आपका हुआ ना कार्नेटिक वॉर, ये हुआ सत्रह सौ चालीस से अड़तालीस के बीच में पहला हो गया, और सत्रह सौ उनचास से लेके चौवन के बीच में हुआ दूसरा वाला, ठीक है। और ये एक तरह से जो एंग्लो फ्रेंच राइवलरी थी वो उस जो वहाँ पे हो रही थी यूरोप में, उसका एक एक्सटेंडेड वर्जन था ये यहाँ पे, ठीक है। सेकेंड Sorry, second Anglo Carnatic war, ठीक है। एंड थर्ड में अगर हम बात करें, थर्ड वाला हुआ था आपका ये 1754 के बाद चार साल बाद हुआ था, 58 से लेके 1763 के बीच में, ठीक। और अगर आपसे पूछ ले इन तीनों वॉर्स में which of the following wars was an extension of the seven year wars, तो आपका आंसर होगा ये थर्ड वाला था, ठीक है। जो यूरोप में जो सेवन सात सालों से जो युद्ध चल रहे थे उनको सेवन ईयर्स वॉर बोलते हैं, तो वो उसका एक्सटेंशन था, ठीक है। और यहाँ पे जो ब्रिटिश फोर्सेस थी उसको लीड किया था आयर कूट ने, और कूट ने कूट दिया था, ठीक है, फ्रांसीसियों को ऐसे याद रखना, यानी इसमें जीत हुई थी ब्रिटिशर्स की। और फ्रांसीसी फोर्स को लीड कर रहा था एक लैली करके कोई था, लैली, आर्थर डी लैली करके था, वो इनको लीड कर रहा था, ठीक है। तो तीन आपको सक्सेशन ये वॉर्स पता होने चाहिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड कब हुए और इनमें से कौन सा सेवन ईयर्स वॉर का एक्सटेंशन था, तो थर्ड वाला था इसमें, ठीक है। सर खाना भी खाना है, जल्दी ख़त्म करो। अच्छा खाना भी खाना है, जल्दी ख़त्म करो, खा लो जाके, खाना भी ख़त्म हो चुका है अभी। बाकी तो जो किसी के डाउट और वो हैं तो वही चल रही हैं बस। बिल्कुल बैटल ऑफ जो वॉन्डी वॉश था वो 1760 में हुआ था और इसी का ही पार्ट था वो, ठीक है। जो वॉन्डी वॉश का युद्ध था इसी का ही पार्ट था, battle of Wandiwash, battle of Wandiwash जो हुआ था 1760 में, 1760 में। चलिए भाई, thank you सभी को। बाकी मिलते हैं कल सुबह साढ़े नौ बजे विद दी फिजिक्स का जो वन शॉट हमारा लेक्चर होगा उसके साथ, ठीक है। कल हम लोग का आखिरी वन शॉट लेक्चर होगा जिसमें हम लोग पूरा फिजिक्स कंप्लीट करने वाले हैं, ऑलराइट। बाकी अच्छा ये बताओ, तुम में से काफ़ी लोग ये बोल रहे थे कि वो सर जो सफ़र वाला जो बैच उसमें दिखा रहा है उसमें एनरोल नहीं हो रहा है, अभी तो हो गया ना वो सारी चीज़ें? आप एक बार ये कंफर्म कर दो कि मेडिवल हिस्ट्री भी ले लो सर। मेडिवल हिस्ट्री का एंशिएंट केयर पॉसिबल हो नहीं पाएगा। रीज़न ये है कि थोड़ा भी ना <laughs> मतलब मैं पुश तो कर देता क्योंकि अभी देखो कल फिजिक्स का लेना है, फिर मुझे वो समराइज़ करना है और उसके बाद थोड़ा सा मुझे काम है। मैं काफ़ी टाइम से अपने भी जो मेरे पर्सनल काम थे उनको अवॉइड कर रहा था, ठीक है। कल भी पूरा दिन मेरा उसी में गया, इसी वजह से कल मैं कोई क्लास नहीं ले पाया। आखिरी में शाम को आके मैंने जल्दी से वो वीडियो बनाया जिसमें ताकि वो मैंने उस सफ़र इनिशिएटिव के बारे में बताया, ठीक है। तो थोड़ा सा पर्सनली भी मुझे थोड़ा सा कुछ काम के लिए टाइम चाहिए और तब तक वो टाइम हो नहीं पाएगा क्योंकि कल है हम लोग की तारीख 20, ठीक है, 20 तारीख को यानी कि वो पूरा करेंगे, फिर 21 तक मुझे वो आपको 21 या 22 तक वो वीडियो देना पड़ेगा जिसमें कि सारी ट्रिक्स को समराइज़ करना पड़ेगा, फिर दो दिन बाकी बाकी रहेंगे। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि आखिरी के टाइम पे मैं आपको कुछ नई चीज़ बताऊँ, एंशिएंट मेडाइवल ये सब पढ़ने का फिर टाइम नहीं रहेगा मेरे अकॉर्डिंग, तो फिर आपको बस रिवीजन ही करना है, जहाँ से आपने पढ़ रखा है उसको बस ठीक है, बस उसको आप रिवाइज़ करो। सफ़र बैच कौन सा, पिछला वीडियो देख लेना नैतिक, ठीक है। कोई बैच वैच नहीं है रंजीत जी, जो लोग मेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए है, ठीक है। वहाँ पे मैं कुछ मतलब ऐसा नॉर्मल सा बैच है, बैच क्या ही है वो पुराना पिछला वाला वीडियो देख लेना तो आपको पता चल जाएगा। वो एक्चुअल में एक हम लोग का इंटरेक्शन सेशन रहेगा जहाँ पे मैं कुछ इंसाइट्स आपके साथ शेयर करूँगा, ताकि जो आप लोग एंग्जाइटी जो होती रहती है, एंग्जाइटी इशूज़ सबके साथ होता है, आपके साथ मेरे साथ भी, ठीक है, तो उसको कैसे मैनेज किया जाता है, जो मेरा एक्सपीरियंस है विद that, तो वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वहाँ पे कुछ हो सकता है मेडिटेशन सेशन भी होंगे, और उसकी जो कीमत है वो <laughs> एक रुपये मैंने रखी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बाद में मुझे पता चला कि एक रूमत एक रुपये कीमत हो ही नहीं सकती है, क्योंकि पेमेंट गेटवे अलाउ नहीं करता उस चीज़ को, तो इस वजह से मिनिमम जो पेमेंट गेटवे अलाउ करता है वो रुपीज़ टेन है, तो फिर मैंने बढ़ा के उसको रुपीज़ टेन कर दिया, तो वो रुपीज़ टेन का है, ठीक है। वहाँ पे आपको PARMAR ACADEMY ऐप में दिख जाएगा। मैं यूट्यूब पे इसको कंडक्ट करता, बट यूट्यूब में तो उसका मतलब नहीं रहेगा कोई, ठीक है, बिकॉज यूट्यूब का आपको कमेंट सेक्शन आपको बताइए। राइट, स्टैटिक जी के प्रकाश, अगर आप Delhi Police या फिर किसी और एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चिंता ना करिए, मैं आपको स्टैटिक जी का कभी करवाऊंगा वन शॉट, लेकिन कंसिडरिंग कि स्टैटिक जी के का मेंस में उतना ज़्यादा पीछे पिछली बार वेटेज नहीं रहा था, तो वो मैं नहीं करवाने वाला हूँ इस बार के आपके वन शॉट में। आप कर लीजिए, जहाँ जो भी आपने किया था उसको करके जाइएगा, ताकि अगर आ जाए तो आप रेडी रहें उसको करने के लिए। लेकिन मैं नहीं अलग से करवाने वाला हूँ, जो भी आपने जो मैंने आपको करवाया था टीयर वन के टाइम पे, जो भी आपके नोट्स हैं उससे आप कर लीजिएगा। बाकी अगर आपने और कहीं से किया हो तो वहाँ से कर लीजिएगा, लेकिन यहाँ पे मैं नहीं करवाने वाला हूँ, और बहुत ज़्यादा आप ओवर फोकस भी मत करिएगा उस चीज़ पे, है ना। ऑलराइट, थैंक यू सभी को। हम्म, ऐप में नहीं मिल रहा सफ़र, कोर्सेज सेक्शन में जाइए, तीसरे नंबर पे आपको दिख जाएगा सफ़र को करके, और वहीं पे है, ठीक है। तालीकोटा फिफ्टीन सिक्सटी फाइव नॉट, अच्छा सक्शी, तो क्या ना फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स लिख दिया था क्या शुरू में ही मैंने बताया होगा कहीं पे। हम्म, ओके ओके ठीक ठीक, फिफ्टीन सिक्सटी फाइव हो गई है, ठीक है, फिफ्टीन सिक्सटी फाइव। राइट, चलिए भाई, थैंक यू सभी को। और फॉर बी डबल एस सी वो सफाइस करेगा, हैंडसम डेविल वो सफाइस करेगा, है ना, जो भी हम लोगों ने यहाँ पे वन शॉट लेक्चर्स किए हैं वो सफाइस करेगा आपके बिहार SSC exam में भी। Thank you. Father of Indian education ये बोलते हैं इनको बेंटी बेंटी को। Delhi Police के लिए भी जल्दी से प्लीज़ टाइम टेबल दे दीजिएगा। बिल्कुल ऋषभ।